हुआ था सबसे पहला यह आपका इंपोर्टेंट क्यों सुना रहा है कि राजस्तान में किसाना अंदुल है कहां से स्टार्ट हुआ था ठीक है संगटित तो इसमें आपको चार ओप्सन दिये गए एक तो बिजोलिया एक आपका बेंगू एक अलवर एक सीकर इनमें आपका इसमें इसमें आपका हुजएगा ओप्सनमर ए यानि बिजोलिया राजस्तान में संगटित किसाना अंदुलम का से राम हुआ था या आपका हुजएगा बिजोलिया शी ओप्सनमर एक को आप लोग कर देना क्रमचार चैन बोर्ड है ध्यार रखना यहीं से परसन पूचता मोलेला के ठून बघरू या फिर सांगादे तो एक तेरा कोटा के लिए आपका परशीद कों सा होना जएगा आपका यह होना मोलेला आपका किसके लिए परसीद हो जाएगा यह बात आपको ध्यार प्रिंट का परसीद है तो आप क्या बताओगे बाड़ मेर का ठीक है यह आपको ध्यार रखनी है अगला पर्शन देखू अगला पर्शन आपका क्या करें राजस्तान के सवतंतरता अंदलों के दोरान गिरपतार होने वाली राजस्तान की पहली मैला कोन थी नगेंदर बाला अंजना देवी चोदरी थी रत्न सास्त्री थी या फिर्मा देवी अगला पर्शन देखू अगला पर्शन क्या करें आपका एककरत राजस्तान की निरमार में मत्रशन संग में सामिल होने वाले जी ले कौन से थे ये ृध्यपूर ढूंगर पर कोटन ठोंग थी या फिर बासओडा बुंदी जालावार थी या फिर अलवर्द बर्द तो इसमें आपका हो जाएगा उप्सन में डी राइट हो जाएगा कौन सा राइट हो जाएगा अलवर बरतपूर दोलपूर क्रोली थी अब आपको पूछा दा सकता है कि मत्रसंग का राजपूर मुग किस रियासत के साथ को बनाया गया था अलवर बरतपूर दोलपूर क्रोली लेकिन राजपूर मुग किसे बनाया गया था तो राजपूर मुग आपका बनाया गया था किसे मत्रसंग का जो राजपूर मुग आपका बनाया गया था दोलपूर के साथ सको ठीक है दोलपूर के साथ सको राजपूर मुग बनाया गया अगला पसन प्रश्ण आपका क्या करा है एगला पॉस्टान राजस्तान में अठार सित्याओंकी क्रांतिकी समिए ए जी अर्जेंट टू गर्ड़नर जरनरल कौन था तो इसमें आपका कौन से जाएगा कप्तान ब्लेक हो जाएगा हेंडरी लोरेंस हो जाएगा जोर्ज प्रेटिक लोरेंस हो जाएगा फिर कप्तान हित कोट हो जाएगा इसमें आपका हो जाएगा पेटरिक लोरेंस और सी राइट हो जाएगा उसके बाद आप अगला परसन देखे राजस्तान का एकिकन पूरा हुआ है, राजस्तान का एकिकन कितने चरणों में पूरा हुआ है, चार, छे, आठ, साथ, तो राजस्तान का एकिकन आपका कितने चरणों में पूरा है, यह आपका हुआ है, साथ चरणों में, अगला परसन देखो, अगला परसन है कि मिवाड की महारणा, बुपाल से हैं किस वर्स महाराज परमुक बने थे देखो ये जो कला सही है आपके लिए इंपोर्टेंट इसलिए क्योंकि करमजायर जैन बोर्ट आपको पता है पसुप्रेजर का एक्जाम करवाएगा तो करमजायर जैन बोर्ट इनी किजनों में से पांच में पहले पहले बता है तो आप क्या बताओगे इसमें चारोपसंदेर के बालोतरा से है, पाली से है, बगरू से है, बाड मेर से है तो अजगर प्रेंट का आपका समन्द की से हो जाएगा, बाड मेर से हो जाएगा, ठीक है ये पुरानी इसाब से बता रहा हूँ आपको ठीक है, बाड मेर का है यह भी आपका इंपोर्टेंट के उसना है तो नौलक्खा द्रवाजा यह निमल कित्म से रास्तान की कि जिले का बाहर है तो इसमें आपका हो जाएगा ऑपसर्मक ए रन थंबोर का ठीक है ऑपसर्मक ए राइट हो जाएगा उसके बाद देखे दानवु द्रुक के बीच स्थित है जंगल रेगिस्तान जल पहाडिया तो इसमें क्या होगा इसमें आपका बी हो जाएगा ऑपसर्मक भी यानि रेगिस्तान है अगला परसन देखो अगला परसन क्या करें हल्दी गाटी का यूद किस वरस लड़ा गया था वेरी वेरी इंपोर्टेट पसने शिदक तो तीन-चार एक्जामें पहले भी पूछ कर आपके पसुप्रीचर के भी एक्जामें पूछ सकता है तो थोड़ा सा स्टार लगा लेना सिदक सिदा किसो रिपीट हो सकता है अगला परसन देखो अगला परसन है कि निमल कितमे से किस विद्वान के अनुसार राजपतों क तो राजयस्तान के संस्द्रम में पिला पूमावचा है डाजयस्तान के संद्रम में पीला पूमचा ये किसे को करमचा एपनर में घौर पने उसके बार-बार क्रमचार्चन बोड अधनेस्ट बोड इस क्यूशन को रिपीट कर रहा है राजस्तान की संद्रब में पिला पॉम्चा क्या है लोग इत है, लोकनर्टी है, कपड़ा है या फिर पेंटिंग है तो इसमें आपका उजाएगा उप्सन नमर या पिस सी तो याँ पे आपका उजाएगा कपड़ा ठीक है, एक बार ध्यार रखना क्रमचार्चन बोड आपका इक क्यूशन ने बार-बार रिपीट करेगा, इसलिए बो रहा हूँ इन क्यूशन को एक बार आप अच्छी तुर्गेशन पढ़ लिये ना पेहना जाता है, यह देख लो, important कि उसने आपका ठीक है निमल कितमी सी कौन सा अबुसन कान पर पेहना जाता है तिकका, बुल्ली, टोटी, रिमजोल तो इसमें कौन सा हो जाएगा, इसमें आपका हो जाएगा प्राइबा, ओप्सन मर सी, टोटी, कोन सा कान पर पेहना जाता है टोटी अगला परसंदेखो, अगला है की डुभरवा, 204 चेतर में कौन सी बसा बोली जाती है लुएगारवादी, मेवाती, वागणी, डोण डड़ी थिक है और पोगिलार पावणिया ने कौंसे पढ़नटल के अगर आपको पूस लिया जाए तो आप क्या बता होगी कभी तो आप क्या बता होगी में उस्तो चोमान जिसके अंदर की गई ये तीनों कि सुना आपके लिए है, हन्मानगड़ के अंदर आपको पता है आयप कांपर है, उद्यपूर के अंदर है, अब आपको दिखो, एक, आपकी, इंपोर्टेंट, सफ़ेता, ओर भी रहती है, वह होisen이는 गणेस्वर, अब आपको पता है, गणेस्वर, अब आपको पता है, निकार मेंसी अपने आफिक तो इसमें आपका नदी को अगला परसन देखो। का जन सहार किस वर्स हुआ था इंपोर्टेंट कि उसमें सीधा सीधा एकजाम में छप सकता है गोविंद गरी की नेतरतियों में बिलांदोलन को दबाने के लिए मानगड का जन सहार किस वर्स हुआ था इसमें कौन सा उगा इसमें आपका उप्सिंट भी होगा 1913 के अंदर यह बात ध्यान रखना अभी भी आपने वोड़स पर मेंसेज नहीं किया तो वोड़स पर मेंसेज गर देना नमबर वापस बताता हूं आपको 94-3148 इन पे आपको वोड़स पर मेंसेज कर देना है आपको गूरूप में जोड़ दूँगा नोट्स परवाइड कर दूँग पर देना है उसकेज़ बाद आप अगला परशन आपका क्या कह रहा है हां अगला परसन कह रहा है कि राजर्स्तान के निमानकित में से कौनसा एक बोतिक विवाजन सरवादिक छेतरपल वाला है वो बताना है मैं पूरी मेदान परदेश है दक्षन पूरी पटारी तो 101 में आपका कौन सा ही अपका ओपसर मरें अगला परसन आपका क्या कह रहा है निमल खिति या फिर निमान कित में से कौन सा राजस्तान की जर्वाई को प्रभावित करने वाला आधार गुत तत्वा है समूंदर से दूरी, समूंदर तल से उंचाई, ताप मान बनस्पती तो सबसे इंपोर्टेंट आपका यहां पर रिजन क्या हो जाता है, इंपोर्टेंट कारण क्या हो जाता है, यहां पर आपका टाप मान, क्या हो जाता है, टाप मान, अगला परसन देखो, अगला परसन आपका क्या कह रहा है, एक सिकन, अगला परसन कह रहा है कि राजस्तान म आपका हो जाएगा उप्सिरमर सी पवन अपर्दन अगला पर्शन देखो अगला कि राजस्तान में वर्ष दोजार चोगदा पंद्रा के दुरान यह थोड़ा सा आपका करेंट का कि उसको उटा दो निमल कितमें से बेड की परजाती मेरे उनों के नाम से जानी जाती है बता अगला पर्शना है निमांकित में से परताबगड़ दिल्य में कौन सी परियोजना स्थित है रताबगड़ दिल्य के अंदर ब Souls जाएगा उप syst 1 यानि बे जीndर अगला परसंद आपका क्या रहा है मोरिजा बानोल खनन चेतर के लिए परसिद है तामबा खननन है या फिर फेसपार खननन है तो कौन सा परसिद है इसमें आपका उजएगा भी लोय आश्यक खननन है अगला परसंद देखो अगला परसंद कर रहा है जैपूर में जैपूर से आगरा राश्टी राजमारक 11 का नया नंबर क्या है तो यह आपके लिए कोई इंपोर्टेंट क्योशन नहीं इसको एक बार आप हटा दो भई उसके बाद देखिए जैसल मेर जिल्या में पालिवाल ब्रामनों द्वारा को ओर है यह थोड़ा सा इंपोर्टेंट परस neighbor操我要 क्ला करथिए जोखरिका कैले के लाद धरमक विए जैख जाए यह फिर सफेदबाग के लिए अधिर के लिए अरे सरसी का ब्याणना ये किस के लिए परसीद है ये आपके हरी कबूतरों के लिए परसीद है ध्याँ रखना ओप्सन में D.R. हो जाएगा ठीक अब आपको पूछ लिए जो ब्याणना ये आपका कापर है तो आप क्या बता होगी अलवर के अंदर है ये भी बात आपको ध् सब्सक्राइब कर दो राजस्तान के निमली कित्मी से कौन से जिले में लाल लोमी मिट्टी पाई जाती है शिरोई और पाली के अंदर डूंगरपुर और उध्यपूर के अंदर कोटा और बुंदी के अंदर या फिर आपके यापर हो जाएगा स्वाइमाद्यूपुर और कर दूंगरपुर और उध्यपूर जिलों में पाई जाती है अगला परसन क्या कह रहा आपका निमली कित्मी से कौन से नदी बंगाल किकाडी के अपवातंतर में समयलित नहीं है तो पार्वती नदी समयलित है और परवन नदी भी है शिप नदी भी है लेकिन अनास नदी अगला परसन में क्या कह रहा है राझस्तार राजिये की सिमा को सबस्काने वाली बारती राजियों की संग्या कितनी है यह थोड़ा से व्जाएंगे 3568 तो 115 में आपका व्जाएंगा उप्सरमाट B 5 कितने जिली है? 5 जिली है तो आपका उत्रप्रदेश, एका मद्यप्रदेश, एका पंजाब, एका रियना, एका गुजरात इन 500 की नाम आपको जहाँ रखने है सबसे ज़्यादा सीमा कौन सा लगाता है मद्यपर्देश लगाता है सबसे ज़्यादा सीमा कौन सा लगाता है मद्यपर्देश सबसे कम सीमा कौन सा लगाता है पंजाब ये दोनों बाते आपको ध्याँ रखनी है अगला परसन देखो दे रखशनी हैut उदेवपूर के अंदर राजपुरा तरीबा ये सही है लेकिन विकानेर के अंदर जाम सरी है, आपका गलत हो जाएगा, टिक है यह क्या एंट सुमलित नहीं है, यानि डे उप्सन आपका राइट हो जाएगा, अगला परसन देखा, अगला परसन क्या कऱा है, नीमल कित में से कौन सी जिले सिंचाई की कामें लिजाती है, पिछोल दो राजसमन जिली क्या है चिंचाई की काम में ली जाती है अगला परसन देखो अगला परसन आपका क्या कह रहा है राजस्तान में जलवायू परदेश से पुरी मेदान में कौन सा जिला समयली किया जाता है तो इसमें हमें यह बताना है एक सोठार में यह देखो आपका तो इसमें थोड़ा सा इंपोर्टेंट के सुना इसको एक बार देख लेना इसमें आपका हो जाएगा रंथम गोर राष्ट्य उध्यानमी किरियावन्त है ठीक है अगला परसन देखो अगला परसन आपका क्या कर रहा है सुसक वागवान वन राजस्तान के निमल कितमी से किस जिले में पाई जाती है गोड़े में गृवा कशेरुकाओं की संक्या कितने होती है तो दोस्तों याद रखना ये होती है साथ ठीक है गोड़े में गृवा कशेरुकाओं की संक्या साथ होती है डेंटल पैड कौन से दातों के इस्थान पर पाया जाता है डेंटल पैड ज का सबसे छोटा जो प्रकोष्ट होता है ना वो कौन सा है बैल में जो सबसे छोटा प्रकोष्ट होता हो रेटी कुलम होता दोस्तों और सब्सक्राइब को आप लोग करेंगे बड़ा कार को करेंगे सरवादिक अगर गैस की पाई सबसेने सूगर में दातों कि संख्यक्छा कितनी होती है इसका अंसर आपको बताना है, जल्दी से बताईए सुवर में दातों की संग्या जो है न, वो कितनी होती है इसका अंसर आप बताएंगे 44 होती है, कितनी? 44, ओके, अगला सवाल देखेगा कि ओड कितने वर्ष की आयू में फुल माउथ हो जाता है कितने वर्ष की आयू में फुल माउथ होता है तो वो साथ वर्ष की आयू में फुल माउथ हो जाता है और सुवर में दातों की संग्या कितनी होती है? 44 होती है, ठीक है सब किस अस्ती में 22 पिटल ग्रूव जो है, होती है 22 पिटल ग्रूव होती है किस अस्ति में होती है वो तो इसका आंसर आपका हो जाएगा option A humorous option A को लग करेंगे दोस्तों इसमें देखो यह paper है complete में जो है बुरा निभरती का है और बता दू आपको कि यह mix up है है ना इसमें हम बात करें तो दिखिए कि यह crushy परिवक्षक में पूचे गए प्रस्णों मैंसे भी है तो कुछ LSA के प्रस्णों के भी प्रस्ण पत्रों के भी question है तो यह करके यह जो question थोड़े से hard जरूर हो जाए लेकिन अपने एक बार देखते हैं कि कि किस थकार के प्रस्णों पूचे जाते हैं लंबे समय तक कठोर शायरिक कारी के पच्छात मार्श पेश्य में थकार का नुबव होने वीटामिन के यकरत के तेल में यह प्रस्ण पाई जाती है वीटामिन डी की ठीक है ओप्सन डी आपका लॉग हो जाएगा और अगला सवाल एवियन एंफ्लू एंजा बड़ फ्लू विशाणू को निमलिकित मैंसे किस से निरुपित किया जाता है एन एज एन एज निकालने की सरुथम विधी कौन सी है यह बड़ा वड़ा इंपोर्टेंट पैसन है और हंडेड प्रिसेंट आपको एक्जाम में पूचा जाएगा यह पूर्ण हस्त दोहन विधी है यह दूध निकालने की सरुथम विधी के नहीं इसका सही आंसर भी करेंगे आप इसतन दिकिए दुग्द काल में दुग्द की मातरा का ऊच्षित इस तर बनाए रहने को क्या करते हैं तो इसको कहते हैं हम गलेक्टोपोयोसिस यह इंपूर्टेंट सवाल है हो सका है आपको एक्जाम पूचा जाए और एक्जाम आपका 21 को है 22 को है और 24 को यानि कि यह सेप्ट सब्सक्राइब करेंगे लेकिन ज्यार में कोई कमी नहीं नहीं कि अपका राइट आंसर होगा राजस्तान की उन विशलेशन परियुक्षाला कहा वस्तिते राजस्तान की उन विशलेशन परियुक्षाला ज्याना ये बीका नहीं बिश्तिते थे आपका लॉक हो जाएगा ये इंपोर्टेंट समाल है तो बड़ा अच्छा क्वेसन है और वीरतेजाजी पशुमेला कहा लगता है वीरतेजाजी पशुमेला ज्याना ये कहा पर लगता है ठीक है ओके नेक्स्ट क्वेस्टन की बात करें तो कुकुर्ट प्रस्रिक्शन संस्तान देखे हो वैसे तिलवारा जो है ये बाड मेर में नहीं बालो तरह में आ चुक है जादर पटन ठीक है कुकुर्ट प्रस्रिक्शन संस्तान के बारे माग को पूचा जा रहे तो पत टोक रिक्यों का जाता है क्योंकि यहां पे जो है अंडे अधीक उत पादन होते प्रसार शिक्शा के लर्निंग अब्जेट्टिव में शामिल है तो राइट आंसर होगा आपका उप्रक्ट सभी साहिए व्यान का विकास है दक्ष्टता को लाग करेंगे ये भी मैंद्पून सवाल है आपके लिए प्रसार कारिक्रों में ये इस परकार के प्रशना को पूछेंगे देखना आप प्रसार कारिक्रों में इस्ताने नेताओं को सम्मिलित करना कौन सा सिद्धान्त है तो आपका राई डांस होगा नेत्रतों का कि बड़ा इंपोर्टेंट सवाल भी है तो आए राम देव पशुमेला माग शुक्ल से माग शुक्ल पूर्णे मात्क एकम से पूर्णे मात्क है न ओके अगला सवाल देखे पूचा क्या जा रहा है कि देखो वीर तेजा जी मेला की बात करें तो पशुमेला यह तो आपके बादर पदे महारता है पशुमेला विस्तार का रिक्रम के लिए मुख्या के चैन की विदी क्या है तो इसका अंसर आपका होगा दी यानि की निर्वाचन भी अप्रतेक्ष भी है चैन भी है ऑफसन डी को लॉग करेंगे चैन की यह सारी की सारी विदिया है ऑफसन डी आप आपका करेक्ट आंसर होगा और अगला सवाल है श्वान में नाड़ी कौन सी आर्टरी से रिकॉर्ड करते हैं तो राइट आंसर आपका होजाएगा ऑफसन C आपका राइट आंसर होगा डाइपिटीज मेलिटस सामनेता किस पश्रू में पाये जाता है इसका आंसर आपको बताना है डाइपिटीज मेलिटस सामनेता किस पश्रू में पाये जाता है तो राइट आंसर आपका होजाएगा ऑफसन B कुता ठीके साब ओके ऑफसन B आपका करेक्ट आंसर होगा डाइ फ्रॉमेटिक हरनिया कौन सी स्पीसीज में साधनत्या पाई जाता है तो इसका तो बड़ा आसान सा प्रशने भेस को करेंगे हम भेस जो है देखो इस प्रकार की प्रशने जो ज्यादा तर ध्यान में रखना है डाइपटी मेलीटे सामने तक इस प्रश्ण होता है कुते में डाइप्रॉमेटिक हरनिया कौन सी स्पीसीज में सामनत्य पाई पाई जाता है तो बेस में रख में किसकी कमी से दुग दजवन होता है तो रख में केल्शियम की कमी से दुग दजवन होता है और पश्णो में गलगोंटू रोग जो होता है न दोस्तों इस का आंसर आपको के नावी रोग का लक्षन में तेज बुखार भी आ सकता है नावी में सूजन भी हो सकती है तो कहीं ने कहीं हम आप्शन डी के साथ में जाएंगे कुर्पका मौपका ये एक होने वाला निरंतर रहने वाला ही है ये परकार से एक विशर मुझनित रोग पी है संक्रमक रोग पी है तो मैं आप्शन सी के साथ में जाएंगे दोस्तों ठीक है बड़ा अच्छा क्वेस्टन है संक्रमक यानि कि ये जो स्वस्त पशू होते हैं ठीक है इस फ़स्त पशू अगर बिमार पशू के संपर्क में आते हैं तो कैलस कैसे भी आसे कैसे जैसे उसका जूटा चाला ले लिया जूटा पानी ले लिया तो ऐसे भी हो सकता ये रोग एक समाल है यदि सूजन पर हाथ लगाने पर गरम वे डर्द वैसूस हो तो मद्य तो पुराने पेपर हम और बढ़ेंगे पीटेटी का भी पुराना पेपर आपके लिए लेकर आँगा बीएश्टी सी का भी पुराना पेपर आपके लेकर आँगा तो आप पुराने पेपर के लिए तो जूड़ी सकते हैं ना डेली जूड़ीएगा भी सुबश्राम दो प्वापस में मिलने वाली हडियों की सतर संदियों का अपने नीयत इस्तान से हटना क्या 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 खलाता है तो राइट आंसर आप सरी का हो जाएगा option B, dislocation option B आपका right answer होगा हडियों की विमारी के कारण होने वाले dislocation को लॉक करेंगे हम ठीक है option D को lock करेंगे pathological dislocation को lock करेंगे pathological याद रखिएगा कौन सा dislocation है pathological logical sorry वे गाव जिसमें देखे दोस्तों वे गाव जिसमें तोचा पर कटाव नहीं होता किन्तु आंतरिक उत्तकों माश पेसियों को नुक्षान पहुँचाता है वो क्या है वो तो है option D मतलब की बंद गाव भी कह सकते हैं और आंतरिक गाव भी कह सकते हैं एक और दो दोनों को lock करेंगे खुला गाव वो होगा नहीं निचे के जबड़े किश्रलेची किसा के लिए कौन सा नर्व block किया जाता है तो इसका answer दोस्तों क्या होगा मेंटल होगा ठीक है ओके सर option D को हम लोग करेंगे बड़ा लाजवाब important सवाल भी है अगले सवाल की बात करें तो बाजार में उपलब्द cut-gut पाउच में किसके लाब सरक्षित रहती है तो इसका answer आपका होगा प्रोपिल एलकोहल एलकोहल को लोग करेंगे option A को important सवाल है बईया importante सवाल है और अगले सवाल की बात करेंगे रेनूला किस परकार की सिष्ट है दोसनों, रेनूला जाना किस परकार की सिष्ट है तो ये आपके देखो ultra violet करने और Y करने दोनों को लोग करेंगे ठीक है दो और तीन को लोग करेंगे या आप्सन डी आपका सही आंसर होगा देखिए अट्रेसिया एनी के उपचार है तो कौन सा जो है अनेस्थेसिया काम में लिया जाता है कार्नुएल एपडियूरल या पॉप प्रेबल पॉल प्रेबल या फिर मेंटल तो इसका राइट आंसर आप सभी का होजएगा बड़ा असान सा क्वैसन है और आप्शन डी के साथ जाएंगे एपडियूरल है ना एपडियूरल किस गाय का सीर पीट और कंदा एक लाइन में होते हैं जर्सी एलुर इस्ट्रिंग फ्रीजिन ब्राउन सेवस या दोस्तों आईयर सायर बताओ वोगी दूस्तों किस गाय का लिय के साथ आपका राइट है जो भी सात्य ओप्सन भी कमेंट करा सांदार दोस्तों अगला पुर्शन देखिए गाय की विडियो से दुवी का जी नसल बताओ वई दोस्तों गाय की विडियो से दुवी का जी नसल कौन से होती हो आपसे पूचाएं आयर शायर ब्राउन सेवसर गरन सी जर्श की बताओ वई दोस्तों गाय की दुवी का जी ठीक न विडियो से दुवी का जी नसल कौन से होती हो आपसे पूचाएं तो कौन से हो जी आपकी ब्राउन सेवसर जो भी विदर ते ओप्सन भी कमेंट करा भी ओप्सन आपका राइट देगा अगला परशन क्या पर आपकी मांट अबू में यह दुवी क्या स्रवाडी का मोचाई प्रेस्ते जीले सबसे ओंची जीले लखी जील जो भी ओप्सन एक कमेंट कर रहा है यह ओप्सन आपका राइट है मांट अगला परशन देखिए राजस्तान अक्षे उर्जा निगम की इस्तामना कब गी बता उगए दोस्तों गाये के दूजमें वर्जा की मात्रा कितनी गोते हो आपसे पूचाएं तो नीकी चार चर पर इठावार यह दोस्तों आट पर चौबन Boardow वई दूमांति को सब्सक्राइब 3 विघ तो आपको सब्सक्राइब करें तो है किटने प्रीश भाइंगेर बोलागा आजले प्रफ कर सकते हैं अब अब भट फट कमेंट के डोस्तों एक वैसक बूस्व के लिए आवाज इस्तान कितना हो चीए आपका तो यह रोस्तों एक पॉइंट इंटू एक पाचास मीटर ठीक है न वी ओप्शन आपका राइटें इतना पास तो सिखाएक वैसक पूसुग लिए प्रसी पूर्ज तो डोस्तअ में नितरों कि लाइसे लूपंवी प्रसु गर्णना Divine WT रा चल 45 वालुए जेपूर तेके न वी ऑप्सन आपका रायेटें जो भी विदार थे ओप्सन वी कमेट करा दोस्तों अगला पोशन नहीं कि era पुंदक हो ऐता चार पांच थे यृ शाथ तो आपको पता रोस्तों तो आपको पता रोस्तों 24 पुरूर उस्तों डी ओप्सन आपका राइट है, बड़ा इंपोर्टेंट कुस्टन है, सभी गाण अची है तो, अगला प्रशन ये किये, गाय के जुंड को क्या कहते हैं, बताओ भई, दोस्तों गायों के जुंड को क्या कहते हैं, आपसे बुचाएं, अरड, फलोक, इस्टोक हैं, इन में से सभी आपका राइट है, अगला प्रशन लेकि सभी कंद आएट हैं, अगला प्रशन आपका राइट हैं, जस्व थड़ा काँपर कमेट कीजिए, कोटा में, जोदपूर में, पाली में, उधेपर में, तो देखो परेटर निस्तल आपका जस्व थड़ा काँपर है, बिल्गुश जोदपूर में काँपर, जस्व थड़ा आपका जोदपूर जिले में, बी ओप्सन आपका राइट ह अगला पर्शंटि लिए क्या प्तुर्ट अपका तो यह डबू प्रेंड के लिए कौन सा इस्तान पर्शेदे बताऊ वैं। दोस्तों पहले शूक देरा चीए तो देख़ें दो से तीन माँ खेसे चेमा एक से दो स्याय्ट माँ आप बताऊ वैंस नों को तूस्तों ब्हाने कितने दीन पहले आपको उनको उनको उपस्तों आपशन आहया है चाहिए तो उस्तों कितने फिवरे का से कव्मेंट किजिए गोडे से, पेंस से, सुवर से आउट से बताओ, सुवाइन फिवर का समन्झ किस से हैं दोस्तों, तो बिल्कु सुवाइन फिवर किसमे होता है दोस्तों, सुवर में होता है, सुवर में होता है, सुवर में होता है, सी ओप्सना आपका राइट है, अगला पॉस्ट नहीं कि द कोन बास वडाम बतो पे बूंगर पुल कंसी बोली बोल और भी अगला पस्सप्रों बभी जाती है डोस्तौं पत्य की मुर्थीव पर पत्ति घुर गाया जाता हैं विवा के समारों के ड्वारा रों जाता है। बता हुब जाता हैं वे लुष्टों माइला जो रहुआ इंप पॉटेंगे अगल्या ऑपर दीए का मंदर किस के लिएम्य करें बता हुबएं। दोस्तों सीला डेवी का मंदर किस केले में अवस्ते थे हैं अवेर में अचल गड़ में मेरान गड़ में कुंपल गड़ में बताओ सीला डेवी का मंदर का पर कमेंट कीजिए तो देखो दोस्तों सीला डेवी का मंदर का आपका बिल्लकुल आमेर में ठीक है ना आमेर देख लो वहीं कि आप उत्राइब स्वाइश का इंपोर्टेंट कुस्छ ना चुका कुछ सामने देख दोस्तों दाप मापने के लिए किस त्रियंतर का परियो करते हो आप से पूचाएं देखिए आईग्रोमेटर या दोस्तों एन्राइल बेरोमेटर एमिनोमेटर या थर् आगला वर्शन देखिए 27 साल किस त्रियंतर की विशेशता बदा हो वहीं दोस्तों 27 साल किस त्रियंतर की विशेशता होती हैं कांकरेजगी जर्शी की नागुर की राटू की बदाओ 27 साल दोस्तों किस त्रियंतर की विशेशता हैं तो कांकरेज की विशेशता क्या होती ह भी हम सवफ सदीए यह यह आपके से कुचा आहं जब कर संद हैं डीको तूस्ट में बात की जाए दश्य नाइक दर्से सद how थे हैं ओप्सन आपका राइट है बेलकुल रामा हो गया ना ठक ने ठीक न बेलकुल सर्वे जर्शी भी हो सकते हैं याँ पर इससे बन सुन भी सकते हैं धेक भी सकते हैं ठीक न अगले अपर शुन जीकी का बुच बाइन को ठीक कब लगाते हैं तो यह अपने लेड़ इस सु मई के मैइम लगाते हैं सी अपसन अपका राईट है अगला पुर्स नहीं कि यह चारवेद कहा का लोगनाटे बता हो वई दोस्त चारवेद का लोगनाटे बरतपूर का उनियापूर का टॉंक का या रोसना आपका जालो रगा बताओ, चार बैत दोस्तों आपका कहा है, लोक नाटे हैं, तो देखे, चार बैत का समन कहां से है, तौक से, ठीका ना, CEO अपका राइट हैं, अगला परस्तों नहीं किए, अमर साही किसका नाव बताओ भई, अमर साही क्या होता है, जूती होती है, अभुषणे, मिल्टी का अभुषणे, मिल्टी होती है, तो अमर साही क्या होता है, तो अमर साही कगड़ी होती है, जूती होती है, दोस्तों वरस ढोजार, एक ज़नेगान के जनगनता हो अगनता हो कितरा है, सब्सक्राइब करें अगला प्रश्ण नहीं कि उस्तों मुख्य मंत्री बना त्याग पतर किसे रहता है राश्पती को पड़्दार मंत्री को राजयेबल को विजान से बातिक्स को बताओ मुख्य मुख्य मजरी बना त्याग पतर देता है तो बिल्गल किसे रहुस्त मों राजयेबल को देता है CEO अपका राइट है महादमा गानी जी दक्षिन अफ्रीका से कब्रोटे जनवरी 1915 में प्राची शहर हम पी किस सामराज की राज़ानी थी तो हम पी विजाना सामराज की राज़ानी थी अंग्रेज दुवारा पहली फैक्टरी सूला सो इंक्यावन में किस नदी के किनारी लगाई थी तो होगली नदी किनारे मुहमबद बिन तोलक ने किस विदेशी यात्री को निक्त किया था अपने राज़ में तो इबने बदुटा को किस संथ की सम्मान में अकबर ने फते पुर सीगिर का नमान कराय था तो शेक सलीन चिस्ती के सम्मान में भारचोर अंदोरन किस शहर में किस शेर से स्टाप ना स्थापक किसे मना जाता है तो मलिक अंबर ने उरंगा बास से स्थापत किया अलक नंदा और मंदाकनी का संगम क्या कहला था रुद्र प्रयाग वत्यों पर सीखर का नमान किसने कराया संप्राट अकबर ने 15 वाइस 1947 को मिली आजादी के वक्त समय का वक्त क्या था आज ही रात को हमें आजादी मिले थी पॉर्टकाली वैपारी गोवा की गोवी पर पहली वार के सदी में आते हैं सोड़ी सदी में अडाई दिन का जोपड़ा मजीद कहां पर इसमस है अजमेर में किस मुगल वार्शाह ने ताज मेन वनवाय तो शाह जाहान है भारत के गोवनर्जनरल लॉड माउंट वेटन की जिए किस्नली सी राजबुपाल अशारी ने मौर वनश का आखरी अंतिम शाशक कौन था ब्राधत पंच तंत्रदातक दंत कता है किस के दौर रचित है तो विश्टो सर्माने लिखी है किस त्यवार के दिन जलियवाला वागत्या कांडवा था तो वेशाकी के दिन नोबेल पुसका से जम्मानित होने वाले पहले वारती कौन थे है रविदनाट तै गोर जी महान समराट अशुक किस वन्श के थे तो मौरे वन्श के थे पंच सिद्धान्तिका और व्रत सहीता के लिए का कौन है तो वराह मेरे है दाश वन्श की स्थाप में किस ने की तो कुद्भदेन एबक ने सिमला समझोता पर हस्ताक से किस के दवार की गई इंद्रा गांधी और जैड ए बट्टो के दवारा विसमार्क और ऑफ इंडिया किसी कहा जाता है तो वल्ला भाई पटेल को स्थान्ता पूरु भारत में भारति राष्टी को विस्वारतिक की पहली महिला देख्ष कौन थी प्रसिद्व रहधेश्वर मंदिर कहां पर है तमिलाडू में विवारियों को अप्चार दिया गया है तो अथर्व वेद में किस गवर्णेशल के समय भारत को सतंता संगर सपाई विद्रोगा था लॉड के अनके समय वाता अठा संतान की क्रांती की बात हो रही है महाबोधी मंदिर भगवान वुद्द की से समदेश चार पवितिस्थलों में से एक यह कहां पर है तो महाबोधी मंदिर बिहार में बौद तीरत इस्थान दाथ का मंदिर कौन कहां पर है तो यह हमारे पड़ोस्वी शिलंका में है दीन इलाई की स्थापना किसने की थी तो अकबर ने की थी डिल्ली सल्टात की पहली महिला शाशी का कौन थी तो रजिया सुल्तान किस मगल समराट को अंग्रेज और रंगून वे दिया था तो बाहदुर साह जफर को बावर की आत्मकतव बावर नामक किस भाशा में है तो तुर्की भाशा में है ब्रह्म समाज की स्थापना किस ने की थी तो राजा राम हुन राए ने किस राज वंश ने विजयनासामराज की स्थापना की थी संगम वंश ने विजयनासामराज की स्थापना की थी हिंदू कॉलेज के स्थापना 17 usट इन्कैन्ट में के घर में हूई तो हिंदू इश्व ड््याले बनारस में हूई बनास हिंदू इश्व ड्याला पूर जानते हुगे बहुत फिमस है जो तिवाद कि लेने गुलाम किरी किस भाशा में लिखी तू मराटी भाशा में अनंत राज सागर जलास ऐके निमार किस साशक ने कराया था तो विजनगर किसा अशक ने कराया था रोलेक्ट अधिनियम सिख कैदियों को बिना मुकदमे की कितने वर्ष के लिए हिरासत में रखा जा सकता था दो साल की जेल हो सकती थी बिना मुकदमे के किस युग में भारत में सुतर मुट पाई जाते थे तो पुरा पाशान काल में दालावाई नौरोजी क्या थे तो एक व्यवसाही बिजनिसमेंट थी बारती राष्टी कॉंग्रेस का पहला सत्र कहां पर अधिक अगया तो मुंबई में रवी कीर्टी किस राजवनश के दरवारी कवी थे तो चालुक के राजवनश के किस वाश कॉंग्रेस नरम दल और धरम दल में वाज़त होई थी तो 1907 में बात में पहली रेल गाड़ी कब चुलाई गाई थी तो 1903 नहां सही कर लो पिछली बार युग गलत बता दिया था 1903 है यहां पर पचपन नहीं है ठीक है 1903 मैं जी सही कर देता हूं रुफ जही है लीजी राइट कर दिया 1903 या रखेगा पानिपत की लडाई 1526 में किस के विच रड़ गे थी तो बाबर और अब्राहम को दी के विच में प्रत्रीराच चुहान से पहले दिल्ली पर किसका रास्ता तो अनंग पाल का रास्ता सरोजी नाडू काहा पर भारती राष्टी कंगरिस के पहली महिला तक चुनी के थी तो कौनपूर में प्लासी की लड़ाई इंग्लिश कंपनी और बंगाल के नवाप्ति विच किस वर्ष हुई थी 1767 में करो य्मरो का nets की किस न दिया महत्मा गाणी वर्रां हैंशिंग किस वर्ष भारत के पहले गोन्यरइन बंगीते तो 1773 पेगंबर मुहंबद का जबन किस नाम से याद किया याता है मिलाद उल नभी के नाम से पेगंबर मुहंबदजी का जबन याद कियाा ता है विश्वभाति विश्विजाल के सिस्थापकों थे तो रविनाट्यगूर जी, मिनहाज ए सिराज किसके साशनकाल के दोरान इतियास कारते तो इल्टूत मिश्कि समय, और इंडिया मुस्लिम लीक का गठन धाका में किस वर्श हुआ, 1906, शेर्शा सूदी दौरा लेरोड ऐस सिहासिक सणक को किस नाम से जाने आता है तो Grand Trunk Road, किस ने 1499 में भारत के लिए संबुद्री मार की खोचकी तो वासकोडी वामा, अखिल बाती दलत वर्श का पहला सत्र, 1930 में कहांजित किया गया तो नागपूर में, अशोक ने अपने छित्र में सामाजिक समस्याओं को अह में, शाम जी वर्मा ने इंडिया हाउस की स्थाप नकप की थी, तो 1905 में ही, प्रदीराज त्रतीर, 1199 में किस अख़गान साशक को हराय था ने तो सुल्तान मुहंबत गौरी को, कौन सा शहद 1704 में बंगाल की राजानी बना तो मुर्शिदावाद, बाबन किस वर्ष तक दिल्ली पर साशन किया, तो 1530 तक, किस गटना के बाद है वो, महात्मा कानी ने असयोग आंदूल वापिस लिया, चौरी-चौरा की गटना के बाद, बह्मनी सल्तनत की स्थाप ने किस ने की तो अलावदीन हसन बह्मन शाह ने, किस गवर्न जमनल ने दिसंबर 1829 में सती प जोजी ने आवद को किस वर्ष से सामराज में शामिल किया था तो 1856 में, करांतिकारी नाएक असफांक उल्लाख खांकू, किस लिए मौत की सजा सुनाई गई थी, तो काकोरी ट्रेंड डखे थी, किस ने 1878 के वर्नाकुल और प्रैस अधिनियम को निस्ख कर दिया था था, लौड डिपन ने, कौन हम हमबद गोरी के सेनापती थी, जोनोंने भारत में गुलाम अश्क की स्थापने की थी, कुतावदीन एबक, दिल्ली सल्तनत में किने बंदगान के रूप में जाने आता था, तो सेन ने सेवा के लिए रख खरी देगे गुलाम को बंदगान का दक्षण में राष्ट कूटे वंश, नामक वंश की स्थापने किसमें की दंती धुर्वने, हकिल भारती ट्रेड यूनियन कॉंगरिस के पहले दिख्ष कौन थी, लागा राच मत्राई जी, राष्ट्रिय गीत वंदे मात्रम बंकेम चंद से तो बद्ध्या द्वारा लिक में 1528 में राजपूतों को राय तो बावर में, गौताम बद्धजी ने कहां पर सबसे पहले धर्म का पचार के तो सापनाथ में, गुलाम अंज के इस आशक ब्यासुदीन बलवन ने कौन सी उपाली राण की तो जिल्ले इलाही की, व्यपगत का सिधान किस ने दिया तो ल में विशाल इस्तानागार प्राप्त हुआ तो मोहन जोगार हुए, भारत में बाल वे वहां निशेद अधिनियम कप पारित हुआ तो 1929 में, किस में सत्य सोदक समाच किस मौर शाशक को युनानी द्वारा अमित्र घात कहा गया तो बिन्युसार को, रजिया सुल्तान किसक 322 एसवी पूरो में कौटल की सहायता से अंतिम नंद शाशक धनानंद को हराय था तो चंदकुप्तों मोरे ने, राम भर इस्तूप कहा पर इस्तिते तो ये भगवान बुद्धिक का जहां अंतिम संसकार किया गया था, तो ये आपका उत्तर प्देश में है, कॉंग्रेस क व्यादन की सुबश हुआ था तो 1907 में महा जन्पद गांधार की राजदान क्या थी तक्षिरा, माले में तो सुदार की सुरुआत के समय भारत का वास राइक हों था तो लॉड मेंटो, अनंत नाद शहर कहां पर है तो ये जम्मू काश में रस्तित है, महां दाशनिक प्ल तो जिरन नदी, बैलूर स्थान का संबंद किस महा पूरस से है, तो स्वामी राम कृष्ण परामन से, सिदार्थ आगी चलकर बुद्ध क्यों कहलाए, क्योंकि उन्हें सच्चे ज्यान की प्राप्ति हो गई थी, सीमान्त गांधी किसका उपनाम था तो खान अब्दुलग बोरा इस्व का हिस्सा था, प्रसित्य संत शेक सलीम चिस्ति किस शेहर में रहते थे तो फ्रतिपूर सीकरी में, वह बिटेस प्रधान मंत्री जिसके समय भारत में स्वक्रिता प्राप्ति की तो क्लिवेट एटली, मयूर सिंग आसन ये तक्ते ताउस का संबंद किसे था त अंग्रेजों का सरवाद के विरोध किस की द्वारा किया था तो मराठों की द्वारा, महमूद करज़नभी ने भारत पर कितनी वार आक्रमण किया था, बहुत धर्म को ग्रहन करने वाली पहली महिला गॉटमी थी, दिलवारा की जेहन मंदर का नमान किस ने करा है, चालुक के शाशनकाल में अपने राज अभिशिक के बाद कौन सा धर्म अपना है तो बहुत धर्म भारत की साथ सबसे पहले व्यापार संबंद किसमें बनाए तो पूर्द गाली होने पानीपत का पतम युद किसके बीच लड़ा गया था तो बाबर हो रहा है ब्रहां रोधी के कि अभिष और नियुक्त को कभा था तो 5000 से 1500 ईसा पूर्व एक सुतन तो राजा के रूप में शयवाजी का राज विशे कहा किया गया तो राइगर के के लिए में मराटों की कारिकाल में चोट किया था तो एक प्रकार कर था शकों के सकों ने कहां शाशन किया तो सौराश् वास्कोडिवामक काली काडिकप पहुचा था 1490 में सिख खालसा इस्थापित किया गया किसके दौरा तो सिख खालसा गुरु कोविन सिंग जी के दौरा इस्थापित किया गया भारत का नेपोल एंक इसे कहते हैं तो समत्रुकुप्त को बी-बी का मकबरा कहां पर है औरंगावाद में पल्लाव राजा की राजदानी क्या थी तो कांची पुरम टीपू सुल्तान की राजदानी क्या थी तो सिख खालसा इस्थापित नम महमोद गजनी के साशनकाल में बगवान बुद ने पहला उपदेश कहां थी तो सारनात में करनाटक गानी के नाम से कौन पसद्द है तो हाडेकर मंजाप्पा जी बती अंगले मैसूरियों तो किस संदी के साथ समाप्ट हुआ तो मंगलोर की संदी के साथ पूर्टगाली यातनी नुनिज विलन अगर्स किसके शाशनकाल में आथा तो अच्छी तुराय के शाशनकाल में तीपू सुल्तान का ग्रिस मकाली आवास कौन सा था तो मैसूर महल कनिश्क राजा की राधानी क्या थी तो पेशावर हरप्पा समलता की उपकरणवा हत्या मुक्य तक इसके बली थे तो पत्थर और तामिके.. प्राची इंकाल में कली जिंक यह कहालन माहन शाशक हार्विल.. बंशात बाग किस नंग्ता जहाँगीर तो भारत में प्रतम किस्तापना किसिंही तो दुं तो बैलोन लो थी.. चे तक वास्कोडी गामा कहां का रहने वाला था पुर्टगाल का, कृष्ट देव राय कहां के राजा थे तो विजयनगर के, महावीर जी के मिलती हूँ कहां होई तो पावापूरी, बकसर की लड़ाई के सोवर्श हुई, 1764, हर्श वधन का शाशनकाल लगबक कितने वर्श जातक किस धर्मका पवित्रग्रंत है तो बहुत धर्मका, अजंता चित्रकारी किस काल से संबने थे तो गुप्त काल से, हर्श वधन के समय कौन सा चीनी यात्री वारत आया तो हें सांग, गान्दी जी ने दांडी यात्रा किस के विरोध में की थी तो नामक पर टेक्स के विरोध में, वाडियार राजा कहा कि साशक थे तो वाडियार लोग थो थे जो मैसूर के देशी राजी के साशक, दास्पता का अनुमुलन किस गौन जान ने किया तो एलन मरून है, बीजापुर का गोल गुमज मकवरा किस से संबने थे तो मुहमद आदिल शाह, वेजन अ किस के साशनकाल में रुपे कैसे कड़ला था, शेर्शाह सूरी के समय, वर्धा अंदोलन किसे संबने थे, महात्मा गानी जी से, फ्रांस की क्रांती के बाद कौन पसे दनेता, वर कर आए था तो नेपोलियन बोना पार्ट, हर्ष के साशनकाल में उत्तरवार्द का सबसे मत पूल शेर कौन सा था, तो कन्नोज, वैदिक दर्म का मुख्य लक्षड किस की उपासना थी, तो प्रकती की उपासना थी, हल्दी गाटी का यो दिकबर लडा गया, तो 1526 में, पाली गरंतों में गाओं के मुख्या को क्या कहा जाता सा, तो भोजक, इंडियन नेशनल कोंग शुद्ध की सुरुवात का हुई थी, तो 1949 में दूसरे शुद्ध की सुरुवात हुई थी, नाम से जाने जाना जाने वाला भारती शाष कून था, कुदुबुदिन एपप, महादमागारी ने वर्दा की निकट किस आश्रम की स्थापना की, सिवा ग्राम आश्रम की, अक मुगल गार्डन किस शेहर में स्थित है तो दिल्ली में, भारती असंतोष का लेता किसी कहा गया तो बाल गंगर तिलक जी को, आइने अकपरी में किस प्रकार की सूचना है तो अकबर की साशन पराली की सूचना है, गाली जी का सत्यागर में प्रधम महान प्रयोग कहां पर हुआ दक्षिड अफ्रिका में, किस मुगल शाशक ने सती प्रधा की वरुद कदम उठाए, अकबर ने सती प्रधा की वरुद जोले कदम उठाए, राष्ट कूटों की द्वारा अंदिरमित प्रसिद्ध मंदर कौन सा है तो एलोरा, करिश्क के दरवारी जिकित से कौन थ तो चरक, जलियावरा वाग मरसंगहार के लिए उत्तरदाई जनरल डायर को किसने मारा उदम सिंग ने, अभिनो भारत का आयूजन किसके द्वारा किया गया तो वीर सावर कर जीके द्वारा, रोलेक्ट अधिनम की सवर्ष पारित हुआ, उननेस सो उननिस में गांदी कि अगर्णी पतिवादे कोन थे तो आचार विनुवा महाविजी, मगद में शाहिये मोरियों के ठीक बार उत्तरादीकारी कोन थे तो शुग मवंच, महावीर एवं बहुत दोनों ने, किसके शाशनकाल में उपदेश दिया तो विमिसार के, जहांगीरी महल कहा थे तो अठासी फिट. किसमें कहा सुराज हमारा जिनुप से तसीकार है या सुराज मेरा जिनुप से तसीकार है बाल गंगा धरत्रिक ने समराथ अशोक किस वंश से संबने थे तो मौने वंश से लौड मैकाले सिक्षापने थी कब लाग हुई तो 1835 में सुतंता पूरो भातिय राश्ट्री कौनिस का अलाजन कब हुआ था तो 1907 सिकागों में हुई विश्वधर्म संभिलन को संबोड़ित करने के लिए राश्त्री है था इवंधर मात्रम की रश्चन की वंकिंद्चंद्च शेदव है भारत एवं पाकिस्तान की विवाजन किस योजना की तहत हुआ माउंट वेटन यूजना के दैथ किस छोड राजा ने सिलोन पर विजय पाई तो राजेंद पूसम ने सिंदु गार्टी सब विता कि लोगों का बंदरगा किस शेहर में था तो लोथल में था भारत का अंतियम ब्रिटिस वाइसरा कौन था तो माउंट भीटन भारत में मुसलिम ली किस था अपना किस ने की थी और कब हुई थी तो धाका में हुई थी 1906 में हुई थी और किस में की थी ये कमेंट करके रोटा हूँ साइमिन कमिशन का भात आगमर किस वाश हुआ 1928 भारती है किस भारती इस नेता कूपरा है लोग पुरुष का जाता है तो उस अतार वलाभाई पडल को भारत में इस्ट इंडिया कंपनी इस्थापित करने के लिए अंगरी जों किस ने दी तो जहांगीर में 15 अगस्त 1947 को आजादी के समय महातमा गांदी जी कहां थे तो कूलगता में कादे आजम किसे कहा जाता है तो मुहमद अली जिन्ना को गांदी जी किस गोल में संभिलन में भाग लेने के लंडन गए तो दद्धत ये गोल में संभिलन में चलक और नागा जुन किस साशक के दर्वार की सोबा थे तो कनिश्की की सोबा थे भारत में लाइची का सरवादिक उत्पादक राजी कौन सा है तो किरल दिलवारा मंदर कहां से थे तो मांट आपू में भारत और पकिस्तान की सीमा रिखा का निदान किसने किया सर सिरिल रेट किपने बहुत दर्स आहित किस भाशा में लिखा गया है तो पाली भाशा में भारत में गुलाव वज़ का संस्था पकोंदत कुर्बजीन एवक चटानों को काड कर बनाए गया एलेफेंटा मंदर किसने मनवाई था तो राश्कूर वंच ने इतिहास में चोल शाशक किस प्रकार की प्रिशाशन के लिए प्रसिद थे तो ग्राम प्रिशाशन के लिए चानक को किस नाम से जाना जाता था तो विश्टो गुप्त के नाम से अशुक की अधिलेक को सरबदम किस ने पढ़ा जेम्स प्रिंसिप ने महात्मागाली जी किस सत्यगरा अंदोलन में इस तरियों ने सरवादी बाद लिया तो नमक सत्यगरा में विजनल सामराज की राधानी हमपी किस नदी के तड़ परिस्थत है तो तुम्ग बद्रा नदी किनारी जैनवाद पूर ज्यान को निंदे रूप में उलिकित करता है कुशार काल। कुशार काल में सबसे अलिक विकास किस छेत्र में हुआ तो कला की छेत्र में। सिंदुगाटी की समविता विष विसिष्टक्रत है तो नगर न्योजन कीलिए पाकिस्तान को अलग राज बनाने के लिए मुस्लिम लीग ने सबसे पहले कम मांगी 1940 में शिवाजी के जीवन की प्रारंबिक कारिस्तली कहां थी तो मालवाच प्रदीश गदर पार्टी का मुख्या ले कहां थे तो सेन फ्रांसिस को किस पेशवा को इतिहास में नाना साहित के रूप में जानगाता है बाला जी वाजी राओ को, किस कारण से पुरा पाशान काली युग का, नव पाशान काली युग में परिनतन संभव हो सका तो पई यह का विशकार, बुलन दरवाले किस इमारत से समभने थे तो फाते पुर सीखरी, टेपो सुल्तान के राज़ा निकाहती दूसरी रंग पत् प्लासी का युद्ध का मैदान किसे राज़ में सते तो पश्य मंगाल में, तुझो एबावरी के लिए का कौन ही तो बाबर, चंद्रकप्त विक्रमने तिक्किस वंश से समभने थे तो गुप्त वंश से, बिंबिसार के बाल उत्तराधी कारी कौन बना तो अजार शत्रू किस गौर्रेशनल ने बंगाल में स्थाई बंदोबस्त लाओ किया तो लॉड का अनुवाले इस भगवान गौमतेश्वर की मूर्ती कहां पर है स्रौन बील गूला में मांड कहां का लोकनत्य है तो राइस्थान का, भारत के उच्छे नाल है कि मुख्य नाजिश की नुक्ती कौन करता है तो राश्ट पती तारा पुर नाभी की उजा सैंत्र किस राज्य में है महराष्ट राज्य में इंडियम तक तो की परमानुस अंक्या कितनी है तो 49,49 एसिटिक अमल का आयोपेस ही नाम क्या है तो एथेनुएक अमल कोशिका में राइबोजोम की खोश किसमें की तो जोर्ज इमिल पैलाडिन है कॉर्णर किक शब्द किस्खें से सम्भनेते पुटबॉल से भारती संसद का निचना सदन क्या कहलाता है तो नोक सभा राज विधान सवाओ के चुनाओं का दैट तो किसका होता है तो किंद्री चुनाओ आयोक का भारत के खाद सुरक्षा और मानत प्रादिकरन का मुख्याले कहां पर है तो दिल्ली में चटिस वे सम्विधानिक संसदन द्वारा किसे राजी को भारती संग में पौड राज का दर्जा दिया गया तो सिक्किम राजी को एहमदिया आंधोलन का प्रारम किस में किया मिज्या गुलाम एहमद ने अक्साइचीन किस राज्य में है तो लद्दाक में है वेल्थ आपनेशन्स पुस्तक के लिए कोन है तो एडम स्विट प्रूटो को क्या कहा जाता है तो प्रूटो को बोन है ग्रे कहा जाता है धनवंतरी को क्या कहा जाता है तो औशधी का देउता पुस्तक लीलावादी के लेहग कौन है तो भासकर आचारी जी सविधान में उनलेखित बजट को क्या कहा जाता है तो वार्श के वित्ती रिवरन यामुनाना की गंगा से कहां मिलती है तो प्रयाग राज में किसे धांत का प्रिवादन किसने किया तो जौर्ज 11 तीर में बॉक्सिंग की चित्र को क्या कहा जाता है तो रिंग कहा जाता है एम चिदंबरम इस्टेडियम कहां पर है तो चैन नहीं में बांगला देश का राष्ट गान आमार सुना और बांगला की रशना किसने की तो रविन नाट है गोर ने लोग सभाग की सदस्टों को कारिकाल कितना होता है तो पांच वर्ष भारती पुड़वाल का संड़े में किसको कहा जाता था तोटी नामा किसके शाषिन कालमर चेते तो अक्बार की और यह का आखने कोशन हंविस्टानी संगीत शेली खयाल इसका आर्थ क्या होता है खयाल कार्थ होता कि Keith कप और दो deer पॉर के तल पर दो शिलालेग बेराक सिलालेक और लगू सिलालेक की खोज की गई थी यह किस के द्वारा की गई है मैं बताना है एक चालू के के द्वारा एक मुगल के द्वारा एक एसो के द्वारा एक राट्रोड के द्वारा तो इनकी खोज किस के द्वारा की गई यह आपको बताना है देखो इस कलास का आपका पेनिफिट के आप आप राजस्तान जी कि अगर आप उपर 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 से पढ़ लेते हैं तो भी दिक्ट वाली बात नहीं है क्योंकि आपके है रापके अगला परसन आपका क्या करा है लूनी गाटी डीडवाना लूनी गाटी डीडवाना पूस करके आसपास अस्तित एक महत्त्म स्तल है यह निमली ॥ित्मी से किस यूग से सम्मन्दीत है देखो विध्यारति तो यह आपका मोटल कर भी कि जो कलास है आपकी लगबग एक गंटे की होगी एकदम आपको अच्छे तरगी से देखना है जल्दबाजी नहीं करनी है ठीक है क्यूंकि करमचार चैन्बोर्ड है यही क्यूसर पूस्ता है बार-बार ठीक है यह जो आप 20 में आजब आपके लि आपके लिए रामबान गोशित होने वाली है क्यूंकि यहां पर आपको खुद को पता चल जाएक कि करमचार चैन्बोर्ड है किस टाइटी क्यूसर पूस्ता है यहां पर देखें जो क्यूसर नमर दो है इसमें हमें बताना है कि यह जो लोड़नी गाटी डीड़ोना कि आप Kum creator कि बने थे तो इसमें आपका आप्स चारण पर नहां में क्र wine 3 की यहां पर लॉड़नी एए ब्थे fat मानलो कल्टर मानलो या फिर जिओग्राफिय मानलो ठीक है तो यहां पर पर को ब्सक्राइब कर देना और थोड़ा सए इंपोर्टेंट किसने इसमें श्टार लगा ले न वहाई अगला पर्सन देखो अगला परसन क्या कर रहा है स्वाएमादपूर के सिवाड गाउं में आपको पहले क्या क्या है ? इसमें आपका औरों स्था आपको पहले कि अधर करा घाल्यां पर्मदिके के पूंदिके la argument के दॉर्टंट है ? एग्जाम की दर्ष्टिय शे तो यह पे क्या पूछा है ? बुंदीके तारगेट किली का अंद्रेमान किस की द्वारा करवाया गया था राउ राजा बेर शीयें की द्वारा राउ राजा अजे शीयें की द्वारा राउ राजा विष्टो शीयें की द्वारा इन में से कोई नहीं तो यहां पे आपका कौन सा हो जाएगा यहां पे आपका हो जाए यह देख लो भी यह आपका इंपोर्टेंट क्यूशन यहां से आपका कल्चर कला सेंस कर्टी में आ गए मैंने पहले ही बोल दिया था क्रमचाइट चैनबोर्ड यह जो आज मैं आपका क्यूशन लेकर आ है नो इनसे एक भी क्यूशन बार नहीं जाएगा इससे हाड नहीं होगा 100% बोल रहा हूं गरांटी के साथ तो यहां पे कॉनसा हो जाएगा बई लोग दे उता गोगा जी है ठीक है इनकी जो समाधी ठीक है गोगामीडी वो राजस्तान की किस जिली में इस दीत है तो यहां पे आपको बताना है भी तो इसमें आपको चार अब आपको ऐसा भी पूचा जा सकता है कि लोग देउता गोगा जी का जनम है यह कौनसे जी लिमेवा तो आपको क्या बताने चूरू के अंदर हो ठीक है यह भी बात आपको द्यार रखने क्योंकि क्रमचार चैनबोर्ड है यहां सी सिद्धिक सिद्धिक क्यों पूचेग में तो इसमें आपको गोगा जी पाबू जी और रामद्यू जी घडबू जी इन से समन देती क्यों से पूचेगा ज्यादा डीपली आपको नहीं पूचा जाएगा क्योंकि वैसी भी प्रसू प्रिचर की एक्जाम है उसके बाद देखो जालावार सेली की राजपूद प परसीथ गेर्ड़लोक नरती किस के उसर पी किया जाता है बच्चे की जरम पे होली पे फिय वाय पे फिर मानशुन में तो इसमें आपका उसएगा उसन मर्व भी राइट या ोली पी पिकी जाता है गेर्ड़ली जाते गेर्ड़ल्य ऑन्याप कहां का परसीद है अफीड अगला परसन आपका यहां पे क्या कर रहा है अगला परसन आपका कर राजस्तान की बासा के लिए पहली बार राजस्तानी सबद का परियोग किस नहीं किया यह देख लो अगला परसन आपका राजस्तान की बासा के लिए राजस्तान की बासा के लिए राजस्तानी सबद का परियोग किस नहीं किया था तो इसमें आपका उपसे राइट हो जाएगा जैस्मा और अंगला परसन आपका क्या कर रहा है एक से के अगला परसन आपका कर रहा है राणकपूर जेंद मंदिर पाली देखो यहां से बापके वापस लोंड़ पेपर में आप 500 किसों नहीं सीखेंगे, 500 किसों के साथ आपे extra में, जैसे एक किसों के साथ extra में आप दो किसों सीखते इए, तो इस मोड़र फेपर में, 400 से 500 impotent किसों सीखने अब को मिलेंगे, तो एकदम अच्छे ापको मोड़र फेपर देखना है भई, लगवग एक गंटे में मैं आपको complete model पर यह करवा दूँगा ठीक है उसके बाद यहां पर देखो क्या पूचा है रनकपूर जेन मंदिर पाली में निमल कित्मी से किस तिर्थ को समर्पित है तो यह है किस तिर्थ को समर्पित है यह में से पूचा है भई तो यह देखो रिषब नाथ को समर्पित है यह बात आपको ध्यान प्रकनी है अब आपको single question एकदम easy बनाके इस टाइप भी पूचा जा सकता है तो आपको क्या बताने है पाली के अंदर है अगला परसन देखो अगला परसन आपका क्या कह रहा है एक second हाँ तेरा नुमन में से या फिर निमर परसीद गजल गायकों में से कौन सा राजस्तान से समधित है यह बतो राजस्तान से कौन सा समधित है अनूप जलोटा है या जगत सी है या फिर गुलाम अली है या फिर पंकज उदास है तो इसमें आपका हो जगत सी है राजस्तान से समधित कौन है जगत समधित है यह बत आपको ध्यार करनी है उपसर्वट भी राइट हो जएगा अगला परसन देखो अगला परसन आपका क्या करा है अठारा सो अ तो चोगता में आपका क्या हो जाएगा अगला परसन आपका क्या कर रहा है बुंदी किसान अंदलन के निर्था कुन थी यह देखो आपका इंपोर्टेंट परसन आ गए क्रमचार चैन बोड का फेरेट परसन है इस्टिश अगर कोई भी आपका किसान अंदलन से क्यूसन निर्था कोन थी जैनरेड व्यास थी नेनूराम थी नफ नजफव अली थी याफिर इनमें से कोई नहीं आपकी वजाएगी नेनूराम अगला परसन आपका क्या कह रहा है यहां पे बारत की सवतेमताटां तक बाद राजस्टान के गठन कितने चल्वाए बारत के सवतेमत पूरावा था यह आपको बात तहां रखनी है अगला पर्शन क्या करा है निमन लिखित में से कौन सी महीला राजस्तान से समधित है जो राजनितिक जागर्ती और विकास का हिस्सा थी तो इसमें आपका कौन सा उजाएगा सत्रा में इसमें आपका उजाएगा अंजरादेव सब एक्जाम में आपको देखने को मिलता है तो मुहन दास करम चंद गांती थे या फिर जैनरान व्यास थे या फिर कुंबल राम आ रहे थे या फिर मोतिलाल तेजाओ थे अरे एक के अंदर उनके नेता कौन थे अरे मोतिलाल तेजाओ थे 100% बो रहा हूं एक्जामें छप अपने अपने बहु आयामी रूपों जैसे उनकों की खाल पर मिनाकारी सवर्ण मिनाकारी और महलों और हवेलियों में चित्र उस्ताकला के लिए विश्वय परशिद है यह देख लो भई अब देखो एकदम इंपोर्टेंट किसन आया है ठीक है एकदम इंपोर्टेंट कि रूड़्पों जैसे उनकों की खाल पर मिनाकारी सवर्ण मिनाकारी और महलों और हवेलियों में चित्र उस्तकला के लिए विश्व परशिद पोण है विक्कानेर जोदपूर गंगानगर उदेखो इसमीं देखो आपको क्या बोला है आब आपको यहाँ पर उंटों की खा यहां पर इसे नाम आगए तो आपको पता होना चाहिए उंटोंगी खाल के लिए कौन सा परसीद अरे बिक का नेर परसीद थे अगर आपको इसमें option number A write कर देना है अगला person देखो अगला person क्या कर रहा है ब्रत हरी मिला राजस्तान के किस जिले में लगता है ब्रत हरी मिला तो यह आपका अजमेर अलवर स्वाइमाधिपूर शिरो कौन से में लगता है तो यह आपका लगता है गुरुजी option number B यारी अलवर के अंदर अगला person देखो अगला person क्या कर रहा है निमल के तिमसे किस राज्य की सिमा राजस्तान के साथ साथ जा नहीं है यह देखो एकदम अच्छी किसन है अगर आपके basic level से ट्यारी करते हैं यह वीडियो आपके लिए यहां पर यहां पर किस राज़ी की सिवा राजस्तान के साथ साजा नहीं है 21 में आपका कौन सा होगा इसमें आपका यहां पर पन्जाब है उत्रपदे और इसके साथ यह आपको पता ही यह आपको बात्व नियो दिखी किस बुखोलिक विवाजन का इससा है बात्व फश्वी रिट shift स्ब्रक्रके परत्व सिर्डबय करर देना हो फ्मृत्र नि क्या करा ना पूंचा करें, शुम से इस्जिल्या में वचुज करें। यहां आप पूचा जाना पूचा है। तुक है जैसे यहाँ परहूर की इसे और पर नहीं किसमेंसे लिपना याद कर लेना उसके बढ़ें उसके बाद कर लेघन लाए या फिर या फिर देम तूम कति को ब और गष अगला प्रश्ण किको उडिये लाउं की और करता है य मेम और साल के नीचेत्व कर से दोड़ और अचे से प्लवार चयार सकते हैं कर लें आइए नहीं ज़ाएगा है कर दोल सकंद्रेद डं खिर यानि सबसे दक्षनी चेतर हो जाएगा ठीक है अगला परसन अगला परसन आपका क्या कह रहा है लाल दोमट परकार की मिल्टी राजस्तान के निमल कितमे से किस जिल्य में पाई जाती है नागोर जालो जाद पूर या फिर बास वड़ा तो यह आपकी मिल्टी कहा पर पाई है जाती है आपके ठीक है शहाँ प्था रखना आपसर मढडी राइट हो जाएगा परकार पर पहाई जाती है अगला परसन ग्याकर है में किस दिल्य से किस जिल्य में राजस्तान का कुल सब्से धिन 1 चुत्छत सबसे अइदिक है अपो पूच है ठीक है सबसे ज़्यदा उदेपड़ है उसके बाद जैसे अलवर बताब गड़ इस साफ से ठीक है अगला परसन देखो अगला है कि निमल कितमे से कौन सा बैन करोली जीली में बंद बारो ठा या फिर केला देवी या फिर गजनेर या फिर सोर सान घजनेर अब्यान करोली के अंदर ठीक है यह बात भी आपको जा रखनी है अगला परसन किया सफारी पारख जाइपूर में एक विसाल और सुंदर सफारी पारख है जो तेंदवा देखने के लिए लोग पी नहीं है तो वो आपको बताना है कहां पर है अच्छा इसमें आपको यह पूचा है तो इसमें आपका उपसमड़ी राइट हो जाएगा जानमा अगला परसन देखो अगला परसन आपका क्या कह रहा है है यह पूचा है लिःद सब पताःएं एक दम आती है इससे क्यूशन भी तो राजकी कह पूचा है राजकी पूचा है रो果 Da सबुचा है राज कि पूचा आपको को हुसा यह जएगा रोहुडा यह बात आपा धान रखनी है ठीक है अगला परसन देखो अगला परसन आपके या पे क्या कहा रहा है राजस्तान सरकार्णी जैपूर उधिप्रोर जोदपूर वायू गुणवत्ता सुन्चकांग के बारे में जानकरी स्याजा करने के लिए मोबाइल अपलिकेसन लोंच किया है तो देखो ये करेंट का क अगला परसन देखो अगला परसन देखो अधिक जोटाई ये करण है अधिक चराई भी करण है अधिक जनसंक्या अगला परसन देखो अगला परसन आपका क्या कह रहा है अगला परसन कह रहा है कि आई सी ए आर राजस्तान के कितनी कर्शी जल्वाई चेत्रों में विवाजित क्या गया है ये हमें पूछा है भी आठ दस बारा चोगदा तो राजस्तान को कितनी में क्या गया है दस के अंदर क्या गया है ठीक पादने की दृश्ट इशय यानि पहली पोजिशन पर राजस्ता थ्यारतमा अगला पर्सन देखो अगला पर्सन आपका क्या करा है देखो विद्यार क्यों लग वग हमने अभी तो 23 कुछन के अभी तो बीस मिनिट हुए अभी तो चाली से पचास मिनिट और लगेंगे एकदम अच्छे आपको क्लास को देखना है बिल्कुल भी कहीं पिसकिप नहीं करना है ठीक है जल्दबाजी नहीं करना है कि ऐसी कुछन आपको एक्जामरी देखने को मिलेंगे अभी हम साइस की कुछन भी जिके के भी विटिस कुछन हुए जिके के भी उखी जिसके बाद बीस की कुछन और देखेंगे उसके बाद हम यहां पे पसूपनेश्चर पार्ट भी है आपका ठीक है जैसे ईक तम अच्छे आप को देखना है अभी भी सब्सक्राइब नहीं क्यां तो आप च्छे तो आप मुझे WhatsApp मेसेज कर देना नम्मर नोट कर लेना वहां पर आपको फरी में टेस्ट इस और नोट से आपको मिल जाएंगे अगला पर्सन कर रहा है अगला पर्सन आपका क्या कर रहा है जाखम बांध राजस्तान की किस दिली में इसकीत है वेरी वेरी इंपोर्टेंट पर्सन आपका एकदम सिदा अक्सिदा एकजाम या निकलाईक है राजस्तान जूनरू पर्ताबगड दो साथ जाखम बांध राजस्तान की कौन सी जिली में इसकीत है अरे पर्ताबगड गेंद रहे ठीक है और उडल गिलेरी जो बेन है वो भी आपका कापर है पर्ताबगड गेंद रहे साथ में यहाँ पर आपके दो कुछन कलीर हो गई उसके बाद आप अगला परसन देखो निमल कितमे से किस अस्तान पर राजस्तान का सबसे बड़ा thermal power station है तो यहाँ पर आपको देखो चार उपसन दिए गई है तो चार उपसन आपको दिए गई है तो यह चाबड़ा एक है शुरतगर्ड एक है कोटटा एक है काली सिंतो इसमें आपका अट्थी समें कौन सा हो जाएगा इसमें ओ ए हो जाएगा चाबड़ा अगला परसन देखो अगला परसन ग्या कराए निमल कितमे से राजस्तान में लंबाई की दुश्ची सबसे छोटा राष्टी राजमारक कौन सा है वेरी-वेरी इंपोर्टेंट परसन आपका जिओगर्फ इसमें आपका कौन सा हो जाएगा एनेट्च पंद्रा, एनेट्च पैसटब, एनेट्च इगेतर बी, एनेट्च शिंतर तो इसमें आपका हो जाएगा ओप्शनमर गुंचालीस में कौन सा C यानि N.S.E.T.B अगला परसन देखो अगला है कि राजस्तान में टंगस्टन कहाँ पर पाया जाता है Very very important परसन है राजस्तान में टंगस्टन कहाँ पर पाया जाता है चीतोडगर के अंदर, टॉंग के अंदर, अलबर के अंदर, नागोर के अंदर राजस्तान में टंगस्टन आपको पता है कहाँ पर पाया जाता है diferोस्रम सा unde अगला परसन क्या कह रहा है आपका देखो विदियारती ओव अगला परसन बहुतान wonderful पहले में आपको बता है तो पसु प्रेचर की अपनी अलग से प्लेश्ट बन गई है उसको एक बार आप देख लेना ठीक है पसु प्रेचर की अपने अलग से प्लेश्ट बना दिया चैनल पर ठीक है पसु प्रेचर के नाम से वहाँ पर आपको क्लासे अलग से प्लेश्ट ह यहां पर सब चीज़ आपको प्रवाइड कर वाई जाएगी सब्सक्राइब कर देना और अभी भी मेसेज नहीं किया मेसेज गर देना वापस नमर बता रहा हूं अगला पर्सन आपका क्या कर रहा है हां अभी अपने क्या किस की क्यूसर प्रवाइड की क्यूसर अभी जानक की रूप में किसे जना जाता है ठीक है पार्ट बी का आपका या पी क्यूसर आ गया है साइंस की विए कि सुन भी इसमें देखेंगे महत की भी देख लेंगे यांगे चिह किछिया आजणक के रूप में किसे जनद आता है सलिए होत्रा को अरस्तु को डेमो क्रिष्टियन को यह फ्यक्रेट्षस को तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा इसमें आपका ह उपस स्नमर हो जाएगा 41 में कौन साliyor किपॉर क्रेटर्ट्रं को ठीbell आगला परसंदेखों आगला पर आपका क्या कह रहा है यहाँपे जब संकरमक रोग हमारी किसी देश में ऐस सामानी रोप से बड़े अकार में पहुंच जाती है या कई देशों या मादिपूं में फैलने लग जाती है तो इसे का जाता है ठीक है, देखो इसमें साइस की की तो साथ में है एन जातल जाता है तो यह आपको पता किया को बातीजा है ले अदिग देखी झाती है तो यह आपको बतानी किस में सब से दिख देखी जाती है तो यह आपका हो जाएगा अगला परसन आपका क्या कह रहा है जानवरों में हिट स्ट्रोक से होता है हिट स्ट्रोक से होता है किस से होता है तो यह आपका जो माली सा इसमें कौन सा हो जाएगा इसमें आपका यह हो जाएगा, अतिताप से, जानवरों में हिट श्ट्रोक अतिताप से होता है, ठीक है, अगला परसन देखो, अगला परसन आपका क्या कह रहा है, यहां पर, अपने या अन्य जानवरों के मल को खाने को कहा जाता है, अपने या फिर अन्य जानवर का जो मल ह पियेट का समानी रूप में पया जाता है ये परसन आपका एकदम अच्छे से समझो भी ठीक है इंपोर्टेंट किस आपका एकजाम की दृष्टिशे निमल लिकित में से किस जानवर में मुत्र का अमल ये पियेट समानी रूप से पया जाता है मवेशी बेड़ गोड़ा कु गुगता ठीक है अगला परशन अगला परशन आपका कया करा है मवेशियों और बेंसों में पेर और मुए MP3 के लिए प्रास्विक टिकटरण के बाद पूर्ना किया जाता है हर चार मेने में भार मेने में हर दो साल में 47 में आपका वजाएगा option port B यानि हर 106 मेनी में किया लार के माध दिम से अगला पसन, अगला पसन, आपका क्या कह रहा है, अज़क पस्तरावी, सेप्टी सीमिया, के कार्ण होते हैं, जिवाणू, वाइरिस कवक या फिर परजवी, तो गुणचास में आपका हो जाएगा A, यानि जिवाण, अगला पसन, अगला पसन, निमन में से किस रोग में लहरदार, अथवा, गुमदि स्यागरी, माल्टा जवर होता है तो इसमें आपका क्या हो जाएगा, आपका कौन सा राइट हो जाएगा 50 में आपका हो जाएगा D, अगला परसिन देखो उसके बाद आपका अगला परशन क्या करती है यहां पर अगला परशन आपका क्या करती है यहां में चप सकता है यह बात आपको ध्यान रखनी है यह सभी क्या गाय कि यहां पर नसल के बारे में पूचा है कि जो दूद्वारों नसल नहीं है वो उसके बारे में पूचा है सही वाल नहीं है लाल सिंधर नहीं है थार पारकर नहीं है फिर फिर उनके इंदर मिलती है उसके बाद देखो बार्त में विश्वय कि बार्त में विश्वय की कितनी परशट्शन्ट से अधिकыт paradox की अबादि है तो त्रेपर में आपका क्या हो जाएगा त्रेपर में आपका उप्स नमर डी रैट हो जाएगा 50 परशेंट बार्ट में विश्वए की 50 परशेंट शे अधिक बैंस की आबादी है अगला परसन देखा अगला क्या है वेक्ति की पिछली कुछ पीडियों में पुर्वोजों की सुची या रिकोर्ड क तो इसमें आपका क्या हो जाएगा उप्सिन वर सी हो जाएगा वनसावली काया जाता है अगला परसन देखा उसमें साइंस की भी साथ में ठीक है और मैंद के युस्वन अलग से देख लेंगे हैं उसमें क्या बोला गए एक नसल के ऐसा मंदीत पसों की बीच संगम के इसमें आपका उसलेगा बही संक्रंट का, अगला पर्सन देखो, अगला पर्सन आपका क्या कहरा है क्या रहा है कि NDDB का पुर्न रूप है, NDDB का पुर्ण रूप है, National Dood Development Board, National Dairy Discovery Bureau, National Dairy Development Board, or National Dairy Development Bureau दिकाने रास्तानमी है या फिर जानतीवाडा गुजरात में या फिर बोपाल मद्य पर्देश के अंदर है इसमें क्या हो जाएगा अविकानगर राजस्तान के अंदर है किसका केंदर बेड़ और उन अनुसंदार सैंस्ता इसका मुख्याली या फिर केंदर भी आपको पुछा जाएगा या पर यही राइट होगा उसके बाद देखो आ अगला पर संदेखो राइबो सोम अगला पर संदेखो अगला कि बेड़ की जूण सूत्र संक्याय होती है तो साथ में आपका क्या हो जाएगा एक सर्थ नमर निमल कित्मी से किस मादा जानबर में मद्द चकर का सबसे छोटा मद्द देखा जा सकता अगला परसंद जिस जब जनन गरंचों के अंतयस त्रावी और युगं के रिये कारियों में सबसे पहले उस बिंदू तक विक्षित हुए जहां परजरन संभव है, तो उसमें आपका क्या हो जाएगा, इसमें आपका हो जाएगा, योनारंब, ठीक है, अगला परसन देखो, अगला परसन आपका क्या कह रहा है, एक सेकें, हाँ, अगला परसन कह रहा है, गरवती मवेशियों या मादा बेंस के बुरण की सामाने पर इंज रियुक कोंसा क्रित्रिम गरवादान ऊक्रियोग संव किया जाता है तो इस इस कई जाता है तो इसमें आपका किया हेगा इसमें आप्का भी उजाएका यानी रिक्टो योनिक अगला परसन देखो अगला एक जमे वीरिय को ताप मान पर तरल नाइट्रोजन में स्रंग्सित और संग्राइत किया जा सकता है तो इसमें आपका उजएगा 67 में कितना सी 100 माइनिस 106 में डिगरी अगला परसन देखो अगला की क्रित्रिम गर्बादान करते समें वीरिय के स्टो को ताप मान पर 0.5 से 1.0 मिन्ट तक गल्ला चाहिए तो इसमें आपका क्या उजएगा 68 में ए अगला परसन देखो अगला परसन आपका क्या करा है गुणेत्ता नमर ठीक है थोड़ा से इसको एक बार चोड़ो सतन अमर देखते हैं सिदा उसके बाद सतन अमर क्या कर रहा है अमिनो एसीड जिसे समानी वर्दी के लिए आवशक दर पर सरीर में संसले सी नहीं किया जा सकता है उसे कहा जाता है उसे क्या कहा जाता है उसे क्या कहा जाता है आवश्यक अमिनो अमल ठीक है आवश्यक अमिनो अमल कहा जाता है उसके बाद यहाँ पे देखे सतंदारियों की तुलना में पक्षियों को कम पानी की आवश्यकता होती है क्यूंकि प्रोटीन चपाचे का अन्तिम उतपाद है, तो गेतर में आपका क्या हुदबाइगा? Si होदबाइगा, यानि को कम पानी पीना वहना ह Capti के यूरिक अमल प्रोटीन चबाचे का अंतिम उतपाद है. अगला आपका हो जाएगा C 12C 12% उसके बाद देखिए डियों के में केल्सियम और फॉस्ट फोरेस के अनुपात होती है तो तेतर में आपका क्या हो जाएगा तेतर में आपका बी हो जाएगा 2.1 अगला परसंद देखो अगला परसंद क्या कर रहे में चैंटर को फोरेस कर रहे है तो इस जाएगा परसंद क्या हो जाएगा जानुक फलग पटेला को निमल कितमे से किस वरग में वरगी कित किया गया है तो इसमें आपका क्या हो जाएगा सतंतर में इसमें आपका अड़ी हो जाएगा अठंतर परशन क्या करा है आपका किस हड़ी को सतन हट की हड़ी की रूप में जाना जाता है यह थोड़ा सा important परशन है ठीक है? कि सड्डी को सतन के अड़ी के रूप में जना जाता है तो अठंदर में आपका उजएगा A और उसीद अगला परशन देखो अगला परशन क्या कर रहा है? नेमल कितमे से कौन सा जोड अगर अंका जोड नहीं है तो इसमें आपका उजएगा 89 में C गुटने का जोड ठीक है? मैंने बोला था साइंस की क्यूशन भी इसमें साथ में है उसमें देखो नेमल कितमे से किस परकार की दांत, मेवेशी और बैंस में अनुपस्दित होते हैं इसमें आपका उजएगा उपसर नमर B रदनक अगला बरसन देखो एक सेकर अब देखो हम आपको जो कुछ इंपोर्टेंट क्यूशन है वो लख से करवा दें तो पार्ट B के ठीक है सांस और पार्ट B के उसके बाद मेर्ट क्योशन और जिखिक क्योशन वो Whew books वो देखेंगी जैसे आपका उसमें पार्ट नलक इत्यूर्ज क्या चरहे बिदात, इसमें आ Daarम ऑपप सा जर्य जीएगा इस पर विटामे चलूर्ज क्यों ही कि अस्तंदारियों में दोनी उत्पादन का अंग है गरसनी कंट थाइमस या फिर जीब तो इसमें आपका क्या होज़एगा इसमें आपका होज़एगा बी कंट उसके बाद अगला परसंद देखिए सित्यासी और नब्बे दोनों आपके लिए इंपोर्टेंट एक बात अच्छे से देखो भई क्या बोला है मोतर का समानी पिलारं किस से पराप्त होता है ठीक है किरोटेन से यूरिया से या फिर अमल से या फिर बिलरूबीन से तो इसमें आपका क्या होज़एगा सित्यासी म है माइक ट्रोकोडिया तो इसमें कुन सा होज़एगा इसमें आपका ड्रोकोडिया ठीक है अगला परसंदेखो अगला क्या है प्लेट्लेट्स को किस रूप में भी जना जा सकता है यह बताना इच्छी में तो इसमें आपका होज़एगा भी उसके बाद है इंपोर्टें कितने बाग बाहर से दिखाई देते हैं, यह थोड़ा से important प्रशन है, ठीक है, यह दोनों क्यों सुनाई ना, इसको देख लेते हैं, सबसे पहले ठीक को देख लो, उन्ठों में पेट के कितने बाग बाहर से दिखाई देते हैं, दो तीन चार पांच तो तीराशी में आपका क्या हो जाएगा बताओ यह थोड़ा सा अलग लेवल का क्यों लग रहा है एक बार आपको पता है तो कमेंट करके बता देना ठीक है मेरे साब सी किस अडिलेट है उसके बाद एको निमल कित में से किस अरजाती में मुत्राश्य का अलब उस पीती होता है तो बीयासी में आपका क्या हो जाएगा यह हो जाएगा मुरगा उसके बाद कुछ इम्पोर्टेंट किशन और देखते हैं बही यह तो कर दिये यह भी कर दिये लगबगग देखो मैंने इम्पोर्टेंट किशन सारी करवा दिया आपको ठीक है यह यह भी हो गया लगबग हो गया हमारी किस निमल कितमी से किस जानबर में आमाश्य नहीं होता है यह थोड़ा से इंपोर्टेंट किस नहीं होता है परशन के आनंधपेटन के और गटित से कारी परणाली में किस अस्तरिय स रंचना है चार है पाउन. बकरी जिनस जाती से समधित है बताओ तो एक सुनों में आपका क्या हो जएगा D हो जएगा कुरेपा लिए किस इसके बाद अगला परिशन क्या कह रहे है इसके बाद आपका कोई इम्पूर्टिन परिशन नहीं लग बग जानवरों की लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है देखे दोस्तों जानवरों की लार में जो है ना टॉप जी नामक एंजाइम पाया जाता है ये शायद सवाल में आप से किया भी था जानवरों के वेवार का दियन जो है करना ये क्या कहलाता है तो इधोलोजी कहलाता है दोस्तों अब सभी का शही आंसर होगा और ये प्रिज्टन जो है आगा आपको बता दूँ बहुत मैहत्त पुने और सीधे एग्सामें पूछे जाने की संभावना है पशुऊ में सामने ता सूखा हड़ियां एवं आंशनी पदार्थों को चपाना काँ से पोशक्ततों की कमे के कारण होता है। दोस्तों कुरूद रेष्वों की कमिसे बता हूँ जो भी विदारते ओप्शन emo deeply कोुसमे SEN, सांधार दोस्तों, दोस्तों इस वेसे पूस्टों चार वेस्ट मुखे मेरे पास में उनमें इस वरस्तों में डेली गूसर लेका आतो हूं आपके लिए अगले पूस्टों लेकी है जिसे अगर बाते कारे करवाते हैं साइबाब नागोरी राटिया जर्श्री तो नेको नागोरी बेल वड़े को तो ते कर्शी का रहे हैं वगेरा मैं ठीक है ना तो दूसमन नागोरी नसल क्या होती है गोगोंस के दसले और इश्र उसन क्यों बालते है सक्तिवस्रम के लिए तुभी योपसर आपका राइट है देख लोग इतना इंपॉर्टन ऊटारे है और यह रुसो न्यूजीकल से इंपॉर्टन कुशन आ जुका आपक अरी विकाए रामगड़ गूलाकार पारी मिरमन में से कौन से परदेस में बताऊ बढ़ि तो सो रामगट की गोलाकार पाड़ी कहाँ पर कमेट दीजिए सेकावटी परदेश में हाड़ोती के पटार में चपन मैदान में या रुस्तों गगर मैदान में बताओ रामगट की गोलाकार पाड़ी में में से कौन से परदेश में आउस्ते थे तो यहाडोती पटार में ठीके, रामकट की गोलागार को आड़ी कहां पर बूचले एक्जामेत क्या करोगे, आडोती के पटार को राइट करोगे, जो भी विधारती ओप्सम भी कमेट करा है सांदार, अगले पुशने की, किस नदी का जेल, जेल समझ जिल दरा उपयोग में लाया जाता है, गोमती, बनास, चमबल यांसो, तो याबर कौन से दुस्तों नदी आपके राइट होगी, गोमती ठीके, दोस्तों गोमती नदी है न, ये गोमतीं नदी का जल, जेल समझ जिल दरा, उपयोग में लाय जाता है, तो ही ओप्सन आपका राइट है, जो भी पै अर्श सब्सक्रा को अपरिक्षन, बालों और नो अपका परिक्षन न आपका फिर्ट है इंग्जा अग्ला पिसन नियुकू ने कि कौण सी गेस, विलियस उंग्रेट हैं तो आपसे पूचा है तरल ऑक्सिजन, CO2, तरल नाइट्रोजन या डूसम और इकन बताओ, विरी को इक्त्या करने के लिए ठीका न, कौन सी गैस का रसुप्योग में, इससे रसुप्योग करते हैं, तो डिकी डूसम या पर जो तरल नाइट्रोजन हैं न, इसका रसुप्योग डूसम इसलिए करत खॉढ हो वहीं, कुर्जा नोसम भक्सी होता है, कमट कीजिए, कुर्जा कि सले का सुपंगक है, जालवार का, जेपुन का, जोदबुर का, जालोर का, तो जोड़ा है, तो नेको नो Sem crit humans 가, आपका जोदमूर का है, सुपंगक तर नोसम उसका परतिकशी है, ठीके, सब्सम कर अगला पुश्ट लेकिए बीका भाई सागवाड़ा देर बतो बढ़ाई गई एक डूस्त ना पर बढ़ाई गई आपकी बिल्कुल दोस्तों कहा पर माई पर जो भी विजातने आपर माहिन जी कमेट कराया ना राइट है दोस्तों जैगो भुगोल का इतरा ही बोटिन को शरे अगला पुश्ट लेकिए बैस के खीच में प्रोटिन की मात्रा बता हो बढ़ा है दोस्तों आपकी एक इस पॉएट चे कितनी होता है तो वो दोस्तों आप 21.6 परशन उसने क्या होता है प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है तो जो भी विद्धार के ओप सी को राइट कर रहा है वेरी गूर दोस्तों को दोस्तों जाना के लिए तो आपने बच्शनियों में शेंग को रटाने के लिए बच्चतियों में शेंको आङने के लिए उस्तों सींगों को अठाने के लिए, काश्टिक सोड़े का प्रयुक करते हैं, वी भी एऊ अप सनब का राईट हैं दोस्तों आप क्लास को प्रिडली जोइन करोगे तो आप पहली बार में दोस्तों पस्तों पर चिराथा है वो करेक्ट कर लोगे और आपके स्लेक्षिन हो जाएगा अगला परश्ण लेकिर दोस्तों दादू जी की पार्थिक सरीट को किस इस्तान पर समाधी दीगी बताओ भई दादू जी को समाधी काबर देगी कमेट कीजिए तो देखिए दादू कोल बहराना में दादू समाधी केपाड़ा में या उसको समाधी सांबर में या उसको नरेणा फुले राव बताओ भई दादु जी को रुष्मादी देगी थी वो आपसे पुचाएं तो इनके समादी दोस्तों कावर आपकी नाम से इस प्वेश्टन रुष्मादी को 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 B option को मैं write कर दूँगा रोसकों पूछ ले अगया हम ठीकर एक्जम आएगा स्वाल कि राइश्टीर डेरी विकास बोड़ कहां परे तो हुजरात option को आपको write करना है अगला पुशन देखिए लंगणा बुकार बताओ भई दोस्तों लंगणा बुकार ये किस पुशू की बिमारी है लंगणा बुकार किस में आता है दोस्तों सर्मादिक ओंट में, गोडे में, गोंस में या सूर में तो देखो कर दोस्तों लंगणी बुकार की बात करना तो दोस्तों गोंस में क्या आता है ये सबसेधिक देखने को मिलता है CEO Option आप का राइट है ठीक है अगले आपसनों देखे सर्रा रोग मुखिर उप से किस पसूल में होता है बताओ भई सर्रा दूस्तों रोग है जो पस्तों में होता है तो मुझे ये बताओ कि सर्रा रोग पुकिर उपसे किस पुस्दू के अंतरक्रतापन को देखने को मिलता है सूर में, मुर्गी में, ओंट में, अकुत्ते में तो अगला पुशन देखिए है तार कसी का समन्दे बताओ भई अरे तार कसी का समन्द का से कमेट कीजिए तार कसी का समन्द का से नातर द्वारा से हो जाएगा आगे बढ़ो है दोसकों, अगला पुशन देखिए राजस्तानी बासा दिवस कमेट कीजिए राजस्तानी बासा दिवस कमेट कीजिए आपका अरस्तान 21 फरावरी को कब 21 फरावरी को मनाया जाता है जो भी प्यरे विदा की उपसन एक कमेट करें सांधार अगले अपर सुन देखिए निमन में से कौन सा लोग नर्थे बीलो में लोग परी बताओ वई बी ओपसन को मैं राइड कर दोगा इन चारों में से पूचाएं तो चारों में से तो भी बिल कोई से पसने करेंगे इसरवाटिक जोरे नर्थे करते हैं आगे बढ़ों में अगला परशन देखिए भाई राजस्तान में सबसे फाइन कारपेट ओन किस नसल की बेड से प्राफ्ट होती है बताओ वई यावर दोस्तों पूचाएं कि राजस्तान में सबसे फाइन ठीक है कारपेट ओन किस नसल की बेड से प्राफ्ट होती है वो आपसे पूचाएं सो नाड़ी से मालकुरा से चोग लास है जैसल में रिशी तो देख और उसनों सबसे फाइन कार पेड़ों किस नसल से मिलती है तो चोग लास है ठीक है न इसको दूसमें क्या बोलते हैं बारत की मेरे लोगों भी कहते हैं ठीक है तरसी अपसर आपका राइट हैं दोस्तों क्लास की पीडिएप के लिए आप टेलेगां को जोइन कर लो और प्लेइस्टोस से आरपी स्टेडिया आपको भी डाउलोड कर दीजिए ठीक है अगला पुस्ट नेकिए बारत की कर्शी अनुसिं MR परिशिद क्या कारह ले पता ओ भी दोस्तों बारत की कर्शी अनुसम् neighborhood का कान पर कमेट कीजी उन ना में बैंगलूरू में एधरबाद में दाइडिले में कमेट कीजी भी मेरे तो पोस्त इंपोर्टन कुमेट करा है सांग आगर दोस्तों राश्टी या सिहकारी मसाला मेले का विजन का पर होता पता हो वोई दोस्तों वे इंपोर्टन कुमेट केजिए वुदेपुर में, जोदपुर में, बाड़ में, जेपुर में तो डेकर उस्टे से कारी मस्चला है वह लिका आलिगा जिन कहापर होता है इमेला आपका बर्ता कहाँबर जेपुर जिले में कहाँबर जेपुर में D-O95 image वहताई छह बोलते है शूर के मासट को बताओ, इंसे तुछ क्या बोलते हैं, उसे प्वरक का जाता है, बी यह पुटि कर दूंगा, अगला परशन दी की रूचिक का पूचर निली कुरांति का समझ्दे बताओ, जैक। जो भी प्यारे विटाती आपसों डी राइट कर रहे न, सांदार दोस्तों बिल्कुल सभी का या पर डी आ राइट क्या बात है, बिल्कुल यह पर मदस्य आपका राइट है, अगला पर्शन नहीं कि रुस्तों, आलं साही मूगलय सीका, राजस्तान में का चलता रबता हो ब यह तब पक्मेंट कमेंट कीज रुस्तों चोबिस और जिय को जीच कर ऊसका नाम छेंट कर रख दिया था खेंट कर चुन्क जोदबुर दुरुग रंथमवर दुरुग या चिदर्ड़कर दुरुग तो यह को सिवाना दिल के लिए गोर उसनों जीट कर क्या कर दिया था इसका नाम जोस्तों खेराबाद रख दिया था यह ओपसर आपका रही थे पहले दूस्तों सिवाना के दुरुग आपका बार आता है इसलिए उसके आपर आता है अब यह वह ओतर जिले में कापर बालो ऊतरा में आता है ठीक है तो यहां पर दूभर विधार के ओप्सने देशी गाई का जो लूजिकल नहीं होता तुम्हारे बॉस इंडिकस, बॉस टॉर्टस, बॉस अरिसोर कापराइटकस देखो सीडिशी ते अगर आपने बात करें तुम्हारे तो देखो गाई, देशी और वीदेशी तुम्हारे दो टैप की होती है ठीक है देशी का तुम्हारे होता है क्या बोस इंडिकस क्या होता है बोस इंडिकस फिर बात करें नमबर दो तुम्हारे विदेसी उसका तुम्हार क्या होता है बोस टॉर्टस यह तुम्हार किसका होता है विदेसी गाई का बात करें ओविस एरिस किसका होता है तुम्हारे बेड का बेड का और बात करें काप्रा हिरकस वो तुम्हारे किसका होता है बक्री का ठीक हैं?. बिल्कुल, बिल्कूल चारोरा में उन्हें आप सब्सक्राइर के सब्राइव. प्चास प्लस करो देवार फटाकसिक है आगे देखो अब लिखो बैस का जोलोजिकल नेम होता है इसका पूचा तुम्हारे सब का पूचा है जिवने जाओगे विटा वो जाओ सद्या सब कर दो जाओगे शीवने तो एक बार सारे सेसन को लाइक और शेयर कर दे भी टाकसी गए यार लाइक करने में तुम क्या कसर छोड़ रहे हो रहे है देखो भैंस का तुम्हारे पूछा जुलूजीकल नेम की भैंस का जुलूजीकल नेम तुम्हारे क्या होता है गेलस गेलस ये तुम्हारी किसका होता है मुर्गी का अले लाड़ लोग किसका होता है मुर्गी का नमबर दो ससे डोमेश्टिकस तो देखो ससे ससे और ससे सुवर चीक है अगला देखो गेलस डोमेश्टिकस ये गेलनेस गरे तुम्हारे होता है जंगली मुर्गी का किसका होता है जंगली का ये तुम्हारे होता है किसका डेसी मुर्गी का और बिल्कुल तुम्हारा सबका राइट आंसवर है श्यूकराने जैसरी कृष्टना संजू वीर्तिजा रुपाली फूजा स्याबास स्याबा कि देखो राश्ट्रिय पसू आनुवांसिक संसादन ब्यूरो कहा पर इस्तित है इसार आनंद करनालया लई दिल्ली देखो चार चीजे तुमारे पूछ रहा है वह क्या पूछ रहा है चार चीजे बिल्कुल अभी से एक बेटा गलत है वेटा विसे गलत है वेटा गलत है यहां तुमरे आंसर आ रहा है तीन जोती सुमन मंता नरिंदर मोनीका आरिया वीर्थेजा अंकिता अविनास एकेजे संजू मुस्कान शाबाज शाबाज विल्कुट राए टांसर है वेटा आज दो केसे आए गा रहे है रमेश रहुन एका और एका मतलब नैस्नल स्ट्रम उफ Zustand a जो कहां पर रहा है यह नऑधिली में नचीच में तो तो तुम्हारे दो नीच स्ट्रम depths सब्सक्राइत आइंसर अवरस सी कहां पर है तुम्हारे इलकुल का और नाल हर्याना फिल्कुल बिल्कुल श्याबास राइट आंस पर कोई दिकत नहीं है आगे देखिए है जेट 2020 में पूछावा क्यूसर नहीं है मेरे साथ सब्राइट करोगे क्योंकि इसको मैंने कली करवाया है तुम्हारे कौन सी नसल का मूलिस्तान भारत नहीं है लाल सिंदी साइ साइवाल जरसी या गिर डेखो सीदि भी बात कर ले लाल संदी फॉम्हारे होतए पाकिस्तान का मॉंट गॉम्री जर्सी मोथ एंग्लेश materele जर्सीब में पलएंग्येज़ में खाला का का इतक का बारत पूछा कि भारत कि बहुत नहीं है तो strang तो hunt उसन नमबर टीन थीलेड बेटा वीजीडे के से उगह admiration है बिल्कूल सही है जाएए agree बिल्कुल बिल्कुल मम्ता बिल्कुल प्रिया लाल सिंदी बेटा थे कुछ से बुक्स में इसका पाकिसना मिलता है कुछ में इसका इंडिया मिलता है हाँ आगे देखिए नवजात बच्चडे के मासकों क्या कहते है कि तुमने जो नवजात बच्चडा होता है इस नवजात बच्चडे के मासकों क्या कहते है बीफ कहते है बफन कहते है वील कहते है या टेंडर कहते है बताओ सारे कि सारे नवजात बच्छडे के मास को क्या बोलते हैं अपने अच्छा विल केल दियो बिल्कुल यहां तो वारे सब का देखो विल्कुल जोती शुकरन मुसकान अभी सेक अजे नरिंदर मोनिका महता सबका सी आ रहा है शाबास राइट आंस्वर है अरे दिकूँ वीफ समारे होता है किसका गाई का ठीक है बफन किसका होता है बैस का वील किसका होता है नवजात बच्छडे का तू मुझे बताओ टेंडर किसका होता है बताओ रहे सारे के सारे टेंडर किसका होता है हाँ टेंडर बताओ टेंडर किसका होता है एक बार जो भी लाइव बेटे हैं चैनल को लाइक कर दे रहे बारे सेशन को लाइक कर दे और अगर कोई नया बच्चा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे हर दिन अपने चार पांच चार पांच से नए बच्चा आ रहे तो यह तो अच्छी बात है बैटा मूट का कैसे हो गा रहा है याजू यहां तो रहा रहा है कोई कोई कर रहा है कोई कर रहा है मुर्गी चलो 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 देखते हैं क्या होता है एक बड़ सारी सारे सेशन को लाइक कर दो फटाकसी पहले लाइक करो एक बड़ सारे पहले आते कर जाएगरो ना बिल्कुल वीजे राइट आंसर बिटा अरे तुम्हारी ये बोलता है कुड़क मुर्गी के मास्को पन क्या बोलता है टेंडर अरे कुड़क मुर्गी पन काम लेते हैं देशी अंडे सेने के लिए याद करो कच्छ बखने करने के लिए है अगर तुम लाइक करने के लिए था सेर तो मैं सोचने सकते हैं तो लोग सेर भी कर सकते हैं इसको आगे देखो यह तुम्हारी पूचा हुआ है एक्रिकल्जास सुप्रवाजेट 2015 वाली एक्जाम में गिरगाई का उत्पत्ति स्थान है तुम्हारी क्या है हर्याना पंजाब राजस्तान गुजरात हाँ हाँ तुमने कर दिया लिंग कुछ एक विद्वान है चलो तुम्हारी यहापर आंसर आता है उप्चिन नमर च्यार बिल्कुल शाबास एक आंसर है अरे देखो गिरगाई तुम्हारी इसका आंसर तुम्हारी क्या होता है गुजरात का गिरजंगल क्या होता है गुजरात का गिरजंगल होता है तुम्हारी किसका होता है गिरगाई का किसका होता है गिरगाई का बिल्कुल सही है काठियावार के गिरजंगल होता है गुजरात के काठियावार के गिरजंगल बिल्कुल सही है बिल्कुल बिल्कुल शाबास तो गुजरात के काट के वाड के गिर जंगलों में गिर गाय का उत्तितान तुमारे हैं वहाँ पे सर्वबर्दा में इस निसलिके परसू देखे गए थे चीक है तो अपसर नमबर चार होगा सुपर्वाइजर पंदरा में पूचा होगा क्यों से नहीं बिल्कुल बिल्कुल पूँ चट्रे को गीर पती गुजरात है अरे इसके बिए ट्रिक अज़े मैंने सर्व प्रवाइजर रेकेंस तोड़ी नहीं मुनना अभी तक आई नहीं ब्रक्रव अने वाली है और फो मिटिंग थी तुमारे दुलबपूरह में पशो मिटिंग थी मिल्कुल मिटिंग में चर्चा हुई थी तुमारे इसके बारे में हाव विद्वान ना आई और आकर चल दीए शकल दिखाई कुछ एक विद्वान है, कोई नहीं देखो जिसको पढ़ना है वो रोको जिसको नहीं पढ़ना होजा सकता है कि हैं आपके साथ तिक यहां अधर मुझना मेरे साथ कहा ह मेंटिंग होगी यह हम भी से 9P आ कि इसको जीन नहीं पड़ी है पहले इसको जीन नहीं पड़ी है टु कास खाती रहत रहं है इतना सिरीर तो नहीं खाने लाएक खाक याती है उसको फेक्ट क्याती है यह देख क्याती है सुन के पेट मिड़े गया हां बच साब है खोमल थोड़ सा कि पिक्सल चेंज कर लें वेटा यह तो बच आनस्व आरा है इसका उप्चिन नमर सी चलो अची बात है अच्छी बात है इंग्लिस चैनल का जर्सी दीप समूँ है इसके तुमारी क्या होता है इसका क्या होता है इसका क्या होता है इसका क्या होता है इसका क्या होता है इसको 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 इस विदेशी नसलों में लाल रंग की नसल है कि तुम्हारे जो विदेशी नसले होती है उस विदेशी नसलों में जो लाल रंग की नसल है तुम्हारे वो कौन सी है रेड डेन, आयर सायर, स्कोटलेंड या गर्नसी बिल्कुल बताओ कि विदेशी नस्वलों में तुमारे जो लाल रंग है वो किसका होता है तो यहां तुमारे सब का आंसर आ रहा है बिल्कुल सही है अरे नाम के एकोडिंग होगा ना डेने रेड लाल तुम्हेर डेन का उपता है यहां पर देनमार्क आर्सिय का सुपर को यहां यहां पर देनमार बोकुपातो है गरनसी का स्कंवा है, किसका का मारी में चाहि के गरिएशी देवीब समुवा है , किसका समुवा हम पर तू Architecture बिलकूल बिलकुल आगे देखो आगला क्विशन है गाय के कौन सी बारी नसल उन्में से सबसे बारी नसल कौन सी है जरसी जाफराबादी राठी या ये सबाट है हुआ जीतु, का चार हुआरा है, करति का एक वर्म वर्म आरा मोज आरा है, करतिका dip Mumta, mayra defines D पीठ सब का D चलो चलो और अछी बात है Vetericife water papa को आरो और जीतू, अभी तो माका माकर मचीता पापा की परी भी आ गई चलो बिल्कुल बिल्कुल राइट आंसवर है ओप्स नमबर डी बिल्कुल सही जवाब तुम्हारा क्या होता है इसका ओप्स नमबर डी बिल्कुल बिल्कुल सबका सही है होलिश्टन फ्रीजियन अरे आफ एचाइप होता है जिसका ओपी क्या होता तुमारे ओलेन्ड या निदरलेन्ड देखो यहां पर मैंने जाफरावज तुम्हारे दिया था कि तुम लोग जाफरावजी करोगे लेकिन ये तुमारे बैंस की नसल है गाई की नहीं है बैंस की सबसे बारी तुम्हेरे कुंसी है जाफरबादी मीनी इलिफेंट बोलते हैं इसको को बोलते हैं मीनी इलिफेंट बोलते हैं जाफरबादी को चीक है बिल्कुल अरे भाजने से लोती तुम्हेरे इसका वेजन होता है लग वोग जाजार के असपास 900 से अजार किलो बिलकूल बिलकूल करती का माकी ममता भी है माकी ममता है पापा के परे हैं पापा की परी है माके मघरमच है सब यहां पे इस करास को चीर्ण गर बना रहा है कि देखो हैच एफ का उत्पतीस तान है हाँ देखो चलो किसे सब्सक्राइब ने दो आएच एफ ही दो तुम्हाने नसल है उलिष्टन फ्रीजियन है उस एच एप का उत्तती स्थान क्या होता है वो देखो गोड इवनिंग प्रैम बहुत लेट हो गया मनना हाँ देखो बात करें पर ने चर्फ की खोलिष्टन फ्रीजियन इसका तुमारे बिल्कुल सब्सक्राइब और बात नहीं करें को बात नहीं सब्सक्राइब का सही आंसर है उप्सिंद में अच नंबर एक देखो इसका उपी दो होते है या तो होता है रेवरा का निधरल्ट हेगा इसको टलेंड किसका होता है आयरसायर का धीक है देन्मार्क किसका होता है पर्रमात्रा अती है उस मसल के नाम पर गूड इवनिंग सीश्राम जी जर्सी का कहा בर में रही है नइ नइ नी जर्सी खillar वे यह जर्सी का in प्र परिंगलिस चेंडल है उच दो इंगलेंड भी पड़ता है इसली उसका इंगलेंड पड़ता है शबास मिद शेर वी जी बिलकुल सही है वेटा कफेठी हिंग धाम करता है कि ऐसाउट भावा दें तौछ से नसल होती कि नुगारे सोल्ट हो फी एंगलेंड फी क्या स Withm कोई नहीं जूती कोई नहीं जूती है सकेन में तो यह सेकंड में एक्जाम कोप कह रहा है सेकंड सेम के जूती सकेन में फर्स्ट इर के सेकंड सेम के एक्जाम कोप से है बिल्कुल भी कुस हैं यह सही है जून या जुलाई में अज़ हम तब तुमारे भी अच्छा लाश बता रहे हैं कि अज़ हम सेशन को सोड कर दे तुमारे भी है कि चलो कॉई बात नहीए फ्रड़े कर लो गटाऊ प्रड़े घालेग तुमारे तुमारे प्रेक्तिंट भी नहीं है कि मिक्टम भी नहीं है कि मिप्टम नीए तुमारे ही ह मिझी हम सी कठीक है सो और शी बसंते से जरुख यरू चुछ dependency देखो अगला इलाबाद के नेनी नामक संस्तान से गाई की संकर नसल विक्सित है इलाबाद के जो नेनी नामक तुमारे जो इस्तान है उस नेनी नामक संस्तान से गाई की कौन सी संकर नसल विक्सित है तो जहां तुमारे आ रहा है उप्सिन नमबर C जैहिंद बनवरी जी, ओप्शन नमर सी तुम लोग कर रहे हो, जरसिंद, चलो देखो एक चीज में तुम्हें बता दो, तुम्हारे देखो, यहां से तुम्हारे तीन चीज पूछी भी है, इलाबाद ही पूछा हुआ है, नेनी नामक संस्तान ही पूछा हुआ है, तुम्हा लेकुं सा, बिल्कुल बिल्कुल सही है, बिल्कुल बिल्कुल प्रिया, जर्सिय और सिंदिय तो, बिल्कुल बिल्कुल आगे देखे हैं, कि अगला क्यूसंड देखो काफी बार एक्जाम न in said अब यह सुपर्वाइजर पंदरा में पूछा वा है जेड दो जार सत्रा में पूछा वा है दो जार चहे में पूछा है और 2002 में पूछा हुआ है और इसके लाओ भी तुम्हारी और भी पूछा हुआ है लेकिन यह मुझे मिला नहीं वह चीज़े ना थोड़ सा आगे पिछी होगा है कुछन्स में वह बहुत बार पूछा हुआ है तुम्हारे यह नस्क्यूसन्स बहुत ज़ावार गाय की फारजी अदीत इते जने जिसको अपन एकंव भाष और एक दूध बाहर डुने के लिए और दूध के लिए पालता हैं बिल्कुल बिल्कुल तुम्हारी आंसर है पर तुम्हारे मॉनिका जीवती ममता मुस्कान नरेंदर जितू सुमन शाबास बिल्कुल बिल्कुल थार पार कर सही है तो तुम्हारे इसका नमबर दो जरसी Villace के दूध वालिये अब देखो थार पार कर तौपार कर मतलब थार को पार करके कॉपार करके अब थार तौपर कर रहे हैं पस्जी मिलको सही है पाकिस्तान का सिंद प्रदेश, है एक बार थोड़ सा सेसन को लाइक कर दें और जो भी नया बच्चा है वो तोड़ सा चैनल को सबस्क्राब्सक्राइब लूब्युकुल विल्कुल सुमन सही बटा, पाकिस्तान का सिंद प्रांत, बिल्कुल थार पार का ओपी है, दोनों चीज़े पूछी भी है, आगे देखिए, अगला क्विजन, गाय की पहली क्लोन नसल कौन सी है? ना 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 बेटा ममता माकिस्टां का फार पार नहीं है, पाकिस्तां का सिंद परदेस है, याद कर साइवाल शिंदी, गिर राठीूर देवनी, देवनी मिल्च ब्रेड है, दुदर नसल देवनी, तो यहां तुम्हारे सबका answer option number 1 आ रहा है चलो चलो शाबास शाबास बढ़िया जो भी live वेटे हैं सेशन को like कर दें एक बार फटाक सीगर सेशन को like कर दें हाँ चलो बिल्कुल अरे देखो पहली क्लों तुम्हारे कागा यह धनी नसल तुम्हारे कौन सी कहा इसका दनी का उप तुम्हारे उपी क्या होता है अब देखो रोजी नसल की बात करें इस बताए बारे में रोजी नसल के बारे में कोई बताए बहुत नसल रोजी भी शाबास प्रिया पूछने चेपहले अंसर आगे शाबास बीटा शाबास से ट्रांसजेनिक अरे बिटा अंसिखा विराइटी नहीं है जोटी रोजी का मिल्क में लेक्टो अलवी में भाई शाबास जोटी शाबास समसुकर है मतलब सलेक्स मेने के बाद भी यह मर्याद है हाँ देखो रोजी का तुमारे बात करें बिल्कुल बिल्कुल सही है यह तुमारे ट्रांसजेनिक नसल है क्या गाई की ट्रांसजेनिक तुमारे नसल है और देखो ट्रांसजेनिक की तुमारे बात करें न इसमें तुमारे देखो क्या चीज है इसमें देखो यह तुमारे पाए जाता है Lacto Albumin, ठीक है, क्या पाए जाता है, Lacto Albumin तुपारे पाए जाता है, आपका पड़ाईवापर बोल सकता है, शालो, थेंक्यू, यह भी अच्छी बात है, हाँ, बिलकुल देखो, Trans- USB, पारजी नहीं बूल सकता है, तुमारे, वह तुमारे बात करें, तुमारे किसमें होता है, रोजी में होता है, बिलकुल वीज़े बाता सही बात है, अपढ़ पारजी नसल सही बैटा, चीक है ध्यारगना कागा और रोजी दोने इंपोर्टेंट नसल हैं आगे देखें हैं अगला तुम्हारे पूछावा है जेट 2016 की एक्जाम में गाई में सबसे अधिक दूद देने वाली नसल है बात करें तुम्हारे की गाई में सबसे अधिक दूद देने वाली नसल कौन सी है जर्सी, हर्याना, साइवाल या थार पार कर तुम्हार का आंसर थोड़ सा सोच समझ के देना जोती गड़त है बिटा अब देखो कहते हैं तुम्हार का तुम्हार थोड़ा कर देख है अधिक भूपड़ीयो ने देखताई लिगा जितो क्यों सबसे चाहिए युस का बोल रहा है तुम्हों लोग यह टपारे हूँ, सी दबादब है तुम्हार को तुम्हार क्यों सब्सित एक चाहिए आपके लिए पूछा ना बस तुम्हें बस बिल जाना चाहिए आंट रसीदा सेदा अब सही है अरे बैटा वर्ड वर्ड कुछ नी यह वर्ड दिया वह नहीं ना सीटा तम्हारे पूचा वह अगाय में सबसे अधिक दू देरों कि इद बिल्कुल साई वाल तो ना यू को तोमारे का अगरा देसी ना देसी पूचे कि देसी नस्तों में सरवाते के दूध्य थो हां Vijay zhili में तूमारे हुथ हांija साहिवाल का Caleb लме एक चीज उपतेंट चीज है इपक्ना होता है वो होता है 2700 से 3300 लिटर कितना होता है 2700 से 3300 लिटर परती भी हाथ पूजा कुछ 4,000 से गारी सो बिल्कुल हाँ वो जर्सी का होता है 4 से 4,000 जर्सी का होता है हाँ बिल्कुल a answer आएगा इसका फोचा कि देखो फिर बहुता रहूंग ऐसे ही कुछन गलत होते हैं एक्जाम में ऐसे ही कुछन गलत होते हैं एक्जाम में सिरफ हलका सा पढ़ने के चकर में शिरफ चलो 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 अच्छी बात है आगे देख को अगला क्यूशन बाहमान गाई के नाम से जानते हैं चलो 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 च्छी बात है जिसका भी सही है शावास देखो बाहमान गाई की बात हो रही है कि बाहमान गाई के नाम से पन किसको जानते हैं गीर, हरियाना, साहिवाल या थार पार कर तो यहां भी तुम्हारे आंसर आ रहा उप्सन नंबर एक शाबास बिल्कुल बिल्कुल साहिवाल में 5% लेक्टोल बिल्कुल साहिवाल था बिटा पिरिया चागिर, बाहमाने, ब्राजिल, जोती, शाबास बिटा जे तु, ब्राजिल, बिल्कुल, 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 शाबास, शाबास, शाबास यही होता है, क्यूसन के एर्द के देखो एक चीज़ है क्यूसन का आंसर देना बड़ी बात नहीं है अगर अपने को क्यूर्शन के एर्द गिर्द उससे जुड़ीवी चीज़े सारी याद ना ऐसे मान लो टोपिक कम्प्लीट है क्यूर्शन का तुमने आंसर राइट किया अच्छी बात है किया लेकिन उसके अगर एर्द गिर्द जुड़ाओ तुम्हें सारा मेटर याद है ना तो मान लेना किया तुम्हें क्यूर्शन कम्प्लीट याद है बिल्कुल वीज़े गुनिस सोसी सही है अरे देखो बिल्कुल यहां तुमरी आंसर कियागा इसका गिर आएगा मतलब इसको गुनिस सोसी में कहां बेज़े जागे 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 जाग साथ कल पर्चोंगी यह सारे कुल लेके आए था हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर हो तुम्हारा ओप्स नमबर एक उनिसो सी ब्राजील याद रखना हाँ देखो आगला क्यूशन यह तुम्हारे पूचा हुआ है देखो तक फिर दिकत हो गई मालवी नसल का उत्पत्ति पूचा हुआ है यह तुम्हारे पूचा हुआ है बात करें मालवी नसल के उत्पत्ति इस्तान की अब बतो क्या हो मद्धे पर देश नसल तो पर पूचे मालवी मालवी का उत्पत्ति पूचा है मद्धे पर देश पंजाब राजस्तान गुजरात जोती MP का मालवा अब इस एक जितु MP पूजा सेनी MP शाबस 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 बिल्कुल एक राइट अंसर है अरे देखो याद करो MP का मालवा मालवा का पठार मद्दे परदेश तो क्या होगा इसका अंसर है उपसे नंबर 1 मद्दे परदेश बिल्कुल मद्दे परदेश होगा रही तांस वरसे अबस शाबस सब का सभी आगे देखो यारी सब में दिक्कत आग़िये रहे हैं देखो निमन मेंसे कोनसी विदेशी गाय की नसल है देखो वीदेशी काये तुम्हें पूछ रहा है वो कि कौन सी यह तुमारी यह पूछा वाए जेड दुदर पंद्रा में पहला उप्शन है तुमारी जर्सी नमबर दो है तुमारे देखो पहला तुमारे जर्सी क्या पूछी है वीदेशी काये पूछी है कि वीदेशी काये आज़तान का राट शेत्र बिलकुर बिलकुर अमेथ निर्मला आरिया संजू जीतू शीवक्रण ममता निर्मला ममता जन्जू मॉनिका पुजा बिलकुर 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 अगे देखो यह दोती विश्वाइगी तुम्हारे वाच साब तीसरा उप्शन तुम्हारे है साइवाल और चोता है थार पारकर हाँ देखो पसुमों का रंग लाल वह भूरे रंग के दब्बे पूरे सरीर पर देखो यह चीज पुछी हुए यहां से यह वाड़ा यह पुछा वाए कि बूरे रंग के दब्बे पूज़कों का रंग लाल यह तो इंपोर्टेंट नहीं लेकिन यह चीज पूछी हुए तुम्हारे आइस्यार में कि पसुम्हां मतलब कौन सी नसल के शरीर पर बूरे रंग के दब्बे होते हैं बिल्कुल बिल्कुल शाबास ये आंसर आ राहा है बिल्कुल सही है option नούμεर एक गिर के होते हैं बिल्कुल सही जवाब है अरे गिर का त्वारे जो सतन देग एक चीज है अगर तुमारे क्यूशन इसी भी पूछ ले मतलब है विब्बीन रंगुट giàmichu Shortly गज़े मिशन तो लुटाला इसमें अंसर नुम्हरे और च्यार है को ख़र जो राजस्तान के जालोर पाली जीरव जिले में कौन सी नसल उप्यूक्त है ये इंपोर्टेट्ट कि इसने है ये बताओ कि बता दूंगा मैं तुम्हें बिल्कुल वान से मान जाओंगा वासन दूब पढ़के आई हो राजस्तान के जालोर पाली और शिरोजले में कौन सी नसल पाल जाती है जेट दो जार दो में पूछा हुआ है मौनिका इंटर में कल चेंज किसका होता है मौनिका यह तो ऐसा पहली बार शुना तुझ बता रही है कि नसलों का भी रंग चेंज होता है आज सक बटा ना तुझ पढ़ी हमने किसका होता था बता दे हम दो पढ़ी नहीं और ब्रीड्स में ऐसा कुछ है भी नहीं वई विंटर में इसका कलर चेंज होता हो नसलों कहां से कलर चेंज होना लग गए बटा इसे तुम लोग कर रहे हूं सी इस का अंसर ए तुम नहीं होता हाँ पता ना नहीं होता नहीं होता अस eocла अरे इस एक प्षिए होता इस होता है ए उत्से प्षोर पर्कुले होता है छेलो होता होगा भाई साथ कोई नहीं कोई नहीं जब तुमने पढ़ा आये तो होता होगा पताईनी बैसाब मने तो आस तक पड़ा यह नित कि थार पार करा का जए नोता है सर यह एंसी आटी में कभी दिखा यह पड़ा जही के जिल पड़ा कि अच दुन क्यों से कूझ जए यह नसलों का कभसे निलग गया है गाई के काड़ी फिले पिले जाती हूँ क्या काड़ी से लाल जाती है अच्छे नेसनल कोची में होता है ता बैस साब चलो छोड़ो बलने दो चीक है बड़ ऐसा कुछ नहीं होता है ऑच्छे ने साब बल्ड कलर होता है इससा है जिआँ कोड और चालो छोड़ो हां देखो सब तुम्होरे इस-क्रिश्न गाश्यम् तुम्हों cricket वारी आंसर गलत तुम्हों d आंसर देहे हो ना सब काWeb यहां हां कोई बात नहीं है हाँ हाँ तीन ही तो माफ कीजिए त्यार के तीन ही तो बतारों ना तीन तुम लोग बतारें और तीन सब का गळद है अरे देखो जराजस्तान के जालोर पाली सिरों में तुमारे जो नसल तुमारे होती है ना वो होती है ओप्सन नमर चार कॉंकरेज देवताओं मत कर देना जेट में पूछावा कुछन है आगे भी एक्जाम में आ सकता है एक बार जो भी लाइव बेकंच को लाइक कर दे और लुको नए बच्चा है तो चैनल को सबस्क्राइबे पर दें दो तीन मुझे नए दिख रहे है है बोसे siitä हैं दो को सब्सक्राइब बच्षे पर दें और जितना उतना तया को एक चीज ऐसे सेशन को सेर क्या करो रहे हैं इस का अगे देखो बहुत इच्छा की उसन है वीमारियों के परती परती रोदी व्यां वात्तावर्ण के परती कठोर्ता वाली नसल थो मैंने कौन सी है घीर हरियाना साइवाल और जरसी मतलब वह कौन सी ब्रीड है जिसम दोने क् होता है रोग परत्रों तक समता जैदा होती है मतलब अकोर्डिंग टू क्लाइमेट वो सेट हो जाती है कौन सी है की रही हर्याना साहई वाले जर्सी अब तुम लोग फिर से अनसर डी करे हो जर्सी करे हो गलत है जर्सी मत करो गलत है ओश्योजशाश्यो, इसले दर में最終 उप सभूज़ने को भूरätित केने, जर्सी जर्सी वातारोन पर चलेता लूर चलेती है। जर्सी को नहीं पहीं सोकती हैं, भूराना वातारोन में मतंगान। आगे देखे हैं यह चीज इंपोर्टेंट है राटी गाई की नसल कौन से जिले में पाली जाती है जो राटी नसल है हाँ हाँ चल उच्छी बात है हाँ जोती बटा बुल गई बहुत कुछ बूल गई कि उसनस को थोड़ साथ धंग से पढ़ा करो रहे क्या कहना चाह रहा है ऐसे सुरू मत दो जाये करो तुम तोने भेड़ चाल चलना सुरू बढ़ेते हो बस एक आंसर देजेंना बस बस पीछे लगए उसके चाहिए गलत हो जाही हो बस उसके पीछे लग जाते है तुम लोग देको राठी का आई कि नसल तुम्हारी कौन से जिली में पाली जाती है जेट दो जार साथ में पूछा हुआ है देको बात करें पहले चीज राठी यह थोड़ी नसल इंपोर्टेंट है क्यों है विगोज इसका उपी अलग होता है उत्पतिस तरह इसका गलुप अलग होता ह होता है उसका इसका ओपी क्यों है तो इसका अजब कर अलग होटता है अलबर में वह होता याडवर देखतेंनकी मोमता वह मार电ा त्हुंआ झाहरे नसल ऐख हो जाती है एक तौब बीकानेर में और घंगद में एक गानेड गंगानेर में जो और 5 जाती है, बिल्कुल विजए सही हूं गंगानेड दॉप्सेश तो है औरativa का उप्स नंबर 3 हूं है, बिल्कुल सुमन्द राट पर देश अलवर बिल्कुल सही बेटा यह तो सही है जोती में पिसले कुछन की बात कर रहा था पिसले कुछन की बात कर रहा था हाँ आगे देखो 10 मिनट पाक्तान का मौंट गोमरी जिला किसे नसल का उच्पत्ति इस्तान है जो सपर के सुरुआत करते हैं मंजिल भी पा लेते हैं है बस एक बार चलने का होसला रखना जरूरी है क्योंकि अच्छे इंसानों का तो रास्ते भी इंतिजार करते हैं बिलकुल सही बार बेटा कोसिस करिए सपल तावस्य मिलेगी बिलकुल यहां तुम्हारे आंट आ रहा है उच्छे नमबर दो कुमल नहरा के सायर यह जो फकिरी मिजद रखते हैं वो टोकरों में ताज रखते हैं जिनको कल की फिकर नही वो मुठी में आज रखते हैं क्या बात है शावास हाँ देखो बिल्कुल सही answer तुमारा option number B बिल्कुल बिल्कुल शाबास right answer है अरे थार पारकर का होता है तुमारे पाकिस्तान का सिंध परदेश पाकिस्तान का सिंध परदेश जरसी, English Channel का जरसी दुप सुमूँ है England, मेवाती, राजस्तान का मेवात परदेश ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल B answer होगा, जिसका भी B है, right answer है आगे देखिए है Agriculture supervisor देपरवल एक्जामें पूछा होगा है अब इस question में तुम लोग फिर से गलत करोगे देख लेना, सबसे अधिक दूद देने वाली काई की नसल है सबसे अधिक दूद देने वाली टेज बोलू हाँ, देखो, सबसे अधिक दूद देने वाली गाई की नसल पूछी है तो बताओ कौन सी होगी, जर्सी होगी, साइवाल होगी, एच्चैप होगी है, थार पारकर होगी अधिक तुमारी यहापे में दूद वाली कुछिन तुमारी यहापे कम्प्लीट कर दूँगा रहे अपको कुछिन यहाँ से करत नहीं होगा सी पक्का, सलो सलो देखते है हाँ, देखो बिलकोल यहाँ तुमारी इस अकोर्डिंग टू कुछिन सा आंसर राइट हो क्या होगा एच्चैप, अरे देखो एक चीज़ सीदी सीदी में तुम्हें बता दू, अगर विदेशी नसलों में पूछे सरवादिक दूद तो क्या होगा, एच्चैप, चीक है देशी में पूछे तो क्या होगा, साहीवाल अब अगर तुम्हारे पूछे कि देशी में दूसरी सबसे बड़ी कौन सी है तो क्या होगा तुम्हारे थार पारकर, मतलब साहीवाल के बाद में सरबाद इक दू तुमरे जो होता न वो तुमरे किसका होता है थार पारकर का होता है बेटा रमे उन सट नहीं 72.5 रिकोर्ड किया गया इसका जर्सी का बिल्कुल बिल्कुल केमरा में सुईए 5000 से 6000 72.5 रिकोर्ड किया गया क्यूबा के अज़र हाँ ठीक है आगे देखिये अगला क्यूशन यह भी इंपोर्टेंट क्यूशन है बताना देखिये पूसा सांस्तान ने 1932 में विक्षित गाही की नसल है पूसा संस्तान ने तुम्हारे गाय की कौन सी नसल विक्सित कि हाँ हाँ वो 62.5 कुछ में 72.5 है कोई दिकत नहीं उसमें गटा लेगन 72.5 भी अलग भग तुम्हारे यहां पर तुम लोग आंसर कर रहे हो इसका बी सविता नहीं पता सुरंद्र का भी जोती वर्मा का भी जे सिक्षना का भी मम्ता नेरा का डी मुस्कान सर्मा का भी जी तू मेवाती रमेश का डी उजगा भी निर्मला का भी सुमंता कर नो आइडिया मम्ता का नहीं पता हूँ निर्मला भी चलो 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 कोई बात नहीं जोती साइवाल जेखते है जोती चलो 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 अब लिएत वरस में तुम्हारे जो 1932 में जो भ्रीड डेवलॉप किती ना वो लिए रिटि देवलक्ट दुमारे श्लार करते है प्रिटा यंड का GUY पर केंगों कुंदि आइवाल कोई बात में तु मुंदल्कुर अदू सब्सक्रस अध्मैं औरकुराट य एक टी आगे देखिए ये तुम्हारे पूचा हुआ है एग्रिकल्जर सुपर्वाइजर जोदपूर वाले केमपस के एक्जाम में कि गाई की भारतिय संकर नसल है गाई की भारतिय संकर नसल कौन सी है साहिवाल, करण स्विस है, ब्राउन स्विस है या सभी हाँ, बारतिय पूचिए, बारतिय संकर नसल पूचिए बारतिय में पूचिए और संकर पूचिए कौन सी है, साहिवाल है, करण स्विस है, ब्राउन स्विस है या सभी है तो यहां सुरेंदर आंसर कर रहा है, एक, जीतु एसरा कर रहा है, एक निर्मला यादव एक, अंकिता एक, अमन तवर, अमन तवर कर रहा है, बी, मम्ता नेरा कर रही है, ए, मोनिका एक कर रही है, संकिता एक कर रही है, विकास यादव भी एक कर रहा है, पूजा सेनी एक कर रही है, क्या पात है, तुम्हों बहुत हो चैर हो गे रहे, संजू लाक बिल्कुल ज्योति इसलिए बैट तो एसके न्जोमनेर में शाबाज सब का गड़त है सब का गड़त है कि ज्योति को छोड़ के अरे देवताओं साहिवाल कब से संकर नसर हो गई रहे हैं ने बताओ तो सी मुझे एक वार रहे हैं तो बताओ यह साहिवाल कब से संकर हो गई क्या संकर होता इसका वा खोबना कराब है क्या आएन डी आरे याद नहीं है आएन डी आरे ने गाय की तीन संकर नसले विशित किती है करन स्विसे करन फ्रीजे अरे नहीं होती है अरे संकर नहीं होती है अरे संकर नसले तुमारे गाय की तीन है करन स्विसे करन फ्रीजर फ्रीजे वेल तीन नसले है तुमारे करन स्विस आएगा यहां पर ओप्स नमर दो सुपर्वाइजर जोट प्रोड गेंपस में पूछा हूं किसे नहीं है देवता हूं क्या कर रहे हो बिल्कुल बिल्कुल जोटी करन स्विसे करन फ्रीजर फ्रीजर फ्रीज वेल तीन नो संकर नसले का मतब संकरण दीनों का और संकरण अभी आगे में क्यूसर में लेके आया है मुझा तुम अब बताओं आगे आगे देखो अगर देखो अब यह बता देना यह कुछन ना इसका आंसर देना तुम लोग देखते हूं करते हो राजस्तान बैस दो कुछन हो रहे हैं राजस्तान की देसी नसल है जेट दो जार आटो पुछा हुआ है राजस्तान की देसी नसल पुछी है अब देखो बैस मैं इस वह गलत करो कि उसको पका गलत करो कि शोर है मेरा इदेकलो सुरू करते हैं गलत करना गलत करना सुरू कर दिया है तुम्हें लैन लगा दीगलत करने की तो पूजव सेनी का चार बाकि सब कभी तक दो है मैं तुम पहले कहा था तुम लोग इसको गल्द करोगे पक्का करोगे 101 करोगे जब मैं गुरुजी आंसरी कुं देऊ अरे मुना आंसर नी देऊ तो कैसे काम से लेगा स्यवास स्यवास अंकिता पूजा कुमावत जए स्री किष्णा विक्कास ममता चोधरी का ओल सिव करन का ओल नरेंदर कुमार का डी जे स्री किष्णा का डी हाँ बस मेरा कहना क्या मतलब तुनोंने आंसर तुरंट चेंज कर लिया मैंने का गलब देर वे तो बस आंसर चेंज तुरंट है फटाक सी कांसर चेंज दता तुमारा ओप्सन नमबर दो होगा बिल्कुल सही है ओप्सन नमबर दो अब कुछ लोग ने तो बी देखे तुरंट चार कर दिया तुरंट चार होंदे इस्पोर्ट चार कर दिया अरे देवताओं देखो राजस्तान की देशी पूछी अब जिसका ओपी तो राजस्तान का हिला का है अरे थार पार्क दर क्या होता है पाकिस्तान का सिंद्ध प्रदेश कोक्रेज गुजरात का कच्छ का रण बच्ची के तुमारी राठी राठी रास्तान का राज चेत्र अलवरवाला बिल्कुल बिल्कुल जयती मोटिवेसन एफेक्ट बिल्कुल बटा फरक पड़ता काफी सीजगा बिल्कुल राठी का राठी रिया रास्तान का अलवरवाला सिनला कि इसे तुम्हों करन के आते हो आगे दिखो और है कि लोला मुलतानी नाम से कौन सी एक पर मतान धु20 ऊ BROWN कौन सानुष मेiantगा इसको मेरे सब सही और और यह गणुकर आघ滑 बस बस आ रहा है आ रहा है थोड़ शीख धेर और दो चार पांच बिल्कुल बिल्कुल सही है option number है हाँ option number 1 सही है साइवाल पाकिस्टा मोंट कोमरी लोला मुलतानी फूसा सी डवला पे सरवादिक लेक्टोज सरवादिक दूद हाँ बिल्कुल सही वाली है आगे देखिए आज का लाश्ट क्रिशन है जो तुम्हाई पूछा हुआ है एक्रिकाजर सुप्रवाइजर देपरोड एक्जाम में कौन सी दूधर नसल की गाई नहीं है बताओ यह भी तुम लोग गलत करोगे पक्का डेफिनेट मज़ा आ गया सर सारे कृष्ण से बता रहुना सुप्रवाइजर हो जाए जेट हो इसर बहार से नहीं छोड़ूँगा मैंने कहता है इसको जो गलत करोगे है कौन सी दूधर नसल गाई की नहीं है चलो ठीक है सब ने इसको गड़त नहीं किया शाबास अच्सी बात है बिल्कुल अरे देखो थार पारकर गीर और साइवाल तीनों तुमारे गाई की नसले तुमारे तुमारे दूद बढ़ी है साइवाल का कितना होता तुमारे 2700 से 33 2300 गिर का 2825 या 2225 थार पारकर का 2000 से 2500 ठीक है बिल्कुल बिल्कुल सही है बटो सही है शाबास ओप्सन नमबर एक ना गोरी ठीक है बिल्कुल आज अपन क्लास से इतनी ले पाएंगे कुछ इस प्रकार से है दिखेगा पूचा जा रहा है कि सलेमाबाद में निमबार का चारिपीड की स्थापना किस ने की थी ये आपको बताना है तो बताइए सलेमाबाद की जो स्थापना करी थी वो करी थी दोस्तों पश्शू राम देयोजी ने सलेमाबाद का पर पढ़ता है देखो सलेमाबाद जो है आपके अजमेर में पढ़ता है निमबार का चारिपीड की आपके इस्थापना की गई थी निमलिकित में ऐसे किस इस्थल से जाख बाबा की प्रतिमा जो है आमें प्राप्त होई है जाख बाबा की प्रतिमा कहां से प्राप तो ये एक एतियासी के स्थल कह लीजिएगा दोस्तों तो राई टांसर आपका हो जाएगा नोहो अब देखो नोहो की बात करें तो नोहो जो है भरतपूर साइड में पढ़ता है अब आपसे मैं बात करूं कि एक नोहो है तो दूसरा नोहर है ठीक है नोहर कहां पर पढ़ता है बोले सरी है हनुमान गड़ में पढ़ता है चलो नोहर हनुमान गड़ में पढ़ता है ठीक है और अगला सवाल है अकबर द्वारा मान सिंग को निम्न लिकित मैंसे कौन से मुगल प्रांतों का सुबधार यानि राजिपाल निवत किया गया था तो क्या होगा राइट आंसर बताईएगा काबूल बंगाल बिहार या गुजरात इन चारों में से कहां पे किया गया था तो आपका लगबग सभी का राइट आंसर आएगा सर एक दो और तीन पे किया काबूल में किया बिहार में इनको किया था सुबधार और बंगाल में भी सुबधार बनाया ठीक है तो कई बार क्रम भी पूच लेते हैं तो कई बार इस परकार के स्थान भी पूच लेते हैं अगला सवाल है वागड के परमार राजवन्ष की राजदानी कहां पर थी वागड में जो परमार राजवन्ष ता इसकी राजदानी अर्थूना थी क्या बिलकुल सर अर्थुना थी और यह शैत्र जो है आज के समय में बास्वाडा में पड़ता है यह आप सभी को विदीत होना चीए भहुत महत्पून सवाल है अगिला सवाल है, गोशोंडी अभिलेक भाशा में लिखे गए थे गोशोंडी जो अभिलेक है अब देखिए कल भी यही प्रस्ण हमले पढ़ा था कि काली बाई किस जो है राजिय से संबंदी थे तो यह डूमरपुर से संबंदी थे अगर इस प्रकार का प्रस्ण पूछ लिया जाए कि रास्तापाल कांड से संबंदी थे रास्तापाल रास्तापाल कांड से संबंदी थ लागए वाहाँ पे काली बड़ाइ ने अपने अध्यापकों को बच्छाने के उद्दैशंय से जो यह आंग्रेजों की जो पीछ की गाड़ी थी उनके पीछे भागे थे क्योंकि ये पुलीस जो थी वो गाड़ी के पीछे इनके शिक्षर को बांद कर गसीड रहे थे जान से मार रहे थे तब इन्होंने हिम्मत दिखाई और ये पीछे भागी तब इनको गोलिया मार दी गई थी के द्वारा पुलीस ऑफिसरों के द्वारा जो उस गाड़ी में थे तो ये एक शहीद मानी जाती है भील वाली का ठीक है और रास्ताफाल कान था ये उनिस उच्यालिस की बात है बात करें शुगात जो है अठारा मार्च की बात करते हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगला सवाल जो है पूछा जा रहा है कि निमूचना कांड के समय अलवर का शासक कौन था क्योंकि आप सभी को भी दीते हैं निमूचना कांपर था अलवर में था और अलवर के उस सम सवाल किया जा रहा है अब देखो बताव राइट आंसर क्या होगा बहुत असान सा सवाल है मारा जजाई सिंग्वाकिश आ सकते अगला सवाल राजस्तान की कौन सी देशी दियासत ने ब्रिटी सरकार के साथ सबसे अंत में प्रतेरपन संदी की थी तो वो प्रतेरपन जो स साय शामा राजस्तान के सवतंत्रता से ना नी थे ये कहां से थे दोस्तों आपका और्यक्ट आंशर होगा एक बहतर सवाल था आपका करेक्ट ने इस तल आ चल गड़ कांपर अवस्ती थे इसको आप परेटल इस तल के लूप में भी जान सकते हैं मंदीर भी यहां पर किसका मंदीर है अचलगड महादेव का मंदीर है जहां पर महादेव के अंगूठे की पूजा की जाती यहां पर बड़ा प्राचीन है परमार काली यहां पर किल्ला बना हुआ है उस पर पुनर निर्माण भी करवाए था वो किसने कर थे वैसे यहाँ पर अगला सवाल है उस हमुचे को चुनना है जिसके सभी शेरों में सभाई जे सिंग सेकेंड के द्वारा निर्मित वैद शाला हैं देखो साब मैंने कई बार इस क्लास के मादम से आपको बताया कि इनका देखो जेपुर में है सब को बता है जेपुर में है उज्जेन में है क्या हां जी उज्जेन में है तो उज्जेन में है तो फिर उज्जेन कहां कहां प्यार देखते हैं उज्जेन आपर भी आ रहा है उज्जेन आपर भी आ रहा है उज्जेन आपर भी आ रहा है इसका मतलब यह नहीं हो सकता चलो तीन में कन्फ्यूजन है अ बनारस यहां पर भी नहीं आ रहा है आपका option correct जाएगा option C के साथ में बड़ा अच्छा सवाल था यह लेकिन थोड़ा साधिको फेसेंस और बड़ी साधानी पूरो करने होते हैं इस प्रकार के प्रशना एगला सवाल है नात संपर्दाय की गद्धी कहां पर अवस्ती थे जोद पूर में भाया यहां पर प्रसीद बना हुए है तो इनी संपर्दाय का वो मंदिर है वंश वासकर के रच्चिता कौन है देखें दूस्तों वंश वासकर के रच्चिता जो है यह आपके सूरिमल में श्रण जी है आप सेंबी को लोग करेंगे इन्हों रिवीत वीर सथसाई भी लिकाता है इन्होंने वीर सथसाई भी लिकाता है इन्होंने राम रंजाट लिकात तो पैन जो है काम नहीं कर रही है तो आप ध्यान रखेंगे जो मैं बोल रहा हूँ उस पे थोड़ा सा ध्यान रखेंगे ठीक है अगला सवाल है निम्मेंसे कौन सा व्रक्ष बीडी बनाने में काम आता है तो right answer आपका हो जाएगा तेन दू अगला सवाल है रे कलर और उसर किस मृदा की अन्य नामे देखिए गर आपको उसर पता नहीं है या पिर रे पता नहीं है कलर होगा कलर नहीं तो उसर पता होगा कुछ जो पता होगा तो ये काली मृदा जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा आपसे सवाल करूं कि मद्यम काली मिटी कहाँ पर पाई जाती है तो आड़ोती शेत्र में पाई जाती है तो वहाँ पर उस मिटी को वर्टी सोल्स के नाम से जाना जाता है वर्टी सोल्स कहा जाता है किसको मद्यम काली मिटी को वर्टी सोल्स ठीक है अगला सवाल है कि राजस्तान में मावट किसका इस्तानी नाम है तो राजस्तान में मावट शीत काली नवर्षा जब होती है उसको मावट कहा जाता है और ये कब प्रस्थान करती है आगमन करती है तो दिसंबर जनुरी कर लीजेगा दिसंबर और जनुरी में ये आती है अभी जो शीत ले रहे हैं वो भी कहीं न कहीं मावट का भी प्रकोब है अगला सवाल है राजस्तान में मुख्यमंत्री सडक योजना किस वर्ष में प्रारम के गई थी या लागू के गई थी तुजाह प्राइव सी बात है राइट आंसर आपका हो जाएगा दो जार पांच जमुआ रामगड अभ्यारन राजस्तान के किस जिल्ले में इस्तित है तो हम आगे बढ़ते हैं अगले सवाल को देखते हैं अगला सवाल है राजस्तान के प्रत्म जैविक उद्यान का आपको नाम ब बात करें नारगड़े सजनगड़े और माच्या सफारी पार्क है और अपना अभेड़ा महले अभेड़ा जो पार्क है अभेड़ा पार्क जो कोटा में है ना माच्या सफारी पार्क जोद्पूर में है नारगड़े पूर में है सजनगड़ आपके कांपर है उद्यपूर में तो यहां पे आपका राइट आंसर 2016 में जो की ये पहला जैवी कुद्यान बना था नाहरगड अगला सवाल है नेमनलिकित में ऐसे कौन सा एक यूगमसू में लिता नहीं है देखे साब तामबा खेदड़ी में निकलता है खेदड़ी आपके जो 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 मैंने आपको बता दिया अब जो की ये खेदड़ी अलग चला गया है सभी को भी दित है ना कहां चला गया है अहां पहला प्रसना आपके लिए खेदड़ी अब किस जिल्ले में है ये आपको बताना है किस जिल्ले में है पहला सवाल तो यही है बस खेटड़ी किस जिल्ले में है बस असान सा सवाल है तीन सवाल पूछूंगा मोरीला बनोला लो ऐस्क सही है टंगस्टन पलाना सही है क्या टंगस्टन पलाना है बताऊ एक बार नहीं सर पलाना टंगस्टन गलत है पलाना तो कोले के लिए प्रसीदें सीसा और जस्ता जावर सही है चले अगला सवाल है राजस्तान में 20 पशुगणा 2017 के अनुसार निम्न मैंसे कौन सा संख्या मैसर वाधिक है इन मैंसे सबसे अधिक कौन है तो बकरियां सबसे अधिक है जिसे गरीब की गाय का जाता है जिसे गाय का जाता है चलता फिरता फ्रीज का जाता है तो बकरियां यह उतन योरो देड़ा है कि अच गया और यह गत्थो दैटो है को इंट पूछ दूद्री जरूद पढ़िजा में तो इन वास्ति पूछ तो बताई नी किने आगर गोंणग यह है तो कि यह नगराद यह तो कुट को गड्रीओ है तो कुई वता ही जो एक वार कमेंट करना चलो अगला सवाल है राजियंदर शिंग किस संस्तापक है 74 का राइट आंसर क्या होगा वही आतरून भारत संग option B आपका right answer हो जाएगा अगला सवाल है राजस्तान राजी का अक्षान शे विस्तार क्या है अब देखिए राजस्तान में जिल्ले जिल्लों की बात करें चेंज हुए है लेकिन अक्षान शे विस्तार तो वही है ना देशांत्री तीस बारा उत्तर को लॉक करेंगे अपन आपसन सी को लॉक करेंगे अगला सवाल है निम्न मैंसे कौन सी फसल राजस्तान के आद्र दक्षनी मैदानी क्रश्री जलवाई फंड के लिए उप्युक्त नहीं है तो यहाँ पे आपका राइटा आंसर होगा देखो गेंगे चावले दालें दिये लेकिन जीरा नहीं है अपसन सी आपका डी आपका लॉक होगा निम्न मैंसे कौन सा मरुस्तली करण का कारण नहीं है कौन सा जो है मरुस्तली करण का कारण नहीं है देखो अतिचारण मरुस्तली करण का कारण है निर्वनी करण, नगरी करण, अतिवरस्टी तो बताइए, क्या होगा option A तो बिल्कुल भी नहीं होगा हाँ ठीक है, तो option B option B भी नहीं होगा, option C भी नहीं होगा ये जो है, कारण नहीं है, अतिवरस्टी ये कोई इसका कारण नहीं है मरुस्चली करन का बाकी अतिचारन है ठीक है नगरी चारन है और निर्वनी करन भी है अगला स्वाल है निमलिकित में से कौन सा लिप्ट नेर जो है इंद्रा गांधी नेर पर बढ़ाई गई पहली लिप्ट नेर थी इन में से अगला स्वाल है निमलिकित में से कौन से युगमत जिले में एक वी नदी प्रवाईत नहीं होती बीका नेयर चुरू को कर लिजिएगा बहिया और आप अब फलोडी को भी कर सकते हैं भारत के कुल शेत्रफल का राजस्तान द्वारा आचादित प्रतिशचत है तो बताईएगा राइट आंसर जो है दस पर्ट चार एक है देखो भारत के कुल प्रतिशत का भारत में जो है मालो 100 प्रतिशत है इन में से 10 परसंट जो है ना 10.41 परसंट वो अकिला राजस्तान शैत्रपल कवर करता है तो देख लो अपना राजस्तान इतना बड़ा है भीया अगला सवाल है नेमन मैसे सुमेलित आपको करना है और ख्यालों के बारे में देखना है आपे है ना ख्यालों में डूब नी जाना है ख्यालों का आंसर देना है ख्याल देखे कुछामनी ख्याल की बात करे कई बार हमने पड़ा कुछामनी ख्याल यानि लच्ची राम है, ठीक है, और दूसरा शेकवटी का सर हमें पता नहीं है, चलो कोई बात नहीं पता है तो, आगे बढ़ते हैं, सर जो रम्मत है ना, रम्मत में दो होगा, चलो ये कट जाता है, ये भी कट जाता है, अब रम्मत यहां पे दो में आरा है, सर तमाशा कि चलो तीन कर लेते हैं, तीन या प्यारे हैं, आफसन तीन को लॉक कर देंगे, बिल्कुल अच्छा सवाल है, और दुल्या, राना की बात करें, शेकावटी, तो आफसन तीन या सी को लॉक कर आए आपने, बहुत अच्छा सवाल था, मुसी मारानी की चत्री काम पर आवस्त सथे थे यह चल Click कि लास में बलकि पर सों की क्लास में आमने पड़ था कितने कंबंहओं की चत्री है तो सवाल कि खेट Wooouch किस जिल्ले में है अब देखो सवाल को याद नी रहे तो पर अलग बात धै पहला सवाल के जीम्य ay ठीक है और दूसरा सवाल है कि कितने खंबों की चत्री है कौन सी मुसी मारानी की यहां पे लिकूंगा नहीं मुसी मारानी की चत्री जो है कितने खंबों की है यह सवाल आपका दूसरा ठीक है साहब हो कहां पे इस्तित है अलवर में नहीं मैंसे कौन सा राजे में एक भेड़ की परजाती नहीं है नहीं मैंसे कौन राजे के एक भेड़ की परजाती नहीं है तो देखो मगरा भेड़ की परजाती है पुंगल भी है मारवाड़ी है या नहीं और मालवी है या नहीं तो राइट आंसर बते ही बोले सब मालवी नहीं है मालवी गाय की नसले है उस्ताकला संबंदित है उस्ताकला सजावटी लाक शिल्प चर्म शिल्प लकड़ी पर नकासी नहीं गलत है मारबल पर नकासी गलत है सजावटी लाक शिल्प गलत है चर्म शिल्प है यह उटों की खाल पर जो है उटों की खाल पर यह की जात है इसको तो ये भी आप याद रखेंगे अभी भी पांच को मिला है कर्शिदाकारी को भी मिला है जो भी कानेर का है ठीक है इससे पहले राजस्तान के गुल मिला कि पच्चास पच्पन के आसपास में मिला है जी आई तेग तो जरूर देखना आप करेंट को 2011 की जनकरना के अनुसा राजस्तान में ग्रामीन और शेहरी साक्षरता दर क्या थी तो बताएए साहब क्या होगा राइट आंसर ग्रामीन और शेहरी में है ना तो ये क्या करें हम बताओ जल्ली से बता दीजेगा इनमेंसे सही answer कौन सा है आपका सही answer से 64 है गुनासी 7 है यानि 64 ग्रामीन है और 79.7 जो है यह आपका शेहर ही है बिल्कुल correct answer है आपका सही खत्रों पर चैन करना यह सवाल है मैंने कहा था आपको लास्ट में इस प्रकार के प्रस्ण आपको देखने को मिलेंगे अर्दर उष्ण सदाबार वन आबू परवश शेत्र में मिलते हैं शुष्क सागवान के वन राज़स्तान के दक्षनी भागों में कंद्री थे तो बताईए तो बताईए राइट आंसर तो है क्या होगा मिश्रित पतजड़ वाले वन उत्री राज़स्तान मिलते हैं खेजवी व्रक्षुष्क वन अप्रिश हिस्ता है देखो मिश्रित पतजड़ वाले वन उत्री राज़स्तान मिलते हैं गलत बात है साथ, पहले तो ये कर लेते हैं अपन ठीक है, ओके, तो अपन लॉग करेंगे आपसन एक, दो और चार को आपसन बी को उर्द, अर्द, उश्न, सदाबार, वन, आबुपरवत में पाई जाते है शुष का शागवान के वन, डाईसान के दक्षिन भाग में उखेजर वर्ख शुष का वनों के विश्च इस ताइसा है तो अपसन बी आपका करेक्ट आंसर होगा अगला सवाल, सोनाडी और नाली नसले है सोनाडी और नाली नसले है दोस्तों किस की नसले है ये? आप कहेंगे सर ये नसले जो है ये भेर की नसले है सोनाडी और नाली है ना सोनाडी कहो या सोनाडी कह लो चोकला, नाली, मगरा है ना और पुंगल इस परकार की नेमनमको सुमेलित करना है साही कुटों का चुनाव करना है देखो देखो बहुत अच्छा सवाल है यह ना बताओ देखो कौन साही है और कौन गलत है तालचापर अब्यारण किसके लिए पॉपूलर है बोले सर कृष्णमरग के लिए तीन करेंगे सबसे पहले हम यहाँ पे उसके बाद राश्टे चंबल घरियाल ज़ेजब यह यह किसके लिए पॉपूलर है पॉले सर राश्टे चंबल अब्यारण यह तो वया मगरमच के लिए पॉपूलर है अच्ех मगरमच तो चलो एक कर लेते हैं उसके बाद शरीस का वनिजियो अबेरन किसके लिए पॉपूलर है वहिया ये बागों के लिए है चलो बाग कर लेते हैं के उलदे उराश्युद्यान की बात करें ये साइबेरियन के लिए है तो 3-1-4-2 3-1-4-2 आपसन A ही आपका करेक्ट आंसर होगा बहुत अच्छा सवाल था ये बहुत अच्छा सवाल था अगला सवाल देखिए नेमन मैसे सुमिलित करना है यहापर भी सुमिलित करो देखो कौन करेंगे सुमिलित दो सवाल पूछ चुका हूँ आपको और तीसरा अभी पूछने वाला हूँ निम्ग आइसे सुमिलित करना है 89 का right answer बताईए जल्दी से तामबा जो है दोस्तों देखिए तामबा जो है ना ये गरासिया से रती मागूरी में देखने को मिलेगा आपको तामबा ठीक है ठीक है ओके Low S की बात करें मोरीजा निक्षिप जो आपका right answer होगा कैसे देखे देखे इसमें थोड़ा type ही गलत हुआ है तो इस पुरस्णू को हम लोग जो है remove करेंगे यांसे क्योंकि ये typing गलत हो रखी है इसकी type में से अगला सवाल है एक सवाल और extra पढ़ लेंगे अगला सवाल देखिए राजस्तान एस्टेट chemical works की तीन इकाया कहां वज़ देखे chemical works की तीन इकाया जो है ना असांबर लेक फलोदीर लून कंसर इडिडवाना कहां पर वज़ देखे थे बोलेसर इडिडवाना में है 2011 में राजस्तान के कौन से जिलोंगे 50% से अधिक नगरी जन संक्या थी ये आपको बताना है तो बताईए दोस्तों क्या होगा राइत आंसर बोले सरकोटा और जेपुर में ठीक है अब आपको बताना है तीसरा सवाल का आंसर राजस्तान में जो जन संक्या घनत्व है वो कितना है जन संक्या गनत्व राजस्तान का 2011 के अनुसार 2011 के अनुसार राजस्तान में जन संक्या गनत्व पहला सवाल खेतरी काँ पर इस्तित है ठीक है बिल्कुल सर दूसरा सवाल कि जो मुसी मारानी की चत्री है वो कितने खंबों की है मुझी माराओं ने चत्री कितने खंबों किये और तीसरे सवाल ये जन सिंग्य करना तो किये अगला प्रस्ट की किस नसल को पंच किलानी के नाम से जानते हैं अब डेको यहाँ पर बड़ा इंटरेस्टिंग दूसरें इंचानल के सब पतना हैं कि बेंस की इस नसल को पंच कलानी क्याते हैं तो देखिए मैसाना, निली रावी, मुर्रा यहाँ जापराबादी निसल है बताव रोस्तों राजेस्तन में पाई जाने वाली सबस्ते निसल कोन सी होती है नागोरी रवी अर्याण इस निभी अंदार निसल करती है यह चीजी बारवाई होती है यह चाप को दाना है तो जो भी विदार्थी option A को राइट करा है दोस्तों, option A आपका सही है, अगला प्रशन लेकिए, निमन में से कौन सा एक प्रकार के प्रमाणु से बना सुध प्रयाद प्रदार थे, अब लिएको science का important question है ठीक है, साइंस का examen सीधा आना वाला स्वाल है, क्या पुछा दोस् तो देखिए, मिसरन, योगीक, तत्वा इंग में से कोई नहीं, तो बिल्कुल आपर तत्व सीधी बाद दिगा न, तत्वा आएगा, जो भी प्यारे साथी option C को राइट कर रहा है सांधार दोस्तों, आगले बड़ों में, अगला प्रशन लेकिए, मानला स्रेट की सबसे एडि कौन से होती है, वह आप से पूचाएं, वोमर, मेलियस, इंकस, या रोस्तों, इश्टे पीज, तो देखो दोस्तों मानला स्रेट की सबसे बड़ी एडि यहां पूछते लेते हैं, और स्रुछी छोटी इडि कौन से होती है, तो कौन से दोस्तों, इश्टे पीज, वह भी वीधारती है, ओपसन अमर्ट क्या करा है दोस्तों, ओपसन डी को राइट करा है सांधार, अगला पॉच्छन देखो भाई क्या पूच रकाएं, डी कर दोस्तों, बजटी नहीं का पूछन, सरेटी किस बाग मां दान करते हैं, तो देखो दोस्तों बजटी दोस्तों, क्लास की बीड़ी बाइब को मिल जाएं, तो गवरी बाई क्यों, तो जो घृटी मेरा की बाद करो ना, तो और उसे किसे कहते हैं, गवरी बाई बाई को और राइट करें सांदार दोस्तों अगला परशन आपके सामने पेस से देखी क्या बुच्छ रहाएं नर्ते का रूप जो केवल पुरुष दोर रखे जाता बताओ वही इनमें से कौन से नर्ते केवल पुरुष करते हैं तो पुरुष का नर्ते कों सा होता है गिजड ठीक गिजड नर्ते में रूप जो क्या है माईला यह भाग नहीं लेती है यह रूप पुरूष पड़दा नर्ते होता है ठीक है न सी ओपसन आपका राइट है जो भी पहरे साती ओपसन सी को राइट कर रहा है सांदार दोस्तों अगला परशन देखिए गाय का ओसत ग्रभ गा लेखिए 2061 का 221 का 301 दिन का रूष्ट वेखिए गाय का ओसत ग्रभ गाल कितना होता है डूस्तों आपका 211 दिन का ठीक न तो बड़ा चेक उस्तने ठीक न बकरे के मास्क के तैए वीफ चेवन पौर्क या मतन बताव भई खलाश को जान से पूरा देखिए तब ही आपका बेड़ आपार होगा किका नई इससे काम नहीं चल लोगते हैं जहां जाता है लिए अगला के ज्टाव गाई तार पाई जाती है तो ने ना वाट चाहिए तो मुझे राजस्तान की कोई से पर पाई जाती है वे रिपर कमेट आपर पर पच्ची मीशेतर में जो भी प्यार साथी ओप्सन एक और आइट करें न आपका राइट है यापर अगला परसन देखिए नेमन में से कौन सा विशान दोग नहीं है दोगा यहां पर क्या पुचा नूस्तों इन चाहरों में से नहीं का पुचा ठीका न जल्द बाज मत कीजिएगा तो देखिए दूस्तों चैसक अतिसार राणी खेट निमोनिया बताओ इन में से कौन से ग्रूप क्या है विशान दोग जनित नहीं है तो कौन सा दोग दोग होता न यह विशान दोग होते हैं विशानों से जनित होते दोगे जोस्तों भी उपसं आपका राइट हैं अगला पसन देखिए के बुच्छ राए डिखिए नसल को न से बताओ भई दोस्तों के जो सबसे अच्छी ठीक न नसल कोन से होती कमेट किजिए नसल कोन से पूचा एटिक तो देखिए अलवरी गुर्रा जैसल मेरी आक वो आप से पूचाएं तो कौन से दोस्तों जैसल मेरी जी हां दोस्तों जैसल मेरी डोस्तों क्या होती है को और इंट कि सबसे अची नसल होती है CEO option आपका राइट है आगे बड़न दोस्तों अगला पूशन लेखी क्या बुच पाई जो भी विद्धाती ओप्सन डी को राइट करा है सांदार दोस्तों अगला परशन आपके समना आचका ड़ी की रुसन क्या पुचका है राजस्तन में साइबर शिरुक्षा के लिए राजी इस्तरी लेब कांपर इसाबच की जाएगी बियर इंपॉर्टनिट दोस्तों राजस्तना दोस्तों साइबर शिरुक्षा के लिए राजी इस्तरी है ठीक न लेब कांपर इस्तरबच की जाएगी व आपसे पूच आए कोटा में, अजिमेर में, जोज़भू में जयपूर में तो ये लेब दोस्तों का पर इस्थपत की जाएगी, जैपूर में काँ पर? जैपूर में, जो भी वेरे साथ है आप सब साथ में कमेंट करते हैं लेक्ष्ट में पूचेंगा हूँ आप से साही कितनी होते है आपके ठीक न? तबी तो आपको मालूम पढ़ेगा न? कि आपकी प्रश्ट को क्या करें रूस्तों लाइक और शेयर कर दीजिए और दोस्तों चेक किई आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी सब्सक्राइब कर लिए यहां पर आपको दुस्तों संपूल कोर्स मिल जाए घटीक है अब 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 कमेट कीजिए वही अगर उसके द जाती है nitrogen hydrogen hydrogen oxygen यार उसको क्वास होती है तो देकि अगला पर सेखिए और एक जामने सीदे आने वला स्वाल है ठीक है ना तो ग्लास को बिल्कुल मिस्टने कीजिए। और दो गंपोडन्स कॉनों की अरदगूं के मतिये होता है उसह कमेट करेंगे जो अपूरन्स कॉरुंप गूर्ण करेंगे टो कि अरथ कोण के मतिये कौन बनता ही आशे पूचाए योइन कौन अद्री कॉन समपन लाइट यांपर क्लाता है यह वह संदार में इसन को राइट आपका ओंट कर लाता है डी ओप्सन आपका राइट है जो भी बेरे साथी ओप्सन डी को राइट कर रहा है सांदार दोस्तों क्लास की पीडीप के लिए आपस भी क्या करें है तेलेग्राम चले को जोई करें ठीक है नीचे आपको लिंक मिल जाएगी अगला परशन देखिए नवजात बच्च्री बच्णियों को सोबर्तम पहलाना चाहिए जो भी बेरे साथी ओप्सन एयर राइट करा आए सांदार दोस्तों अगला परशन रिकी क्या बोच रगाए निमन में से कौन से ररते है जाज जन्मक वाद्दितर के साथ बज़ता है बताओ बए दोस्तों इंपोर्टेन क्से इनमें से कौन से रोस नर्थ जो जाज वाद्दर के साथ में किया जाता है बटापट कमेट कीजिए कची गोडी बम नर्थ तेरे तालिया गवरी एह से क्वोचन एग्वाएंगे जहां रोस्तों ते यहां रोस्तों तो आपा जो कची गोड़ नर्थर में बता हो वई वाइए अवंगाट जो दोस्तों लेपर बिज्वीच है तु आपके लिए क्लास होँ ना वाज उती है कर दो वज कोई पर दो बज़ी Naw wheat तिन्य किन केवाने हूं उतना कि अगला प्रस्चर ने का लिए कि दियोग उतना का पस्का पषण है तो किस परद्ण परद्ण पुचा हैं, तो लिए कि रुमिनेत हैं, डुन रूमिनेत हैं, तो दूद की संवेलेश सुकरोज बताओ, वही। दूदमो समेलेश M2 क्या बोलती हैं, घल्लिकोज, फासपेरश, लेक्तोस या सुकरोज बताऊ जूद की मिटस कहलाती है तो उसमें क्या बोलेंगे लेक्टोस ठीके ना दूद की मिटस क्या कलाती है लेक्टोज कहलाती है ची और पका राइड़ आगे बढ़ाते अगला परस Przyβूंप बताई देलाओव эфф-seal आपका राईट है दोस्तों अगला पर सेरनी के खरगोस क्या बखरी के तो उंटनी का दूद में दूद में दूद में क्या होता है वीटामीन कि मात रादी को थी यह यह विटामीन सी यह विटामीन सी का बॉला मैंने यह वर एप्सन आपका राइट इट ठीक है यह option को मैं lock कर दूँगा एक बार सुभी साथी class को क्या है रहा है रोस्तों class को लाइक और share कर दीजिए सब्सक्राइब वर देंगर comment करेंगे कि किस दुर को दूसर राजस्तान का वेलोर कहते हैं राजस्तान का वेलोर किस दुर को कहते हैं इन में से भूच्छा दोस्तों, कि किस सेर कोई जो, बावडियों का सेर आता है, बुंदी, बार्ड में, कौटा या टॉंक, एक आपका नवा बोकि नगरी है, और एक दोस्तों, बावडियों का सेर, यहीज़ मत बूलना आप ठेके, नवाबों के नगरी कौन सी है पता होगा आपको टॉंक ठीक है नवाबों के नगरी ठीक है नवाबों के नगरी कौन सी दोस्तों आपकी वो दोस्तों आपको जाएगी टॉंक और आपर पूचा रहा है तो बावडियों का सेर आपका बुंदी ये कौन सा बावडियों का सेर वह आपसे पूछाएं अगर जब दोस्तों एक देम पुछें बारा कोटरी के बारे में तो आमेर ठीक है आमेर दो सुझाता बारा कोटरी के नाम से परशित्ता एंप सना आपका राइट हैं अगला परशन देखिए उस्तों क्या पूच रखाएं देखिए मुर्गियों की व और सुझ इसना अगला काली स्प्सक्राइब बताओ, पस्वों के दूस्टों जो मालिस होती न, वो किस तेल के दो रखी जाती वो आपसे पूचाएं, सर्षों के तेल से, अरंडी, मुंफलिया, अलसी बताओ, पस्वों के दूस्टों मालिस है न, वो दूस्टों किस जो तेल से की जाती है, तो वो किस दूस्टों, इम तार पीन से, तो सार्षit रÕभे हैं, उपsome A को में राइट कर दोंगा, अगला पर्षिन देखती, क्या पूचर पूचर का हैं, निवन में से कौन, ठीक है, पंच पिरों में सामिल नहीं है, जो लोक देवता का इम प्लाइट इम प्लेतिक्पंस पिरों में सामिल नहीं तो तेजा जी, तेजा जी, गोगा जी, आड़गु जी बताओ, इनमें इसे पंच पीरों में कौन सामिल नहीं थे, तो तेजा जी आपको पताओ, यह दो फिरों में सामिल नहीं है, ओप्शन हमरों भी को राइट कर दो, जीका, यह दो फ्रॉप्ष्ट पे लिए अग्ला कि नुष्ट कुंट каких- Kirby कर अधाया था भी न क्शुक ह्यां अब को वह क्र में गे जोड़ाइसस्येश्ट कर शूर्म सव कर शूरे करे直 शूर्ब्ड कर शूर्ड हैं था türड स्थार्फिंभ और sounds सिरोई बारबरी मारवाडियाँ जमनाबुरी बड़ा इ्मपोर्टे दूसर ने तो लिए जमनापुर युदिन वो रूसने क्या होती है और यह सब से रिख दूद देती है ठीक न डी ओप्सन आपका राइट है जो भी पहर विदार जी ओप्सन डी को राइट करें सांधार अगला परस्ट लेकिए चारे में फाइबर की मादरा बाई जाती बता ठीक ठीक है यह जागान रखने के बड़ा इंपोर्टेंग दूसर ने आगे बढ़ू में यहां बड़ी ओप्सन आपका राइट है जालिक सा खुसन लेए कि आप उच चुका है देखिए बेड को करमी के प्रकॉप से बचाने के लिए किसका उप्यों करते हैं निमन में से सब्सक्राइब करते हैं जो भी विजाएर के उप्सन बीराइट करा सांधार दोस्तों अगला देखे विटामिन से की कमिशे का मेंज जाओ नेवारार रोग होता है रातोधी बेरी-बेरी इशकारवी या रिकेट डिस मताओ विटामिन से कहित रोग हुता है इशकार वी कह पूचर का हैं मानाओं में उस्ताजन तंतर सामिल नहीं बताओ वई दोस्तों पूचा है कि मानाओं के उस्ताजन तंतर में इनमें से कौन सामिल नहीं है तो कौन दोस्तों नेत्र युकम नहीं आता है ठीका न यहाँ उस्ताजन तंतर की बात कर रहा हूं में तुभी यह अप सबस्क्राइब कर लो और अगला परस्टों नेखिए समकॉन त्रेबोज में सबसे लमी बुज़ा कहलाती कि बताओ वई वह सबसे लमी बुज़ा क्या कहलाती है अगला परस्टों देखे रूसने क्या बुच्रकाई अहार नाल का सबसे लंबा हिस्सा कौन सा बतो अहार नाल का सबसे लंबा हिस्सा कौन सा होता है तो कौन सा होता है तो कौन सा होता है तो नाम इसका छोटी आते पर उसने क्या होती है अहार नाल का सबसे लंबा हिस्सा होता है जो भी साथिय परशन आपका कमेट कीजिए गोगा जी ने पाबु जी ने राम देव जी ने किसने रोस्तों राम देव जी ने मेरा बाई का का परशन आपका कमेट कीजिए ओधिपुर में, सलंबर में, खुर्की में, पनाओका स्ची ने रोस्तों। पर दन्मी जी कुड की में कहा पर दोस्तों मीरा भई का जरम आपका हुआ था कुड की में सी ऑप्सन आपका राइट है जो भी वहरे साथ यह उप्सन सी को राइट करें सांधार अगला परस्टन देखिये वहरे इंपोर्टर इंपोरी कुणा ढला आपका राइट है 38 से गोस्वान डेहिए कि, आपके सामने पेश पीखर, बेल्कुल तो उसaras से क्या बोलते हैं? मजजजजजजजज, अगला परसिन डेहिए कि क्या पोच्रका डूस्तों ट्रेंस कमिस्टन बताओ बई, ट्रेंस कमिस्टन का समन का से कमेट कीजिए, ट्रेंस कमिस्टन का समन का सकता आपका, निमुचन आपका, बेंगू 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 आपका, बेंग सब्सक्राइब के लिए निम्न लिकित मैं से कौन सा उठ जाका स्थरूथ है सब्सक्राइब के लिए कौन उर्जा का स्थरूथ है आपको पता है कोई भी चीज के लिए उर्जा लगते हैं तो इसलिए सुक्राइब को चलने के लिए या उनको घरवास गिरिवा या सर्वेक्स तक मौसने के लिए उनके लिए किस की अवशकता है तो आपके तो है उर्जा की अवशकता है तो यही ब्मुच रहा है कि सुक्राइब के लिए उर्जा के लिए क्या आवशक है आप देख सकते हैं सुमेटोस्टेन या प्रोटीन या फ्रक्टूस क्या आवशक है के लिए शबी लोग पता है क्या आवश्यक के लिए अच्छा भाई मायं की में चौरी भी बूल रहे हैं तो सुक्रान की जो गती के लिए क्या आवश्यक है इसको बता है इसक पर बहुत ज़्यादा पहस किया है बतलब मैंने सारी जानकरी आपको फ्रेक्टोस के वारे में दिये जब गायो वायो केमस्ट्य आपका टॉपिक पढ़ाया था तो बताया तो फ्रेक्टोस क्या है वही किसी को बता है यहां फ्रेक्टोस से एक फरकादी फल सरकरा बोल सकते हैं फ्रूट सुगर बोलेंगे ठीक है अनुच पटेल इसको क्या बोलेंगे फ्रेक्टोस को फ्रूट सुगर बोलते हैं ना कि प्लांट सुगर याद रखेगा ठीक है इसको क्या बोलते हैं और प्लांट सुगर अपन स की अवशाथ它 उती उन के लिए टोग्टी में पाई जाने वाली सबसे मीठी सुगर एकर इसको किटोई आप लोगोगों बताए था किया वहाँ रखुआ है किसमोवडन समोवाई चाहता है कि आप देख सकते हो शुक्राण हो हूँ आते है ये या प्रोक्व नहीं होते हएं साथ जानकर की थीक्षिण के बारे में कि इस नामस्त निमनिय लिखित वह से 8 और किस मादा में अल्प बिक्षित संग पार जाते हैं विट विट वीक फॉल्लोगी फिवेल इंफाउंड रूडिमेंडरी हों आपके जो है अलब भिक्षिद सिंग पाए जाते हैं यह आप देख्षकत गाय में भैस में भेड में या बकरी में किसमा आपके ज़रा आलप में भी शेट पड़ाइट बोल रहे हैं और रहे हैं इसने हत्यवारी भी लेक्षा ओडूरुर्भ दरबर भी बिख्रम तो भेड में yours no विर्ण भ्यास बिल्कुल सही आप लोग आप लोगवर ने दिखिए होंगे विल्कुल सभी आप लिजी का कि आपने गधार बेंगे देखिए भाई में भीर भाइस में भी आपके दिखिए होंगे आप उनने बेड को उने धेर बीड करते हैं जो मादा होती जो चीछिए में मिल जाएंगे तुसाल अपनी के द्राइब आका। जब यहां पर दिख कर्थ होगा। स्बोट नहीं में होता है उसमें स्टेंग पाए जाते इस सिर्ण सीप पर साथ कि एक याद lly से लाना कि किस पसु की गर्मी का प्रमोग लक्षण भाई most important question IMP लगा इस question प्रकार आप copy पेल आप लोग ले रखी हो तो इस question को लिखी भी लेना भाई most important IMP question है आपका ही है कि पूछ हिलाना किस पसु की गर्मी का प्रमोग लक्षण मतलब heat का symptom 10 flagging immense symptoms of heat in which animal heat पर focus कीजेगा ठीक है गर् बेड़ का यह बक्री का किसका तो है symptoms है आपका पूछ को हिलाना eating के लक्षण है eating के symptoms को प्रकट करना आपके बोल रहे हैं अभिशेक पटेल बोल रहे हैं B होगा अच्छा भैस का महेक भी A बोल रहे हैं गाय का योराज शूर्या बंशी बोल रहे हैं गाय का अच्छा वई पता है अधिकतर लोग जो है इस कुष्ण का अधिकतर लोग गलत आंसर देने वाले हैं वही क्योंकि नया कुष्ण है बहुत ही unique कुष्ण है यह किंग सूर्या रावत बोल रहे है भैस का अच्छा वई सब भी लोग इसका गलत आंसर देंगे मैंटी नाइन परसंट लोग को इसका फासर देंगे सब ऐसे मैंटी चोधारी बोले है बकोड़ी गाये का तो आपका पूंच हिलाना सबसे है कि इंपोर्टेंट माना जाता वो आपका भैड का सबसें इंपोर्टेंट करेक्टर है याद रख़िएगा जो आपका रखिएगा है ना मिलन भगज बोल रहे हैं एपबन अगरवाल सी जो आपकी बेड़ है सीप है यह क्या इसका सबसे इंपोटन्ट है टेलिंग टेल होती है टेल फ्लैगिंग करना यह आपको पता है बेड़ के ऐसा पसू है ऐसी मतलब जो बेड़ कैसी मान जाती है कि इसको अगर हीटिंग में लेके आते हैं इसको क्या कभी-कभी आपने सुना होगा इसको लाल प्रकास भी देते हैं आप में आजाए आपकी यह बेड़ है ना इसलिए इसका यह मैं सिम्टम से आपका बेड़ का की जो है मुझको हिला कर यह गर्मी के लक्षण पकड़ करती है विश्टर सिभां पंडित गुडिम निंग भाई सर में लेट हो गया था थोड़ा कोई दिक्कत नहीं बवाई बबन कि बहुत इंपूरेंट कुष्ण है आपका यह नेक्स्ट आपके कुष्ण की बात करें वही तो यह आपका कुष्ण नमबर चार है कि छोटे पसुओं में सामान तहा बीरी सेचन नलिका की लंबाई होती है आप याद रखिए मैंने आपे क्या जोड़ रखा है छोटे पस पसुओं की बता आप मतलब चोटे पसुओं में सूर बीरी सेचन नलिका आप की जो होती है इसकी ट्यूबल की लंबाई होती है 8 cm 6 cm रूंदी 5 cm 51 cm कितने लंबाई होती है आपकी बहुत है इंपोरेंट कुष्ण है नहीं है ना सभी लोग भी बोज़रा है इसक्स सेंटीम लोते हैं उनको एड़ करना यहां पर कुस्टन में ठीक है खुसी पटेल बोल रहे हैं एट सेंटीमीटर अच्छा जैदी प्यादो लग रहा है सभी लोग इस टॉपिक से ड़ते हैं में को लग रहा है अधिक तर लोग जो है एनिमल ग्रीडिंग के टॉपिक से सभी को में को सब्सक्राइब अच्छा भई चलिए फिर आपका मिलें इसका कंफीजन दूर कर देते हैं आपका जो छोटे पस्कों की सामान तहां बीरी सेचन नलीका की लंबाई होती है 25 सेंटीमीटर लिख लिए जैगा जबकि जो बड़े पशू की आपकी बीरी सेचन नलीका होती है सब्सक्राइब f going days repair to spend 21 सेंटीमीट इसकी लंबाई बड़े पस्षूह में जबकि छोटे पस्षों में इसकते याद रखना ठीक है छोटे बसूर होते हैं अगर नीज सेचन करना है तो नलीका आपने कित्रिम दरवदान मुपियों करते हैं आपको पता है गलब्स पेहन को नलीका पपड़ते हैं ठीक है जिससे आपने एक वह इंजेक्शन टाइप की होती है यहां पर उसमें इंजेक्श जूटाइदा पर बनाई सुक्राणों को मादा में कहां चुड़ा जाता है तो गर्भाथक्पास्य गृबा में याद रखे़ują सुक्राणों को छोड़ा जाता है वो कौन सा हिंज आपकी जो नलीका होते उसको बोलते बीरी सेचन नलीका वो कितनी होने चीए छोटे पस्वों में 25 सेंटीमिटर बड़े पस्वों में 51 सेंटीमिटर सर थोड़ा फास्ट करवा दीजिए करो ज्यादा कुसंस जो अच्छा भई ज्यादा कुसंस वह जाएंग फिर में next question करवाने लगूं तो आप लोग की बोलो की सब्सक्राइब कर सकता हूं ठीक है जन्रली क्या आंसर दो आपको को भी बता देगा यह तो सही सी बातना है कि अगर आपको सही से तभी आद होगा पढ़ने का कोई मतलब है जब आपको चार ओप्संस के बारे में पता सब्सक्राइब करने में ठीक है बाकी में आपको अगर आंसर बताके आंके निकल जाओं फास्ट कुस्संस करें फिर और लोगों को समझ में निया तो फिर क्या मतलब ठीक है डिटेल्स में अच्छा रहता है मेरे भाई मेरा भी हाँ बिल्कुल जैदी प्यादाओ है डिटे अब करने में इसलिए मैं आपको समझ में भी तोपिक भी तोड़ा टाफ है तो समझ में आप लोगो आना चाहिए इसलिए मैं बता रहूं आप लोगो ठीक है योराज नो सर बिल्कुल भाई ठीक है अब आपका next question क्या है इसको याद रखिएगा question number 4 में जो मैंने important important बाते इसको याद रखिएगा आप लोग ठीक है question number 5 आपका क्या बोल रहा है यह भी important question है आपका आपने जो विदिया पड़ी होगी संक्रण की ठीक है तो यह भी important है आपका hybridizing method आपने बहुत सारी पड़ी होगी कि अधिक ghost के लिए है अधिक ghost का मतलब क्या होता है mass यानी meat के लि thank you है ना तो अधिक ghost के लिए पाले गए पस्वों में अपना ही जाने वाली संक्रण की विदी है the hybridization method adopted in animals this is from this is for more leads वह क्या होगा इसका आपका अंसर अधिक ghost के लिए कौन सी method अपना जाती संक्रण की आपको पता है अलग-अलग method अपना जाती है संक्रण की आपनों को सु अच्छी संतान चीए तो इसकी अलग-अलग method अपनों पड़ी होगी बहुत सारी method हाइव डाइसन की बहुत सारी method जो है जब लोगा पड़ी होगी तो ऑपसण आप दिख सकते हो स्ट्रण मतलब त्री संक्रण करण ठीक है पित्त संक्रण पिर्क्रों करा ना जैसे कि आप okay सादमी पीडी है सादमी पीडी का मतलब यहां पर यह फ्रस्ट में सादमी पीडी से को टुबारा से क्रोष करवा ये कहला है आपका बैग लोग्त ख्रया है चरम संक्रन टॉप पर अपका दिफन गॉषिग तु यह पूसरा कि आधिक गोस्ट प्राप्ट करने के लिए अपना जाने वाले संक्रण की मेथर्ड है विकास पल गुलीबनिंग गुरुजी गुलीबनिंग भाई जी तू ए होगा भाई सबी लोग आंसर इसका डी दे रहे हैं किसी के भी आंसर करेक्ट नहीं आ रहे हैं अधिक गोस्ट पाले जाने के लिए अपनाई जाने वाली संक्रण की बिधी है वाई कौन सी है तो याद रखी का त्री संक्रण बहुत ही इंप्रेंट मैथा आपकी यह है ना आप लोगों ने पढ़ियोगी तुई संक्रण के आपकी इसारी मेथाड आती है यह सारी मेथाड आकि कि कि अंदर डाइब हो रोगत आ पर्दे नेस़ इसके दो आपने इसके पड़ी हों कि परदें लोगें जोंत चलता रहता है तो अधे गबजर मुश्ट सभुत करना है मत्तु आपक्षण से श्यें आपका त्रिक संकारप बहुत अच्छी मेतन है सर MP बाला घाट को जानते हैं और बिल्कुल संळुख भई तुन निया जानते हैं बहुत अच्छा आपका एग लिकल सर्कावाला घाट में आगड किसी को बहुत अच्छा college अगर आपको लोग कम नंबर आते हैं तो सबसे पहले उसको फिल कीजिए आप लोगो तरिक संक्र समझ में आगा होगा बिल्कुल है ना वहीं तबी को समझ में आ गया ना ज़िए अच्छा को लिज़ा हो थोड़ा हटके कुश्चन नया कुश्चन एग्जाम में आने की संभाना है थीक है इस्टार लगा लिए इसको डाला है कुश्चन पे निम्न मैंसे कौन हिमीकरद बीरे में ना मिले की दसा में बीरे जहरीला हो जाता है यह कहने का मतलब अगर सीमन क्या स्टोर करते हैं स्टो हो बालागाट है ना क्या यही MPPVFT में आएंगे नहीं भाई यह MPPVFT के लिए आपके विल्कुल भी इंपोर्टेट नहीं है ठीक है कुछ questions आते हैं आपके animal breeding के नहीं आते हैं जो जन्रली human के आपके breeding के आते हैं ठीक है MPPVFT में आपके कुछन तो आते हैं ब्रीडिंग के बर्ट जन्रली क्या होता है एनिमल से बहुत एक कुछन आपको कभी-कभी मिल जाएगा मिल जाते हैं बाइदो जी में आप अगर लेना चाहते हो तो ले शक्ते हो क्योंकि पीपीस्ट में जन्रली कभी-कभ तो फोरिजन, फ्रोजन, सीमन, विकोज ओप इट टॉक्सिसिटी तो किसके मिलने पर यह सब चीज हो जाती हैं बताया बही मैं एक भी बोल रहे हैं बिक्रम भी भी बोल रहे हैं तो आप यह उप्शन देख सकते हो किलोरो, फिनोकोल, श्ट्रक्टोमाइसीन, सल्फो, नाम सब्सक्राइब करना बहुत बढ़ी वात होती है इसलिए सभी टॉपिक को इतना मजूद करें वही कि जनरली इन टॉपिक्स को सबसे कबर अब करके रखे सभी लोग यह भी आपका टॉपिक बहुत महात्यपूर है क्योंकि आपको पता है कि कहीं से भी कोई विए टॉपिक के जादा से जादा कुस्सन आ सकते हैं अपने पिछली साल का पेपर दिखा होगा एक आपका टॉपिक है कैमस्ट्री में कोलाइट के बारे में आपना जनरली दिखा आपके बहुत में पर याद रखिएगा बहुत में नाम लाने की दस्ता में पीर जहरीला हो जाता है तो क्या होता है पेनिसीलीन पर याद रखियेगा सबसे अच्छी मांनी जाती है सर एंपी बालगाट के चिनोर चामल को को जीए इटेक मिलाएं के बिल्कुल करेक्ट आँग बिल्कुल सही है सब्सक्राइब यह इसको तर मैंने पहले वताया था सर्म सर मैं एक कितने कुश्पन्स आते हैं पैपर में अमेट्री बहुत इंपोटेंट में में थे सब्सक्राइब कि कौन सी गती सबसे अच्छी माने जाती है वीच मोशन ऑफ इस पॉर्म इस कंसे दा बेस्ट तो कौन सी गती सबसे बेस्ट माने जाती है गुणन गती जिसको अपन रुडिमेंटरी मोशन बोलते हैं दोलन गती जिसको अपन जो है पर आपका प्रगामी गती जिसको पुरकेर शेब मोशन बोलते हैं या इन में से कोई नहीं तो कौन सी गती सबसे बेस्ट माने जाती सुक्र लाएं जी अच्छा विल्कुल ठीक है इंपोड़ने कुश्य लाएंगे आपके एपी और जी पी आप्टमेटिक प्रोग्रेशन बहुत इंपोड़ने बिल्कुल लाएंगे ठीक है अभी आप बेट करो एक्जाम मैं बहुत टाइम है बिल्कुल अपने शारे टोपेंट करें लोग याद रखेए करेक्ट आंसर आपका सीए सबसे बेस्त जो है आपकी अच्छी तेमानी आती आपको गुर्ण क्या किया सर्वेक्स गरभास है गिरिवा में सुक्राइव को छोड़ा जैसी तो वह क्या किया गुर्ण प्रगामी गति प्रगामी जो है अच्छी बिदी माने जाती प्रगामी जोंकी मोशन सबसे बैस्ट मोशन माना जाते हैं प्रगामी याद रखिएगा यह जन्रली ऐसे ऐसे चलते हैं प्रगामी गति सबसे बैस्ट माने जाती है आपकी याद रखिएगा सी आपका इसकूर्शन का करेक्टा अंसर है यह ना सी है सर बिल्कुल सी प्रगामी गति यह बता है आपका गाय के लिए प्रगामी का सबसे उपर एक्टिशम है बढ़ा काउ के लिए सबसे मोस्ट शुटेबल प्रीडिंग के लिए प्रगाम क्या वई सर्दी यानि बिंटर समर रेनी यह स्प्रिंग क्या होगा गर्मिश आपकी सर्दी बसंत या बर्साथ को नसी टाइमिंग बहुत ही बैस्ट मानी आएगी पसू की ब्रीडिंग करव बसंत पर जा रा है स्प्रिंग पिस्नेयर को रिपारी बिलकुल डॉक्त डॉक्त ठारिन रेंगर। बसंत थिंग महिं नस्टी स्पू की ब्रीडिंग के लिए है या रखेए इसलिये के सभी लोगों संगर किया सब Daiimon वोने संतिंग में नाइटीं 9.9 परिसन लोगों ने इस कुस्टन को गलत किया बहुत इंपोरेंट पूस्टन है एक कापी पैन मैंने आपको पहले बता है लग लख लेकिक अपने पास में इन पुस्टन को एक लिख लिख लीजे लिए ना वोधी एमपोरेंट पूस्टन है जाए के सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब करें यह बहुत इस इसे माना जाता है तो यह जो आपका स्प्रिंग का सीजन माना जाता है कमें समर पढ़ा नहीं और इसलिए तो बशात में बहुत सारे आपको पता है बीमारिया बहुत आपको पता है बसंत का सीजन जो बहुत ही बैस्ट माना जाता है स्प्रिंग याद रखिएगा ना जहां पे आप लोगों समर पड़ा उसको काट के आप लोग जो बारा से स्प्रिंग कर लीजेगा ठीक है कहीं कहीं बुक में आपको गज़त मिल जाएगा पंडे को इसको पड़ा है नहीं भाई अब जिक सुकला इसका स्प्रिंग होगा पर अंसर ठीक है सर बुक कौन सी लें यो राज वोग आपको आपको अच्छा डाटा डिया आपको सिफ राजस्थां का डाटा नहीं पढ़ना है आपको सिफ एंपी का और आपके जोए इंडिया का डाटा पड़ना है अब ठीक है सर मैं पूरे कुस्टंस नोट्स करती हूँ बिल्कुल अंजली सोनी बिल्कुल करेक्ट कर रहे हो आप ना होती सायथ है नए कुस्टंस है आप लोगोगा कुस्टंस बहुत कम आप जर्णली आप कोई भी बुक ले लो जैसे ही बहुत सारी बुक ल लोने लगा है अब एंटीए भी एक्जाम ले रहा आपका इसी आरका तो उसमें बहुत कुस्टंस के बहुत अलग लेवल आदा है तो पड़ाई कुस्टंस की लेवल के साब से करो ना की ऐसे कि भाई आप बेसेक चीज़ा पढ़ ली बेसेक तो हरकी चीज़ा पता है जो क मैं पूरा कुस्टंस नोट करता हूं बिल्कुल कौन सी बुक लेनी है साथ एक बार और बताएं एनर सुन्दा करके आपकी आती है है ना सुन्दा सुन्दा बुक याद रखिया का आप लोग जो है जनरली फिलिपकार्ट प्लिक करो तो आपको मिल जाए जो सुन्दा आती है आपकी एनर सुन्दा करके बुक आती है आपकी बहुत अच्छी वोग यह एक रीकल से लिए खास तोड़ते और आगे भी आपको काम आएगी कॉलेश टाइम में कॉम्पटेटिव एक्जाम में बहुत ही महत्कूर बुक मारी जाती है आपकी तो इसको आप लोग पढ़ आप की जही प्लेश तो आप कि आप प्स नमर 9 वहिए आप इसका अंसर सभी लोग दें बककरी का मदचक्र होता है फिड पिरियट ऑब गौट का हीज पीरियेट थों क्या होता है बखकरी का मदचक्र क्या होता है ट्वन कर वन वन कर ट्वन तूर्टी टूर्टी टूर्स 18 से 21 देज या 16 से 70 देज अधिक्तर लोग इस कुस्टन में कंफ्यूज होने वाले मैं पहली आपको बता दूँ ठीक है सर यह बुक आई से आर के लिए भी पढ़ सकते हैं बिल्कुल पढ़ सकते हैं इसने आते वारी बिल्कुल है ना आइसर के लेवल की कुस्टन जो है MPPAT में आने लगे आजकल आप देख सकते हो एक्रिकल्चर आप उठाओगे ना तो आपको बहुत से कुस्टन ऐसे मिल जाएंगे आइसर के लेवल की कुस्टन आते हैं आप जब किया फिक्चा करें 2018 का पेपर यह सा गौधा 2018 की पेपर में कि आइसर का पेपर इसी आए था और MPPAT में जो एक्रिकल्चर आई थी तफ आई थी कि बहुत ज्यादा है ना तो ऐसा जो है आजकल लेवल्स का तो वही है आपकी सब्सक्राइब लेवल रहता है ठीक है तो इसलिए जो है आपको ले सकते हैं बहुत अच्छी पूक है सुबं सर्मा बोल रहा है इसका अंसर 21 से 22 अच्छा और मनीश सोरस यह इसका अंसर डी दे रहे हैं मैंना बुला ना अधिक्तर लोग गलत आंसर देने वाले इसका सब बहुत कम लोगों के नंबर आते 45 प्लस यह 40 प्लस भी लाना अच्छा के पसीने निकल जाते 40 प्लस लाने में यह इसी निया पढ़ना मतलब इनको याद करना डाटा बहुत बहुत बार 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 रिजन करना पड़ता है इसलिए मैंने आप लोगों से बोलाते हैं बेसिक सब्सक्राइब करेंट नहीं रहा है बिलकुल करेक्ट आशर अटारा से किसे ना कुस्तन नमार 9 का आपका करेक्ट आशर क्या होगा 18 से 21 डेज इसलिए ऑप्षन यह से देरक्ए हैं मैं को पता तक दिकतर लोग कंफ्यूज होंगे 16 से 17 नहीं बाई प्मनगरवाल इसका करे सब्सक्राइब तो चले कि हाँ हमारा कितना है पढ़ने का आप लोग देख सकते हैं आपको यह कुस्तन बहुत इजी कुस्टन था जब की ठीक है बकरी का मदचक्र है यह पिरियट पूछा था वह बकरी का कितना होता है है एटी से ट्वंटी वन देज आपके हीट पिरियट होटा है बकरी का याद रखिएगा ओप्संस भी आप देख सकते हो कैसे दी हुए हैं तो ऑप्संस भी आप लोग एक बार पढ़िएगा मेरा सही है जी तू विल्कुल है ना सुरा से सत्रा दिन होता है सर नहीं भाई मनेश्चोरसिया इसका ओप्संस के साफ से आप एंसर लेंगे ठीक है ऑप्संस के साफ सब्सक्राइब बकरी का अब हीट पिरियेट का होटा मद चक्र थोड़़ ज्याधा टाइम तक चलता है ना तो बकरी का मद चक्र 18-18 से किस द सब्सक्राइब जहां भी जो भी पढ़ रहा हो वहां पेक बार सभी लोग अपने सरो दिखाईएगा ठीक है कि सब्सक्राइब अच्राइब बार सब्सक्राइब याद रखिए रहा है नेक्स्ट आपका कुस्टन क्या है कुस्स नमबर टैन वाई यह क्या वोल रहा है कि पसूओं में जब सगे भाई बहन पिता पूतरी में सहबास कराया जाता है उस प्रेजनद पद्दधी को क्या कहते हैं सर संडे वो कुशन बनते होंगे थोड़ा बहुत पेपर में लाइब कुस्ट्स पद्धी को क्या जाता है वेज वैन अनिवल फूल ब्रदर सिश्टर्ज एंड फादर डॉटर डेट ब्रीडिंग सिस्टम इन क्या वोलेंगे आउट ब्रीडिंग, इन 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 ब्रीड सब्सक्राइब करवान था तो उसमें आपन क्या लेंगे जो यह जनली क्या अंतर बंस प्रिंजन आप नोंगे पढ़ा होगा है थिक ए इनके बारे में प्रवाइब इनके बारे में पढ़ाओ इसका क्रोस चेक करो सर नहीं भाई निखिल यादा हो इसका प्रोस ब्रीडिंग होगा इसका अंसर मैं कंफ्यूज हो गया था था थोड़ा है ना थोड़ा सा मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था उसके लिए मापी चाहता हूं आप लोगों से ठीक है मेरे कंफ्यूज होने से आप लोगों भी दिक्कत होगी इसलिए मैं थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा भाई है ना इन ब्रीडिंग जो आपको पता है जनरली क्या होता है कि इसमे ब्रीडिंग मैं वही होता दोनों भी होते हैं मतलब आक्षिपड़ नक्षण पहुत आते हैं पास-पस अपन क्या कराते हैं घ्रार्बक्र नवाते हैं तो पसुों में खराब लख्षण बहुत जादा आने लगते हैं ठीक है उसकी दूद की मातरा इस बहुत ही पर दिक्कत आती हैं सारी लख्षण खराब हो जाते हैं पस्वोगे हैना बिल्कुल सही कहा सर आप में गुड़ी इबनिंग सभी लोग एक बार लाइक करते हैं तो प्लीस सभी इनके बारे में आपने पड़ा होगा तो याद रखिये का सचर्ण नंबर तो 10 इसका correct answer क्या होगा? प्रिटिंग की डेफिनिशन क्या है सैंब बीडिंग का मतलब क्या है कि पास पास मतलब ज़्यादा पास-पास के जिन अंप्रबंस में अन्टरबंस में अन्तरबंस में यही तो मेंने आपको भी समझाया इनको कुष्य नंबर 10 के इसका आपका उन्सर होगा इसका next अपने बात करते आपके कुछ्स्ट नमबर 11 के वारे में तो आप देख शकते हो कुछ्स्ट नमबर 11 क्या बोल रहा है कि सांड के बीरे का आप एक छी घनत तो क्या होता है बैई relative density of bull semen is क्या होगा बैस की relative density कुछी आपने से आई डी पूछा है रिलेटिव डेंसिटी बीरे का शीमन का रिलेटिव डेंसिटी पुछी है एक से दो पीडी ते जो साम बीडिगे बिल्कुल से मेनों बहुत जादा आते इस पीडी नसली खराब हो जाती आपकी जो बाहर के लचण हो बहुत जादा आज जाते हैं 1111 12 के 11 12 में कितने कुछ्छन आते हैं बहुत सारे 11 तो पुरा सिलेवर रहता है आपका रहसे होगा इसका अनसर आपका एह आप लोग ने आंसर यह बोला तो मैं आंसर यह लूँगा गरत में भी नहीं आंसर ले सकता अब इसे एक सुखला आप लोग क्योंकि आप लोग इंटेलिएंट हो यार ठीक है और कुछ से नंबर 12 का क्या अंसर होगा भार्तिय परस्तितियों में कितने सुक्रण गाय में गर् इंडियन कंडिशन हाउ मैंनी स्पर्म आर स्टेंड दा इंसेमीनेशन ओप काउ सर पीबीएफ्टी के कुस्संट भी लाओ लाओ सर बिल्कुल बाइद जी लेके आएंगे भाई लेके आएंगे सब को ख्याल रखेंगे वह ठीक है कुस्तर नमर्ट टॉल का वही करेक्टां बिखने पड़ेंगे एग्रीकल्स रखेंडिया स्टी ओगा जी तो बोड़ रहें सी ओगा चाव आठ्ट से दसलाग क्या सपास कुस्तर नमर्ट टॉलक आंसर बताएं सबी लोग प्रस्तित और आंसर पूश्र आपसे ठीक है भारती ऑप्सन भी दे रखें सबी लोग ज्य यह निए होगा इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूंगी सही और ध्यान से पड़के आंसर दें सबीदों तीक है क्यों प्रतियों के अनुसार कितने सुप्राणूं का आए के गरबदान के लिए बेजेंगे तो 5-10 लाग आपके शुक्राणूं वह वो जो आपके गरबदान के लिए बेजेंगे कितने सुक्राणूं 5-10 लाग तीक है याद रखिएगा ओप्सन के अकॉर्डिंग आंसर लिया करेंगे एक बात और याद रखिएगा आप लोग आप लोग कई लोग यह बो पर आपके शुक्राणूं लेने पड़ेंगे तो 5-10 लाग बिल्कुल है ना वाई तो पास से 10 लाग लेने पड़ेंगे भारती परस्तिति के अनिसवाइब आपके अनुचार आपको 5-10 लाग विश्यक्ता पड़ेगी और जनरली आपको सब सक्की बारे में आपने लाग पर अगर भैस मुच्छा होता तो यहां पर आठ से 10 लाग अपना आंसर ले सकते हैं कि भारती परस्तितियों में कितने सुक्राण लेंगे तो 5-10 लाग लेंगे ठीक है वाकि आपको पता है गाय में 8-10 लाग लेते हैं जो आपकी भैस होती उसमें 7-11 लाग लेते हैं और आपने बहुत स्वारी सब चीजें पड़ी होगी भीडे के नर में अगर भीडे कर नर है तो उसमें आपको पता है 10 लाग शुक्राण लेते हैं यह सब आपने पढ़ोगा वाकुरेड़े दस लाग लेते हैं बखरे में आपने साथ लाग पड़े होगी ठीक है बखेस तो यह सब चीज़े आपने पढ़ी होगी वहीं इसलिए कुश्ण नमबर 12 का आपका आंसर यह होगा करेक्ट है ना क्या बोल रहा है एक एमेल में कितने अच्छ और सर्व 810 लाग बखेलों में होते हैं हाँ मैंने बताया ना भी वही 810 लाग क्या सपास तो याद रखिएगा आपका कुश्ण नमर 13 क्या बोल रहा है वही कुश्ण नमर 13 यह निव कुश्ण है इस पे भी स्टार लगा लिए यह निव कुश्ण है आपका है ना कि मध्यकाल यहाँ पर ज An Robbie रहा हो गया यहाँ पर क्या था यह उसको काटके आप लोग जर्रिम मध काल कर लिजेगा ठेक है मधकाल कर लिजेगा इस को कॉन liar रूट करने की मैथे को न नाया कुश्ण ठीक है सभी लोगों के लिए नहीं कुष्छन है जैन वाल मेंटिंग डिवाइस या ओम मीटर या एलेक्ट्रोड पैडो मीटर मेतर्ड किसके दौर आपको मदगाल को पहचा नहीं है यहाँ पर मदगाल है अगरवाद सुगर में 200-200 ml होर्स में कम क्यों होते हैं अब इसका पता नहीं ऐसा सबसे किसका पतला होता है तो सुगर का पतला क्यों होते है इसमें सकड़ पूल रहे हैं सबी लोग ऑपन अगरवार्स की बोल रहे हैं अच्छा एलेक्ट्रोड पेडो मेंटर मेठट क्या होगा वाई कुछं लोग बोल रहे हैं सोरप बोल रहे हैं सही अच्छा बिल्कुल है ना इसका correct answer आपका D होगा मदकाल में पहचान नहीं की method कौन सी है तो आपकी सभी method जो मदकाल में पहचान नहीं की है वई इस question का आपका correct answer है ना chain, wall, mating device, ohm, meter और या ऐसे questions को याद रखिए का नए question नहीं है ठीक है इसको लिख लिएगा आप लोग तो डी आपका इस question का क्या होगा correct answer होगा सभी लोग के एक बार लाइक कर दे हैं वह कमचे कम टीज लाइक पिलस करवादे है आं 27 लाइक हैँ ग दिरस सभी लोग ऴार रिक्येऊ सभी लोग लाइक करें ये यी वख लिजनine यह डिर आए यह कुस्तन अच्छा है वही सर मैंने पहले बोला था सोरप सर्मा बिल्कुल सही आंसर वही सोरप सर्मा है ना बताया जैदी प्यादो स्रेया सुकला बोल रही है ए गाय चत्था भैस अपने पूरे प्रिजननी योग समय में कितनी संक्या में बच्डे पैदा करती हैं दा नम संग्रा से बीस बच्डे यह 12 से 16 बच्डे चार से पांच बच्डे अपने पूरे जीवन काल में स्वेता तिवारी बोल रही आठ से दस अच्छा कितने बच्डे करती यह पूरे जीवन काल में बहाई महेक डी डी कुछ लोग पूरे जीवन काल में आड से दस बचड़े पेडा करती है आप उप्षन देखके भी आंसर ले सकते हो शकते हो ठीक है इतना दिमाग आप लोग लगा सकते हो क्योंकि आप लोग एगरी कल्चा के स्वेट्स तो थोड़ी मोड़ी जिमाब तो लगा सकते हो गई ओप्शन के एसाप से अपना आंसर ले सकते हैं इसमें कोई याद करने वाली चीज है ही नहीं ओप्शन के आप ओडिंग आंसर ले सकते हैं यह ना गाय बेज अपने पूरे जीवन काल में आठ से दस जो काल यानी बच्ड़े पैदा करती हैं याद रखिए तर नया कुश्चन है इसको भी आप लिख ली जगा बहुत ही इंपूरेंट कुश्चन है यह आपका ठीक है गा बिलकुल आपका बस नहिए याद रखिए गाई कभी भी पूछता है आप लोगों से गाय बाम प्यास में पूरें जीवन काल यह ना बैसे जन्रल यह आप लोगों को पता है कि बहुत सी बखरी की पढ़ी होगी ब्लैक बंगाल आप लोगों प्रजाती पढ़ी होगी कौन होता है कि एक से खम्से कम चार बाफ देख होंगा जो जो और शोटे धो है कि प्लेक बंगाल काष एक से बशीत है घर्ट कर से लेकन बंगाल में और इसन यह जो और यहाद रखनाल भू पहुती यçek चाह neuen इवन योग एज 12 से 15 बफेलू हाँ बई बिल्कुल इसलिए अनुमाल लगा सकते इसलिए तो मैंने आप लोगों से बुला है कि इसका आप अप्षान देखके भी अनुमाल लगा सकते थे ना नेक्स कुश्चन आपका क्या है नेक्स्ट के लिए फहम हसे बॉलेक करेक्ट अंसर है मिट के लिए फहम हसे आप की अनसलिए ब्लैक बंगाल मदकाल में गाय को अची तरह से नियंस्रत करने की जगह कहला थी है मदकाल के टाइम पे जब क्या होता है कि नर्या मादा को जब समादम करवाते हैं सहबास करवाते हैं तो उस टाइम को नियत्रित करने के लिए जगह की अवा शक्ता होती है तो कहां पे अप्षन आप क्या लेंगे इन वेसे वाई कि काउ वीच इस दा हीड इस वैल कंट्रोलेट प्लेस इन अ कॉल्ड उस प्लेस को क्या बोलेंगा अपन सहाप उसको कंट्रोल करेंगे पसुकी बाला यानि केटल सेड एवल गार्ट्रेबेस यह प्रयोक्षाड यानि करने की जगह क्या कहलाती है निव कुश्ट्रेब इसका आंसर देहीं बहुत ही अच्छा क्ष्ट्ण ने यह और लिख लेए इसको ठीक है सभी लोग गाये को अगाये मंद नियुक्षाड करने की सब्सक्रेच जगह क्या कहलाती है टैक बलड़ाम बोल रहा है ब ऑबल गार बाइब रहे हैं परपन अगरवाल इसका अंसर पसूब का बाड़ा दे रहे हैं मैंक चोधरी इसका अंसर डी रहे हैं आप बहुत कम लोग से देने वाले अगरीकल्चर एकडमी क्सी बोल रहे हैं अच्छा बाइब अंजिली-सोनी महें बिलकुल महें करेक्ट आंसर वह जो विल्कुल आप लोगों में देखा होगा जन्रिल अभी जो गाव होते हैं हर गाव में वो आप इसको डाल देते हैं तो यह अंदर पसु गुज जाता है पुरे आप अंदर फिर बाहर निकल नहीं पाता है तीक है इसलिए इसको बोलते हैं Travis याद रखियेगा मदकाल में गाय को अच्छी तरह से नियंतरफ करने की जगाए क्या कहलाती है Travis कहलाती है आप लोगों सब्सक्राइब याद रखियेगा सभी लोग लिख लिए कुछन को मैंने पहले बोला सब्सक्राइब बिल्कुल यह देखना है यस देखना है यह ना सभी लोग एक बार गूगल भी कर लिए आपने को डिगी आएगा Travis सभी लोग टीक है नेक्स्ट आपकर कुस्चन क्या है कुस्ट नंबर 16 गाय एक गाय को एक पाद्र देते आपंगे वाली ताली का एक जिसको गुल्णकन ताली का मैं 85-90 अंख है वो किस स्रेडी से संबंद दितें बई? सर, आप अपना परिचे करवा देना, हाँ बई, बिल्कुल विक्रम लास्ट में, बिल्कुल बई, बिल्कुल करवा देंगे परिचे, ठीके? बेसे मेरे परिचे क्या करोगे, आप लोगो पढ़ना चीहे बई? तीक है यही परचे है मेरा तो आप लोग पढ़ो भई ठीक है सभी लोग निकलो पॉलेज में जाओ और यही है भई ठीक है सभी लोग पच्छे क्या करोगे मेरा जानके यार सभी लोग पढ़ो यार ठीक है गाए एक गाए जिसको गुड़ंकन तालिका में 85-90 अंके हैं वो अच्छी यानि एक्सिलेंट वेरी गुड़ सब अच्छी यानि गूड या संतोर्चन इसको फेर बोलते हैं वाई क्या होगा आपका इसका आंसर 85-90 दे रहा है वो उसको पच्छू को गुड़ंकन तालिका में ठीक है तो क्या लेंगे आंसर एक्सिलेंट पबन अगरवार बोलते हैं इसका आंसर एक्सिलेंट लेंगे अच्छा भई गुड़ांकन तालिका में बी बोल रहे हैं सबी लोग वेरी गुड बिल्कुल जो लोग भी आपका आंसर बी दे रहे हैं बिल्कुल है वाई सबी लोग करेक्ट हैं जो भी लोग बोल रहे हैं बिल्कुल अंधि जली मेंशन कर रखा इसलिए तो मैंने कुछ्छन रखा कि आप लोग थोड़ा कंफीव्ज हो जाओ है ना कि गाय को गुलांक गुलांकन तालिका मैं पच्चासी से नब्यां के देते हैं तो किसको देते हैं ठीक है और नब्बे से ऊपर किसको देते हैं एक्सिलेंट पस्व को देते हैं याद रखिएगा बहुत ही इंपोरेंट कुश्चन है सुजीद दाया एक्सिलेंट लेंगे इसका अंसर सभी लोग जैदी प्यादा बोलते हैं बिल्कुल मनीश सोरसी अभी बोल रहे हैं अभी शुपला भी बोल रहे हैं गुड लेंगे आपसे क्या बार बार बोल रहा हूं कि नब्बे से जो उपर जाते हैं उनको लेते हैं अपने एक्सिलेंट याद रखिएगा ठीक है नब्बे से उपर जो भी जाते हैं उनको लेते हैं एक्सिलेंट याद रख्या भाई सभी लोग ठीक है अभिशेग दुबेधी ठेंक्य थेंक्यू फॉर सपोर्टिंग यारब लोग अब अब याद रखिएगा आप लोग अब इस एक दूबेदी थेंक्यू भाई तो आपका जो एक गाय जिसको गुणांकन तारीका में याद रखिएगा पमनगरवाल एक बार आप क्रॉस चेक करिएगा ठीक है है ना कंफ्यूज हो आप अभी थोड़ा सा एक बार क्रॉस चेक करिएगा नैक्स्ट आपका उनकर क्या है कि PPE 17 सर आप इतनी मेहनत करते हो इतना इतना बंता है अरे बिल्कूल भई अभी मैनक ठीक सबसे सबसे अच्छा सूचक सबसे अच्छा सूचक और शर्वेश्टियस संच बड़िए गाया के मदकाल का सब्था इच्छा सूचक क्या होगा? बार वार उठना बैठना आप लोग लक्षण तो पढ़े होगे बट इसमें सबसे बैस्ट लक्षण बुच्छा है अब आप कन्फ्यूज होंगे सभी लोग विस्टर सिवंपंडित भी बोल रहे हैं रजनीस सर्मा बोल रहे हैं आपकी C होगा अच्छा भाई नहीं भाई C नी होगा कृसी गुल परिबार भाई है ना पांडे जी अंजरी सोनी सी एग्रिकल्चर एकेडमी और डी बिलकुल अंजरी सोनी आपने डी दो करेक्ट बुल रहा है भाई एग्रिकल्चर एकेडमी इस पर बीबारी में भी कर सकते है जन्रली अपने को बता है दूद को उत्पाधन भी कम हो जाता है ठीक है अब जन्रली पसू बीमारी में तो नबीमानी में आप में देखा क्या लेकिन भीमारी में दूद्ग हो जाता है बार-बार पफ़ेश बाइदway याद रखेगा बहुत ही Queso d is the correct answer, है ना, d is the correct answer, रजनी सर्मा, सबी लोग एक पर लाइक करते हैं वाई, जो भी नए लोग आये हो, सबी लोगों से एक बाइक करते हैं, और शेसन को स्वेयर कर दें जाद से जयादा अपने दोस्तों के साथ य도 हैं जैदा से ज्यादा लोग पड़ पाएं हUNG कि सकते हो उल्ष कि सारे देख रहा हूं या नो को सब सब लुका इस में क्या थे कर दें ऊको इसको याद रखें इसको रामान या पनान से लोष He अच्छा रजनी सर्मा दूसरा नाम देओ अन पस्मुबा चड़मा आप लिख सकते इसका क्या होगा रमाना याद रखिए जो हिंदी मिल्यम के इसको बोलते हैं याद रखिए गाए के रख्त तथा दूद में किस अभयब की मातरा बढ़ जाती है एक गविन गाय में गर्विन गाय मतलब गर्वती गाय है गर्वती गाय में एक गर्वती गाय के रख्त में ठीक है वो गाय क्या होगी गर्वती हो गही है उसके रख्त में और दूद में याद रखिएगा रख्त में और दूद में किस अभयब की मातरा बढ़ जाती है अभयब की मातरा पूछ रहा है अपने से विट्रेयन काउग मुचा नाकि nौर्मल काउग सब्यों गविण गाय की रख्ट में किसे की μέत आगेः की नौन में पूल रहे हैं आपके की डी रजनी शर्मा भिश का अंशलंट भी तो तू circa тур फ्यंच था है में सब्सक्राइब अपने व माहिनन बिलक्राइब अपनान्सित पर एंजाए और हमलumbledore होते हैं लेवली हाई होता है तो होता है यहाँ आप पर आपन ले फिलकूल फिर अपर आप लेते हैं यहां पर हार्मोंस ओशनों नहीं होता आप लोग एक बात यह को भी याद रखिएगा कि अगर option में हैं आपको पेपर में पूछे कि हार्मस अगर option में ना देखे तो फिर आप fat ले सकते हो ठीक है लेकिन अगर आपको पता है आपकी life में और मेरी life में या जान निमर की life में सब की life में खेल तो आपका hormones का है बैई ठीक है आपको बढ़ाए सारे सापू हर्मेर सबसे और फिर पहले Life में सबसे सब्सक्राइब करने वाले पिता से उत्पादन करने वाली माता से यूबा बचिया से इन में से कोई नहीं तो आप देख सकते हो फ्रॉम्दा पॉड़क्शिंग फादर फ्रॉम्दा मदर पॉड़क्शिंग है ना सी अच्छा एक्रिकल्चर अकेडमी कुछ सरमार्ग भी लगा रखा सी भी बोल रहा है अच्छा यूबा बचिया डैम सब्द का अर्थ ठीक है डैम सब्द का अर्थ किसको बोलेगे अब नाम देऊ बोल रहा है कि शेक नाम देऊ C महक बोल रही है B बिलकुल महक प्रेक्ट आ रखा वाई इनने टॉपिक अच्छा पट रखा है महक नमें पो लग रहा है इनिमल ब्रीडिंग जो है इनकी सारी में पो लग रहा है इसको सिर्फ दैंगी बोलते हैं इसका कोई भी फॉल्फॉर्म नहीं बागा यहां पर पसुओं में फिलाल में डैंग कोई फॉल्फॉर्म नहीं रुप यहां पर दैंग सब्ध का अर्थ लगाया सकता है किसे उत्पाधन करने वाली माता से याद रखिएगा B is a correct answer है ना B is a correct answer कुस्षण नमबर 19 का correct answer क्या है आपका B is a correct answer इसनिया थिवारी बिल्कुल B correct answer है ये भी अच्छा technical कुस्षण है भई ये भी आपका एक नमबर अच्छा technical कुस्षण है है ना कुस्षण नमबर 20 The act of meeting in sea is called यानि भेड में संभोग की क्रिया को क्या कहते हैं संभोग का मतलब आप समुद रहे हैं संभोग या सहबास मैंने आपको बताया था ठीक है मेल या फीमेल का मिलना ये कहलाता है शंभोग या सहबास ये पूछरा कि इस प्रिक्रिया को क्या बोलेंगे भेड में सर्विंग बोलेंगे टैपिंग बोलेंगे कप्लिंग बोलेंगे मेटिंग बोलेंगे क्या बोलेंगे अपन बेड में संभोग की क्रिया को क्या बोलते हैं सर्विंग टैपिंग कप्लिंग मेटिंग टैपिंग होगा सर अच्छा वह राहुल प्रज क्रिया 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 क is the correct answer B is the correct answer होगा आपका है ना नेक्स्ट आपका question क्या है next question number 21 number question है आपका की सांड के बीर का pH है वाई विकास विक्रम तोमर गोल रहे है sir MPPAT कब होगी MPPAT exam में अभी थोड़ा time है वाई ठीक है exam में इस बार थोड़ा late exam होगी आपकी है ना exam आपकी इस बार क्या होगी MPPAT के late होगी क्यों होगी क्योंकि आपको बता है अभी फिलाल में CUAT के exam भी आपके हो रहे है ठीक है इसके बाद आपके अभी फिलाल में आपके MPPVFT क्या होगा है क्या होगा है क्या होगा यहां बिल्कुल पिकी में होती है क्या होगा फाइब 6 यह 6.5 यह 7.8 क्या होगा भई यहां पिएच सांड के बीर का 6.5 अच्छा भई लाओल प्रिजापती की इसका answer थी दे रहे हैं उसका जैन इसका answer C दे रही है अच्छा C होगा इसका answer अच्छा यह अच्छा यह बजा सकता है कि आपके जो अच्छा सकता है कि आपके जो पढ़े होगे तो आप लोगों सारे पढ़े होगे तो आपने उसमें पढ़ा है तो सबसे पिएच सबसे कम पीएच किसका होता है किसी को याद है इसके पसूगा होता है बतायां मैं किसका होता है वो मिशक्र को संड का होता है Jaasya संड का होता है यह आपके हर्ट का को भृता है लिचनीush Typically और से पूल रहे हैं कुछ को तक तक तो आप क्रेक्ट गए हो ठीक है प्येज के तना होता है पॉल्टरी का पॉल्टरी का पिएट शुता है 7.3 से 7.8 इसलिए यहाँ पे इसा करेक्ट आंसर मुर्गी ठीक है यादर कियेका अग्रिकल्चर अगेडवी होर्स नहीं लेंगे यहाँ पर फिर अपना आंसर क्या लेंगे यहाँ पर मुर्गी लेंगे बहुत ना यहां पर मैंने प्याज़ आपको बता टिए कि सबसे कम होता है सबसे कम पीएच किस के होँडै के सब्सक्राइब नि führen मुर्गी की अंसर ठीक है मुर याद रखिएगा मेरा सही है सजी तू मूर्गी नहीं मुर्गा सबसे बीर किससे प्राप्त होता है एक बार में सबसे ज़्यादा बीर किससे प्राप्त होता है अपने को सबसे अधिक बीर किष्चे मिलता है इस पर मैंने आंसर आप लोगो पहली बता चुका हूं सबसे अधिक बीर किष्चे मिलता है सुगर से घोडे से सांट से मेडा से किसे मिलेगा अपने को सबसे अधिक बीर इसका अंसर मैंने आप लोगो बताया ता ठीक है तो बताए और इसका आणसर क्या होगा है आपका इसने हथिवारी ए बोल रही है अच्छा मैं भी आणसर है अच्छा कंणड गोनव कर रहे हैं कितना मिलेगा आपको पता होगा सबसे ज्यादा आपको पता है सीमन सुर से मिलता है बिल्कुल सबीका करेक्टांसर है 200-500 mm कितना 200-200 गंशसेंटी मेटर तो सबसे ज्यादा आपका बीर किसका पतला सीमन विलेगा तो आपको प्रसंकर का नाम है क्या होगा गदा और गोडी आप लोगा नेस्ट के बारे में सुना होगा है इसके बारे में तो किसका आपको पता है क्रोस करवाएंगे तो इससे खचर बनेगा अच्छा मियूल जैबरा हिनी यह पीनू क्या बनेगा आपको अपने क्रोस करवाएंगे तो जन्रली कदा और गोडी में क्या रहूल बोल रहे है यह हां सर एह है सर अच्छा वही 23 23 का यह बोल रहे खचर बीओ बनेगा अंजली सोनी बोल रहे भी बनेगा अच्छा बिसमें क्रोस करवाएंगे तो क्या बनेगा आपका चैक्सु पता है किसी को पता है क्या पीनू पीनू आपका ऑफसिन नंबर पीनु किस-किस से बनता है कोई पता शकता है तो आपका पीनु है किस-किस के क्रॉस से पीनु बनता है पीनु का पता है किस-किस के क्रोस से बनता है तो आप लोग लिख लिए जेगा खचर इज़ा आपका जो है गधा और गोड़ी के क्रोस से आपको पता है क्या बनता है खचर बनता है इस सब यह करेक्ट आंसर है ठीक है जबकि आपका जेब्रा जेब्रा आपका किसका गोड़ कि Subscribe करवाते हैं वों इसके बाद आपका और वाद जैब्र आपका गोड़ीत के अब क्या बनता हिया आपका जैब्रॉइल बनता है ठीख है और आपका जोहें हींदी इंस्चन में है तो हिनी आप लोगो पता है घोड़ा और गदी में क्रोस करवाने से गोड़ा और गदी में अपन क्रोस करवाएंगे तो क्या बनेगा हिनी बनता है ठीक है और आपको पीनु का तो पता ही है कि पीनु का अपने योग बिल्कुल गरेक्ट आंसर दिया योग तिब्बती यो आपके यहां पर क्याम होगा होग? तो फिमल आपके इससे आपका और लोगो पता है इस ऌडेल से चिया बनता है यापके बेड़ कर से याप दोकि आपकी ब्रीद है इन तो के बहुत ही ब्रीड है आपके संग नीलगाय चिकितेbas को अपैरीकन में वरीक पता हैं से मेरई ब्लक्कुल इसके बीककर बिलकुल करेकशनऊ आपका तो कुस्तर नुम्मर 23 इसका क्रेक्ट्टांफर क्या देंगे एक हचर मन्ता आ है मैंने आपको सारे बता दी इना यहाँ पे फुस्तर नुमर 23 याद रखेगा नेक्स्ट्ट आपको कोशन क्या है कुस्तर नुमर 24 लास बक्रियों गर्मी आने कितने समय के अंदर-ंदर करवा देना चाहिए छैसे- आठ गंटे दश से बारा गंटे चौदा से सोरह घंटे अड़ा sihr किते गंडे के अंदर जो ये काम करवा देना ची हो या तो प्राक्रतिक गरवदान और तरीक से उसको आपन बकरेते पर्ग में लेक्या या फिर तो आपको कितीं दरबदान करवा है क्या करवाना चीए गरीकल्चर एकेड़मी इससाब भी आंसर दे रहे हैं बहुत जैदी प्यादा हो एंसर करें क्या होगा भाई वी आंसर कर रहा है अधिकतर लोग उसक लोग आपके बिक्रम एंसर कर रहे है महेक, B, Abhishek, Sukla, आपका, जो है, B, आनसर कर रहे हैं, बिलकुल correct answer, कुस्ट नुमर 24 का, क्या होगा answer, B is the correct answer, बक्रियों में, गर्मी आने के बाद, प्राक्रति का कृट्टियम गर्वादान का समय क्या होगा, तो बोस्त टायमिंग होगा, आपका 12 से दस से बारा गंटे, याद रखिएगा, नई भाई पपना करवाल, छैसे आठ गंटे बिलकुल आंचा नहीं लेंगे, इसका परेक्ट आंशर है आपका, दस से बारा गंटे, है ना, शुएधा ते बाई, दस से बारा गंटे, अभी शेक नाम देओ, बी, is the correct answer बकीरी हो गर्मी में आने के बाद प्राक्ष्टिक गर्वदान कर समय तो 10-12 गंटे के अंदर आपको तो प्राक्ष्टिक तरीके चौःश उसको मेटिंग करवादो या उसको artificial insemination या उसका किर्वदान करवादो ठीक है दो में से कुछ भी करवा सकतो 10 से 12 गंटे के अंदर बहुत ही suitable रहता है यह ताइमिंग बहुत सुटेबल है है ना कुश्चन नमबर 22 का आपका कुश्चन नमबर 24 का इसा करेक्ट आंसर बी याद रखिएगा नेक्स्ट आपका कुश्चन क्या है कि गाय को गर्वित करने के लिए यह बहुत ही नया कुश्चन है बहुत ही इंपोर्टन कुश्चन है नया कुश्चन लिख लिए इस कुश्चन को भी ठीक है बहुत ही नया कुश्चन है आपका यह कि गाय को गर्वित करने के लिए इंज पिटिंग करने के लिए या गर्म करने के लिए आपे कौन सा इंजेक्षन लाग लगाया जाता है इसकाप और इसका सबी लोग इसका गलत आंसर देंगें न कुस्टर के अब इसका correct answer आपका jest time jest time का इन्जेक्शन लगवाते हैं आपको कौन सा जेस्टाइल गाये को गर्विद करने के लिए जो injection लगाया जाता है जैस्टाइल का injection लगाया जाता है याद रखीएगा question number 25 गा शी आपका इसका correct answer होगा है ना वहती इंपूर्टन का कुछ ने आपका यह जैस्ट पैलिक इंजेक्शन लगवाएंगे आप इसने यह तो जैपर मिनाकरी की कला महाराजा मांचिंग द्वारा पर्थम द्वारा कहां से लाई गई थी तो राइट आंसर होगा आफशन भी यानि लाहोर से लाई और किस के द्वारा मांचिंग की द्वारा मिनाकरी तो याद रिखना मिनाकरी मांचिंग लाहोर ठीक है लाई लाहोर ऐसा बजटी आपुशन कहां पर पहना जाता है तो बजटी आपुशन जो है दोस्तों ये गले में पहना जाने वाला आपुशन है यह भी 2022 में पूचा गया प्रश्न था जोद्पूर का मेरांगड दूर किस पारी पर बना हुआ है तो देखिए जोद्पूर का जो मेरांगड किला है छिडिया टूक पारी पर बना हुआ है या पर छिडिया टूक महराज जी रहते थे और बात में इनके दूने को यहां से अटाए गया था तो इ अब देखने को मिलते हैं और 1160 में इसकी नीव रखी गई थी, इसके द्वारा जोधा के द्वारा, राउ जोधा के द्वारा ठीक है, जांगीर ने बाद शाह बनने के बाद किसे राजपुद्र शार्षक के मनसब में कमी की थी, तो वो राजा मांचीं के जो है मनसब में कमी करी थी एगला समाल इन्यम लिकित में से कौन सा काल अजया राज सेकंड से संबंदित है देखे अजय राज सेकंड से संबंदित काल की बात करें तो ग्यारा सो पाँच एडिये यानि ओफसन ए अपसर ही का करेक्ट आंसर होगा दिखें गोशनवी शिलालेक में कौन सी भाषा परिप्ती गई थी तो बताइए राइट आंसर क्या होगा जल्दी से गोशनवी शिलालेक कि अगर आपसे पूचा जाए कि यह कहां का शिलालेक है तो आप पहेंगे कर सर यह तो चितोड़ गड़ का है ठीक है साब चितोड़ का है तो इसमें जो है संस्कृत भाषा का प्रयोग किया गया है प्रिप्त हुई है संस्कृत भाषा चलिए अगरा सवाल मौरय यूगीन बहुत इस्तूप के पुरावशिष कहां से प्राप्त हुए मौरय यूगीन के द्वारा इसका उद्खनन कर वाए गया और यहां से हमें देखो मोरे कालिन बहुत इस तूप भी देखने को मिले है तो यहां से हमें अशो के भी बुद्ध के भी बहुत सारे जो हैं देखने को मिलते हैं और शीर्स, ठीक है? ऑके भारतिय समीदान के अनुसार राजस्तान को भारत के किस च्रेणी के राज़े में रखा गया ता इसको रखा गया था इसको रखा गया था इस राजिय में 1934 में परजावनल क्य इस्थापना की गई थी? आप से पूच जा रहा है कि 1934 में कहां पर किस परजावनल क्य इस्थापना करी गई थी? यह वहाई、 जोधपुर है. कोटा हाड़ोती परजावनल जो जोंकि 38 है Paampora Alca सराफ थे सर हाँ जी जिनको अद्धिस बनाय गया था बहुरलाल सराफ और इन्हीं के साथ में हम बात करें इन्हीं के साथ में अगर हम बात करें तो बात आती है जैनाइम लास की वह भी आप याद रखेंगे आर सितमर 5857 को इस्थान कौन साथा वाँ पे ठाकर कुछाल सिंग के सेना ने जोदपूर की राज के सेना को पराज जीत किया था बताए रोसों क्या होगा राइट आंसर बताए यह बहुत आसान सा फावाल है बहुत बी थोड़ा हो जाएगा बी थोड़ा जो की जोदपूर म को यह य्युत्ण आता था मिवाट के किस माराना ने अजमीर दरबार के लिए चार गाउं अनुदान में दे दिये थे तो बताए चिस माराना में अजमीर दरगाई के लिए दिये थे यह आपको इसल जगस सिंग डविद्धिय ने दिये थे यानि औसन भी आपका CORRECCT answer हो जाएगा अगला सवाल देखिए अगला सवाल है निम्लिकित मैंसे कौन सी जोड़ी सही नहीं है निम्लिकित मैंसे कौन सी जोड़ी सही नहीं है देखिए मारवन माउसो जोदपुर में आता है ओंट माउसो बिकानेर में होता है हाती माउसो जेपुर में होता है ब्रज मा सब्सक्राइ도 की श्रुजाओं 10 मालनी जाती है तो गन्गोन जाता है ठीकिए ढ़ struggling पार का लोग जेंगा बहतर सवाल है कौन से चालत्र का लोग प्रीय लुक करते हैं तो देखें बम्रस्या, रत्वई, है ना खारी तो ये सारे के सारे नर्ते हैं ना ये आपके अलवर और भरतपूर के साइड के है ठीक है, अलवर और भरतपूर साइड के है पूर उस शैत्र के है एकला सवाल दिखे दूमरपुर वेबास वर्णा शेत्र में बोली जाने वाली बोली क्या कहलाती है तो सीधी सी बाते मेवाडी उदेपुर साइड में बोली जाती है ठीक है और आपके मेवाडी जो है अलवर साइड में बोली जाती है और एक कांसर आप देंगे माल भी जो है ये किस साइड बोली जाती है और वागड़ी आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा डूवर पूर और बहुत वाड़ा ठीक है अच्छा सवाल है अगला सवाल देखे नियुक्त मैंसे किन जोड़ों मैंसे सुमिली जा नहीं है देखे दोस्तों एक सवाल आपका बाहर का भी है विश्व प्रयावन दीवस कब मनाई जाता तो 5 जूर को मनाई जाता है सभी को विदित हो अगला सवाल देखिए कि इसू का संभावित शैत्र कारेकरम किस वर्ष में प्रारम हुआ था और यहाँ पे हम बात करें तो इसका राइत आंसर जो आपको बतना है क्योंकि यह सवाल कई बार एक्जाम में पूचा गया है आपको अच्छे से राट लेना है यह जो कारेकरम है यह भईया अच्छे से पढ़ लेना एक्जाम में सवाल आपको ज़रूर देखने को मिल जाएंगे आपसे नहीं आपका करेक्टर अंसर होगा राजस्तान के दक्षनिपूर्वी पहाड़ी शेत्रों में आदिवासियों द्वारा ओप्योग मिली जाने वाली क्रश्री की वीदियो को क्या का जाता है द्यान रखना पहाड़ी शेत्र जब पहाड़ी शेत्र आ जाए न तो फिर आपको याद रखना है वालरा के दित टो से छीठने कहा जाता है गंगरस जिसे महाराजा गंगा सींग ने बनवाई थी तो गंग नेर कि ऑन眾 के पूरा का पूरा और ऑफ्सों फ़स्ट का भी स्थी टें थे दोस्तों तो चान थे आबानेरी में है आबानेरी आपके कहाँ पर पढ़ता है आबानेरी आपके दोस्ता में पढ़ता है लोगे सबसे जो हम कहें तो बड़ी बावड़ी है चांद बावड़ी जो कि आबानेरी में है अफसे यह आपका लोग होगा मांडो की पाल किसके उत्पादन के लिए विख तो देखे दोस्तों फ्लोराइट को लॉग करेंगे बहतर सवाल है आपका और सी को आप लोग करेंगे मांडो की पाल या मांडो की पाल निम्लिकित मैंसे राजस्तान के किस जिले में रेलवे की सुईदा नहीं है बहुत वड़ा हमने नहीं है क्या बिलकुल अगला सवाल रा या अंसर वोगा आट सूचपवीश नाट सूचपवीश है क्या पूचा है आपको उत्तर से दक्षन आट सूचपवीश है ठीक है और पूरुसे पचिम आट सुगुनुशतर है दोनों में अगर डिफरेंट पूचे तो आपको 43 जो है डिफरेंट है अगला सवाल है निम् दखशनी अरावलि में तो भीया सिरोई इसमें सब में आ रहा है ठीक है अब अप मैंसे किसी को याद हो तो सिर्फ मद्यवर्थि आपको देखना है मद्यवर्थि भी अगर अपन देखेंगे तो भी कुछ नो कुछ दिक्त तो जरूर आएगी या फिर मद्यवर्थि अगर आपको बताने हो तो उत्तर पूरी अरावलिश चेटर देख सकते हैं उत्तरी भाग का तो इन में से उत्तरी भाग हमें लग रहा है भया अरावली सोरी अरावली का उत्तरी भाग लग रहा है अलवर तो यह कहीं आ रहा है क्या बिलकुल इसमें आ रहा है ठीक है और इसमें यह सही है इसमें यह सही है इसका मतलब हमारा यह भी सही हो सकता है यह भ सब्सक्राइब करें माही नदी यू आकार में राजस्तान में प्रवेस्ट करके न charities आती है । और यह निकल जाती है और यहीं रादी जए करकने का यह को दो बार पास करते हैं लिए ग्षिय भ्रवार कर लग्या जोस्तान का थे ए कि ग्षिक अन्यों ठीख जोसंगि ऊटातीरा वाराजस्तान में निचलेश्वार राजस्तान में और या नांदी राजस्त नहां पाया जाता है यह बड़ा आसा सवाल है बहुत इंपोर्टेंट भी है और राइट आंसर भी आप सभी का होगा डूंगरपूर याने डूंगरपूर अगला सवाल है कौन सा खनीज मरदाओं में लवनी अता एवों शारिता के समादान इतुप्यूक थे तो यह हो जाए अलिवक्षी ख्याल किस जिल्ले में सरवादीक लोग परिया है अलिवक्षी ख्याल जो है किस जिल्ले में सबसे लोग परिया है तो आपका राइट आंसर होगा अलवर अलिवक्षी यह लोग परिये नाटे जो है ख्याल जो है यह हम पढ़ चुके हैं अभी अभी की क्लास में तो आपundos देख लेना बोर्ट की असंगत कौंछ american हे गीधर छेकाउटी में होता है डोल नत्य जालोर में होता है डांड यह सब आपशन असा शकाने बुंदी में तारागड दूर का निर्माड कर रहा है था, देखों तारागड दूर्ग दो है राजस्तान में, एक तो तारागड आपके काप पे, अजमेर में, अजहेराज को समय प्रकी थे, लेकिन जो तारागड बुंदी वाला है, इसके संदर में अगर हम बात करें, तो अगे तरे ऊसके दौरह सिंग की रूप में किस इस स्थान की पैचान की गई तो यहां पे आपका ुप्र ऊंपर लोक देओता मलिनादजी का मंदेर कहां पर है लोक देवता मली नात जी का मंदिर कहां पर है तिलवाडा तिलवाडा बार्ड मेर में या पे कार्थिक महिने में क्या आयुजित होता है मेला आयुजित होता है तिलवाडा बार्ड मेर में लूनी नदी के किनार है अब ये बाल उत्रा में आ जाता है अगर पच्छाच जिल्ले रहते हैं तो ठीक है और यहां पर यह बीरमाल था ठीक है स्वोरी बीरमाल नहीं यह था आपके बेराट अगला सवाल दिखे अगला प्रस्ट ने एक ही आंदोलन का प्रमुक उद्देश्री क्या था तो दिखे एक यह आंदोलन का प्रमुक उद्देश्री अन्मेसी कौन सा था? तो जोस्תों यह सवाल बहुत बहुत इंपोर्टेंट है किसानों को भारी लगान और आपण बेगार से मुखत करो न ही एक यांदुलन का महत्पनुद्दे से था और ये किसके द्वारा मोतिलाल तेजाओ द्वारा कटित किया गया था नेक्स सवाल देखो नेक्स सवाल का जा रहा है कि 1903 एं 1911 में आयो जो दिली दर्बार में राजस्तान के किस शासक ने भाग नहीं लिया था तो राइट आंसर आप सभी को जाएगा तीन यानि कि उद्विपुर्के मारणा फते सिंग उद्विपुर्के मारणा फते सिंग को लाप करेंगे अच्छा सवाल है 1903 और 1911 में आज दिली दर्बार में राजस्तान के किस शासक ने तो इनको जो सोट है लिके गए थे तेरा सोट है केसर सिंग भारट के दोरा वो भी आज भी हम याद करते हैं अगला सवाल है चुलो में सरोहितकारी में सभा की इस्तापना कब और किस ने की थी दीके बात हो रही है सरोहितकारी में सभा की दो सवाल साथ में आपकी क्लियर होंगे तो बताइए क्या होगा राइट आंसर देखो 1907 में शुरुआत की थी या फिर इस्तापना करी थी ठीक है 1907 में स्वामी गोपालदास तो याद रखना बहुत-बहुत मैटपून सवाल है अगला सवाल देखिए बारत संग में अदिनियम पत्र पर हस्ताक्षर करने वाले राजस्तान के पहले शाशक जो थे न वो कौन थे ये आपसे इस वाल किया जा रहा है और राइट आंसर आप सरीका हो जाएगा बारत संग में अदिनियम पत्र पर अस्ताक्सर करने वाले राजस्तान के प्रत्म शासत कौन थे तो इसका राई टांस आपका होगा बीका नेर के शादूल सिंग प्रत्म थे भईया ठीक है ऑफजन सी और गोविंद गुरू के विशे में नेम मैंसे कौन सा कथन असकते हैं तो देखिए गोविंद गुरू जो भी है वो गलत है आपका और एक लास्ट सवाल जिसका आंसर आपको देना है कमेंट सेक्शन में देखिए राजस्तान के किस जिल्में डडी कर शेल कला पुरा इस्तित है तो सो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर बहुत अच्छा सवाल है और मैं वेट करूंगा करें आपके इस प्राइब कर सक्ष्ण के उत्तर का कमेंट सेक्शन में आप इसका उत्तर देंगी है ना निमाद बेड़ों के नसलों मैंसे सबसे अच्छी हूंद बैडा करती है अब देखे हैं यहां पर सामने क्या दूस्तों तीन बेड़ों के नसल है लिए इतित हाइं कि सबसे दुस्तों अच्छी है न, कौन से नसल की दुस्तों बेट पैड़ा करती है, वो आपसे पूचाएं, तो यहाँ पर चोकला है, मारवाडी, सोनर या इन में से कोई नहीं, तो देखें, यहाँ पर जो भी चोकला कमेट करा सांदार, दुस्तों बेटों के नसल होती है, चोकला, जिसमें दुस्तों क्या होता है, सबसे एच्चे कोलिटी होन प्राप होती है, एक उपसन आपका राइट है, और चोकला को दुस्तों क्या बोलते हैं, भारते मेरी नोपी कहते हैं, अगला पर शन आपके समराज कर रेकिए, राजस्तान में सरवाडी बकरियां, बत बकरियां पाई जाती है, डियो अपसन आपका राइट हैं, अगला पर शन आपके सामने पेस से देखिए, कितना इंपोर्टेंट कुस्टन है, परासिन सिला लेकों में, आठ का पुरान अराम क्या इकमेट कीजिए, आठ का प्राचिन नाम क्या रूस्ता आपका, इसको दोस्तों, तामर रती नगरी भी बोलते हैं, भी अपसन आपका राइट हैं, अगला परशन आपके सामने पेस का देखिए, दूद्वा खारा अंदोलन, किस रियस्त में वहाँ बताओ भई, एक दोस्ता आप का अंदोलन हुआता, डूद्वा खारा किसा अंदोलन, ये किस रियस्त में हुआ ता कमेट कीजिए जैपूर में वीकनेर में मारघ में या कोटा में तो ड़े गो दूधुँ खरास का समग कहा है दोस्तों बीकनेर लियस्तं जो भी साथ ये option B को write करा सांदार दोस्तों अगले परशन देखिए बेड की किस नसल का उपनाम चुन उतर है बता हो गई इन में से पूचा दोस्तों बेड की किस नसल को दोस्तों क्या बोलते हैं चुन उतर बोलते हैं सोंदाडी की बात को रही है और ये दोस्तों क्या होती है को बेड की नसल होती क्या होती दोस्तों बेड का परकार है जो भी आपर सोंदाडी कमेंट करा सांदार दोस्तों की पीडियाप के लिए आप टेलिग्राम के आपको निचे लिंक मिल जाएगी को प्रता ही यहरूट किया गया। तुया है तो यह पूंचा है, राठी में, एलस्ट्रेंप, व्रीजियन में, या जरस्री में अगला परशन आपके समराज कर देखिए राजस्तान में कूबड़ पटी बता हो भई अगला परशन आपके समराज कर देखिए राजस्तान में कूबड़ पटी बता है किसे नसले बता हो भई यावर दोस्तान में आपको बता रहा हूं जमना पारी वो बारबरी किसके नसले लेखिए जो भी प्यारे वितारती ओप्सन डी को राइट कर रहे हैं बिल्कु सही जारे हो भई बिल्कु सभी का उप्सन यापर शही हा रहा हैं सभी के मैं कमेट देख रहा हूं तो एक बाद सभी क्लास को सभी कर देजी अगला प्रसन लेकिए करनज सीवस और साहीवाल किसके नसले बताओ भई साहीवाल कि सीवाल के नसले क्मेट कीजी साहीवाल किसके नसले फटाबड कमेट कर दो भई शाथ में दोस्तों आप काउंट कीजिए तबी तो आपको मालू पड़ेगा कि आपके सही कितनी होते ठीके अगला पूर्शन दीक किया पूछ रखाये फुलवारी की नाल अब्यारन बतो वई फुलवारी की नाल अब्यारन इराजस्तान में काँपरे कमेट कीजिए बीलवाडा में राजस्तमद में उड़ेपूर में आजबेर में जबी दोस्तों बात करता हूं फुलवारी की अब्यारन कापरे आपका उड़ेपूर में ठीक ह एक मॉर्णिंग नौ बजे, दो पर दो बजे, साम को आपकी चार बजे, साम को चे बजे, फिर दोस्तों साम को आपकी कुतने बजे, आठ बजे, ये दोस्तों कि आपकी पांस क्लास आम दे रख लिए, तो आपकी आखरे दोस्तों साम को चार बजे भी जुडेंगे, साम को आ सब्सक्राइब लीजी अगला पुर्शन लीजी जो भी विद्यार्जी दोस्तों क्लास में नहीं जूट रहे हैं सब्सक्राइब लीजी अगला पुर्शन लेकिए मास के उद्यस्ते से पाले जाने वाले कुकोट पक्सी को आपसे बुचाएं प्राइललर, लेयर, पलेट या, बेड़ बताओ तरीकित जो भी तुש वेक वैकि या करते हैं मास के लिए ना उसरे meilleur बोलते हैं 240 दिन, 320 दिन, 240 लिया रोस्तों 304 दिन, बतो गाय का गरब काल कितने दिन का होता है रोस्तों academia 210 मद्यम काली मिट्टी है देखो मैं आपको मिक्स में सारी को सुब्जेक करवा रहा हूं तो पूरा लेकिए तब इता आपको मानूब पड़ेगा आपकी तहरी कैसी है ठीक है अगला परशन लेकिए रेत के अरिच चंद्रा का टीले हो क्या कहते हैं बताओ भई दोस्तों रेत पूसले किसे के तहिए आप क्या कमेट करोगे रेत करोगे रेत करो अरिच चंद्रा का टीले क्या कहलाते हैं बरकान कहलाते हैं तो यह पर जो भी विज़ार चीए उप्सन सी को राइट करा सांधार दोस्तों अगला परशन लेकिए उसमे क्या पूछ रखा है बड़ा किस नसल होती है दोस्तों वेट की नसल है गाई की बुठी की बखरी कि या सूर की बताओ टेकों बरक विंची आपको मालूरा होना चाहिए ऑगल्या बर्सन लीगे रेत कर उसमे से गलेइक कोलेस्टर में प्रोटिन कांज होता बताओ वई दोसमों गाय के कोलेस्टर में प्रोटिन कांज कितना होता अबका 15.5 कितना प्रतिसात होता है प्रक्षाइब और aan प्रक्षाइब गोस्तों, पुछे wokस ये चाहिए दिखने पूरदीन का युच्ञा एकाम तो घंड가 एक्जाम में and इस आप मुझे बन आप और ये गोस्ता है आप पूस्ता इश्यू में जो भी विज़ार्टी ओप्सन एक और राइट कर रहा है बिल्कुत स्रही दिशा में जा रहा है अगला परशनी कि राजस्तान करमचाई चैन बोर्ड दोरा नए अध्यक्स सोड़ा अगस्त 2023 को किसे बनाया गया बताओ भई देखो जो दोस्ता आपका पसुपर अध्यक्स करते हैं आगे बढ़ो में अगला परशनी कि क्या पोचपा है वाई मुडल में ऑक्सिशन लोटाने वाली एक मातर आप किरिया कौन से है अब देखो साइस का इंपोर्टेंग कुस्टन एक किजिए वाई मुडल में दोस्तों ऑक्सिशन लोटाने वाली ठीके एक मातर मुखि किरिया कौन से होती है देहन सफसन नाइटिजन का ऑक्सिशन निर्मान परखास संसलेशन तो देखो वा पूरे नहीं हो गया अब अब दिये बताओ बैस का दूद काल कितना होता कमेट कीजी साथ से नो माँ पाच चे माँ दस से इगेर में यहां दूद्ध आपकार आइटें बाइस से अगरेशन लीकिए एक बार सबीस हती दूद्ध आखरेकलाश को लाइक और शेयर कर देजी औ देखें दूस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं अब युका बैड़ा पार भी भागे त्यार हम दोस्तों लेके आज चुके आपके लिए भी उतागे दूस्तों संबूर असली के नर्ट्स और 25 टेस्ट ठीके पहला टेस्ट फरी और पहला नर्ट्स परीए तो मतबवर्ट में स्रयत क्रांती के जनक को देखें को आपको जाएंगी यूरो पहले कोरीिय दूस्तों बहुर्फा नाटेस अलस आकोएंगzę अलवर में जल् suppressed तो बात में जिन पर उर्ष का मिलाका बरता कमेट कीजिए नहरड नाजमेर में पुषकर में आलवर में जब दूस्तू बात में जनमाष्ट में की तो उसले आपका उस्ट बढ़ता ना वह कहां बढ़ता है ना रहाड में जो भी option एक और राइट कर रहा है बिल्कुल दोस्तों सही बता रहे हो आपको अगला परस्ट लेकिए बखरी के दूद में कम से गम वसा रहे ठोस होना चाहिए बताओ बखरी के दूद में कम से कम है न वसा रहे ठोस कितना होना चाहिए कमेंट कीजिए देखे 9.1 9.8 एगरा परस्ट लेकर रहे ठोस की तो कितना चाहिए बिल्कुल दोस्तों वसा रहे ठोस आपका आठ पॉइंट साथ होना चाहिए ठीक है न डियो अप्सन आपका राइट है अगला पुशन है कि नारी संदरी किस से लिए की विससता बताओ भई नारी के संदरी कापर मिलता है रुस्तों बुंडी सेली में किसन गड़ सेली में मेवार सेली में कोटा सेली में तो रहे के नारी संदरी न एशो रुस्तों बढ़ता है काँ पर देख गई है किसन गड़ सेली में जो भी विधार्तिय उप्सन भी कमेंट करा है सांदार 27 वे पूचर का हैं देखिए सर्वाटिक प्रोटीन सर्वाटिक प्रोटीन है न वो रूटिक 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 प्रोटीन है न वो बखरी का पूचा है ढूँए कि बखरी की बात करता हूं में कि बखरी के उसने कौन सी दोर वजिसे वाले अदर्स नसले होती है वो आपसे पूचाएं जमुनापारी बैटल मारवाडी या बरबरी यह को दोर वजिसे का मदलब आप समझ देऊ न तो उसने कौन से जाएगा करता है खराज होतार वर उसकोन से आपकी आवर ही माता के मंधिर में बदाणा माता में इंगले माता मतर जया रहां तो वह दूस उख रोक देली के मंदिर में तो वह सबस्क्राव के औरम जे दोरा निर्मे दर्गा कहाँ पर बताओ भई राजस तर रोस्तों औरम जेब की दर्गा आपर कमेट कीजिए या कौन सी हो जाएगी आपकी मीटे सागी दर्गा, सरवाट की दर्गा, मीरा साहब की दर्गा या रोस्तों नहराड की दर्गा बताओ पड़ा बटे कमेट कीजिए राजा अस्ताम नोस्तों औरम जेव की दरगा कौन सी आपके हो जाएगी तो और उस मीटे साखी कौन सी मीटे साखी दरगा जो भी विदार के आपसने एक और राइट करा है बिल्कुछ सही बता रहे दोस्तों एक बार सभी साधी क्लाश को क्या क में अब्राजिल में तो तो दे करते हैं गिव फूरड तो दा एनिवल तो पंसु को आदर देता हैं किसके आधार कर जो पसू को आछ़र देते हैं इस ट्रीम को क्या तो थोड़ी दिक्कत नहीं आएगी को यह को होता है आपको जानकरी दे नहीं चाकता हूँ बट इसकी जानकरी आपको लेकर मैं जो है एक दिन आपको सारी जानकरी बिल्कुल प्रवाइड करा दूंगा परसेंटाइल के बारे में ठीक है प्रवाइड आपको सब्भाइड यानकरी नहीं हो परसेंटाइल की ब्रकार से जेडबल में फिलाव में रड़ caution रड़ने लागया पिछली साल प्रकार से प्रकार से कॉलेजिस मिलते हैं तो इसको जोड़ आपको इसकी जानकानी देंगे अपने को भी ज्यादा इसका पता निया ठीक है इंपीपीटी फोर्म दलने लगे नहीं सुरिंद्र नहीं डर रहा है अभी इसके फोर्म अभी नहीं आये ठीक है चलिए तो इसको कुसे नंबर जो आपका दीख रहा है पसु को आहार देते हैं किसके आधर पर बहुत से लोगों ने उसको किया है डी कुसे चाहिये आंसर है आहार कि आधर पर जो पसु को आहार देते हैं याद रखिएगा इसके आधर बहुत से याद रखनी है यह टॉपिक जो आपका है अनिमल नूट्रेशन तो यह आपको एक चीज टॉपिक की याद रखनी है कि सबसे ज़्यादा कुस्षन कहीं से बनते हैं तो वह आपके शा पुच्तिंस आपके आपके कहां से बनते हैं साइलग और हैसे बनते हैं तो आपको जो आपके डी सीपी और टी डी रखने फंपर देखेंगे तो DCP और आपके TDN जो बाचकची प्रोटीन इन से संबंद कुस्सन आए हुए हैं थोड़ा जो मुस्ट मुस्ट जैसे मूम फली हो गया या बर्सीम हो गया है ना या मक्का हो गया इनके जो यह तो यह थोड़ा डीफरेंट है बट आप साइलेज अच्छा साइलेज बहुत अच्छा साइलेज या सामान साइलेज या इसको बोलेगे खराब साइलेज कोनशी होगी और 4.6 पीएज वाली साई इसक्त गूलेंगे तो इसको बहुत अच्छी तीन City अगी कि यह है कैसे साहिलिज मानी जाएगी आकास दितल से क्लिए अनल ፥ बहुत अच्छी साईलेज इसक कीसी साईलेजंगा उसको बहुत अच्छी साईलेज बोलोगे आप तो वह जो आपकी 4.6 पीएच बेलु वाली कौन सी होगी आपकी बहुत अच्छी तो वह जो आपकी 4.6 के बीच आगी वह अच्छी जाएगी सही आंसर आपका गुड है ना अच्छी साइज है जो इस कुस्षण का करेक्ट आंसर क्या रहेगा एक आप प्येच बेलु जो है स यदि कर सकते हो आप इसको थीजब कर सकते हो अब इसको इसके बाद जो आपकी जनलज होती है उसका कितना होता है 4.5-4.8 आपका जनल नली तो 4.8 से उपर जो भी साइलेज का पीएज जाता है वो कैसी होती है खराब साइलेज यानि पूर साइलेज माने जाती है तो यह इसके याद कर सकते हो बहुत एक्जाम में कई बार कुछा हुआ है प्रिपीशर के आप गुष्ण पेपर देखोगे तो आपको पीएज से सम्म से नमर्ट सेगेंड यह आपका करेक्ट जारेगा ठीक है आपकी आपको बता है कि साइलेज के बारे में आपको बहुत सारी बिसिस्ता है पता होगी सर 4.5 होता है तो सर 4.6 समझ में आएगी अच्छा 4.6 सा अच्छी होती है ना गुड में आएगी वो ठीक है रशाब अब इसको ले सकते है थी क्या प्रफिया है ले सकते है तो है ना जो किसन आया हुआ है तो इसको आप देख सकते हो उन्हें जो तो इसका अंसर क्या लिए था जो है अपने से अच्छा लिए था तिक है जो याद रखिया तो 4.6 अगर शाइलेज के सागे अच्छी साइलेज मनी जाएगी ठीक है देख लीजेगा एक बार इसको कुस्टन को एना वी बिशाइगी लगा लेजेगा तो आपको थोड़ा खराब क्यूं होती है आप कमेंट में पहले कि सबस्क्राइब आब अलिसके बारे में आप लोग बताओ कि मात्रब्र वढदने बढ़ने से ऊसका रखली क्या जाता है ठीक है जिसको हो लत चाइब जाता है कि यह चflower होती है कि ना किया वढ़ने से सालि में थैया है किसे सुना वह का विटारिक शूलिग बढ़ने से खराब होती है इसके बारे मिश्याख भार मुझे बहुते हो जाती यह कहळ आपको पता है क्या जैना सप्छारा भी बोलते हैं यानि P 흣 को सै रहे हैं कि दो कि आपने बात करते हैं यह थर्ड आपका है यह आपकी अपने यह आपने यह नहीं चलती है भारत कैसे और लिए और हैं पहलते चलती जता है भारत में भूट कम उप्यों किया जाता है भारत में जिसका है तो हाई है ठीक है साइलेज अपने बहुत कम बनती है साइलेज का जो है अधिकतर रूपय यूरूपय कंट्रीज में किया जाता है याद रखिएगा ठीक है नेक्स्ट कुस्ट नमबर थर्ड बहुत इंपोर्टन कुस्सा नहीं आपका ठीक है यह देखशकते आप कि साइलो खाई या साइलो की बताए आप लोग साइलो की जो गहराई कितनी होनी चैए तीन मिटर जी शब थरी मिटर और थरी मिटर नाइन मिटर या टोल्व रे मिटर क्या होनी चीए बहुत si-le-go the train's की गहराई क्या होनी चैए इसकी इसकी ग्यारई याद रखिएगा इसाप सब्सक्षिव तेवल आंसर आपका B यानि 3 मीटर कितनी हों जी साइलो की जो गहराई होने चीए उग कितनी होती है पीन मीटर इसकी गहराई रखी जाती है याद रखिएगा ठीक है साइलो आपको पता है जो है पना साइस बनाते है तो इस टाम पे आप लोगा सालेंस बनाने कितनी विध्यां पार नो मीटर में 1-8 box3 में क संहा इक की साइलो नोमेटर नमीटर नहीं होने मेंट जिए हैं साइलो के बार ना सही साइल अप तो यह आप दिख सकते हैं इसके बारे आपने पड़ा होगा ये आपकी ट्रेंट्च आपको डिख रहे हैं इस बिदी को गोले को तैना इस ना इस सुनां को कि साईल IV बनाने की तीन मैथड इंundан के बारे में पड़ा होगा सबसेप्म TB या नि गट्ड़比較 के बारे में पढ़ा होगा यह पूशता है एक्जाम में ठीक है गड़्डा विदी इसके बाद आपने एक विदियो पढ़ी को ट्रेंच जो अभी अपन कूसर है ट्रेंच खाई विदी एक आपने पढ़ी होगी सबसे बैस्ट मेथद मानी आती है साइलेज बनाने की सबसे ब इंपोटेंट विदी आपकी बूर्ज इसको टाबर भी बोलते हैं इसके बारे में पढ़ाओगा सरवुत्तम विदी मानी आती है साइलेज बनाने की ठीक है बहुत ही इंपोटेंट मेथर यह तीनों मेथर बहुत इंपोटेंट है कुस्टन नमर्ट थर्ड का आपका क्या बी आपका इस कुस्टन का करेक्ट आंसर है ठीक है नेक्स्ट आप बन जलते है कुस्टन नमबर चार गीज़ए तो खुस्टन नमर्ट चार में आप देख शकते हैं कि साइलेज में फफमूदी का आक्रमण होता है तो फंगस का अटेक होता है तो किस-किस के कारण दोग फ increase amount of oxygen या lactic acid की मातरँ बढ़ने पर यानि increase lactic acid या carbon dioxide की मातरँ बढ़ने पर यानि increase CO2 तो किसके जो है बढ़ने इस्लिट फॉषपी यानि फरंगास होती आपकी वो इस्तम पर अटेक करती पर बता आपकर सामने नहीं कि यो राज शिंग सोलंकी तू औक्सिजन की मात्रा बढ़ने पर हैं यो रास सोलंकी डिगर से एंजी मात्रा बढ़ने पर तू इस डेक्टिरिया नहीं इस कि साइलेज खराब होती है और अपमन साइलेज के रुपस्थिती में बनाते है यानि बिल्कुल भी नहीं होनी चीए औक्सियन बढ़े की तो फर्मल्टेशन की किरिया नहीं होती है याद रखिएगा यहना किया निकिंडवन की किरिया आपको पता है कि ऑक्सियन की मातरा अधिक हुज आती है ठीक है अगर क्या होगा कि ओटू की प्रेजेंट में रख देंगे साइलेज को तो क्या होगा कि व्युटारिक एसट की मातरा बढ़ेगी फर्मल्टेशन की क्रिया भी नहीं होगी तो क्या होगा कि अपनी साइलेज में लग जाएगी इसको नेइटशु आपन बात करते हैं कुस्स नमबर फाइब के वारे में यह आप दिख सकते फपूंदी यह सबद्ग के खराब हो JUST करते हैं कर देक्क है पसुखाना लूपास अधिक हो स्फाइडें इस्थ्ट आपने डीजि जा लावार उत्टियस के नाुटिन अज़ेवर इ निन इर्टेनडट साइज ठिक है तो ज है मानक सायए में सुभास कितनी होती है मानक ञीज ABOUT séries इसेदड़ है उसमें क्या कैसी होने चीह दिक होने चीह चारी05riel Master एंटीए की ऑफिशन वेब साइड है इस पर आके आप चेक कर सकते हैं तिंग सूरज रावत बिल्कुल ए सही आंसर है आपका सूरज है ना मैंक सौधरी ए बिल्कुल करेक्ट आंसर साइलेज का मानक सुबास कितनी होनी चीए एसेडिक होना चीए फिलेवर कैसा होना चीए उ बहुत इंपोर्टेंट कुस्चन है आप जो है एनिमल ड्यूटसेशन में कुछ पढ़े या ना पढ़े बट आप लोग क्या करें कि यह साइलेज बाला जो यह वाला टोपिक है इसको आपको पढ़के जाना है बहुत कई बार एक्जाम में पुछे हुए से कुश्चन आते कह बड़े स्वाचते मानक का मतलब क्या होता है मानक का मतलब standard जैसे कि आपने डेरी में आप पढ़ोगे तो PFA ने क्या है PFA आप एक सुना होगा standard होती है PFA जो क्या करती है कि दूद दही के मानक तयार करती है कि भाई गाय के दूद में इतने percent fat होना चाहिए इतने ज्यादा होने पर मतलब आपने देखा होगा food inspector के बारे में आपने सुना होगा तो वह food inspector यहीं चेक करता है कि standard यानि follow हो रहा है कि निए हो रहा है जैसे MP में आपको पता है कि भैस के दूद में यह स्टेंडर्ड मानक का मतलब यह होता है कि यह सरकार के द्वारा तयार की जाते है जैसी कि अपने को पता है कि útil आइसी यह रही है कि सटेंड़र्ड मानक मतलब किसा नहीं चीव यह सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब तो आप लोग सबसे पहले लगे आप लोग भर सकते हैं अच्छा या बहुत अच्छा सब्सक्राइब करें लिए आप लोग फाइब करें अंसर एक रएगा एक चीज़ और आप लोग याद रखियेगा या आप लोग को पेपर हो अगर साई लिज की जगह पे क्या लिख दें सर MPPAT का MPPAT exam किस मन्त तक हो सकती है MPPAT का exam अभी तोड़ा time है MPPAT का तो यह मान के चलिए आपकी November के last या सेटमबर के first week तक भी exam जा सकती है ठीक है exam में अभी बहुत time है तो आप लोग proper तरीके से भी तयारी कर सकते हूँ ठीक है क्योंकि बहुत से students का जो है अभी उसमें से acidic गंद आती है हाँ मीठी गंद आती है पसको खाना पसंद करते है ठीक है है इसके भी silage के भी वह ताइप होते हैं बहुत सारे टाइप होते हारा बादामी color के बारे होते हैं यह समझ आ रहा है थैंक्यू भाई एग्री कल्चर नॉलेज अरे सर किवरा सुलन किजी सर ठीक है तो याद रखिएगा कि आपको जो फॉर्म है फूल लास्ट दिसंबर के लास्ट तक डल सकते हैं ठीक है अभी बहुत टाइम एक्जाम में तो आप प्रेशन बहुत बूल गया कि सालेच को क्या बोलते है और पर फुरズ और लिखने में ब्रूलेगर को च्रीक बारे में सिल्चा में क्या बोलते हैं तो वह एक्जाम में अगर आपको स्टाइलेज की जागा फर्मल टेटेज फोडर लिखते तो इसको आपको घबरा नहीं उसको साइलेज ही पूछाए ठीक है है ना तो इसके बारे मापको समझ नहीं है कि गविन गायों में अत्रिक्त दानेत का करते हैं यह तो बहुत इजी कुस्छान है कई बार आप लोगों ने पढ़ा होगा ठीक है आइसा कुछ नहीं है कि आइसा कुछ डिफ्रेंट तैयारी आइसर में कुस्छन आते हैं आप प्रीविसर कुस्छन पेपर उठाके देख ल करिक्ति घड़ारी होती है एक आति है कि तना की सबसे सर्वूत्तम क्रोप आपकी मधा मारनी जाती है बनाने के लिए सबसे कोई पूछे तो आपको पता है याद रखिएगा याद रखिएगा बरसीम अंतिम दो माहें में रिजगा, ये रिजगा सही बना सकते हैं, बट सबसे बेस्ट मुस्ता एक्जाम में ये बाकी और चीज़े नहीं मुस्ता, अपने को जादा फाल्दू की चीज़े इस टाइम पर नहीं पढ़नी है, लिमिटिव चीज़े हैं वो पढ़े आप, है ना, ठीक है, उर्मिला, एक्रिज़नी, सी, जी बिल्कुल, गविन गायों कि अत्रिक दाना कप से प्राहरम करते हैं, तो कप से 6 माज के बाद, भीख लिज़े आपका अंसर है, एक्रिज़नी, अपने इस चेनल का नाम रख लिया, एक्रिज़नी, अन्तिन दो नहीं में जिसे डाउन कपर कहते हैं, बिल्कुल करेक्ट डाउन कवर है ना डाउन कवर तो पस्वो में जो है डाउन कवर 15 दिन से देना स्टार्ट करते हैं ठीक है 15 दिन की स्टेश से अपन अंधी 15 देज में भी डाउन कवर नवक की मातरा उस ताइम पर ज्यादा देते हैं सब और खनीज लवाण के इसम बागेरा इस टाइम पर ज्यादा देते हैं ठीक है आया यह देश्पाल पटल सर अरे बिल्कुल देश्पाल भाई बिल्कुल पहचान लिया अभी अभी नौलेज के नाम सच सब्सक्राइब बिल्कुल देश्पाल पटल सब्सक्राइब हरे चारे किसी विटेमिन का अच्छा स्रोथ माने जाते हैं ग्रीन फोड़र इस रिच सोड्स ओप विच विटामिन यह तो आप लोग को बताना बहुत इजी कुश्चन है ठीक है यह आप लोग को पता होगा ब मैंने बताया ना जस्ट अभी दिसमबर के लास्ट वीक तक जा सकता है MPPAT जबार इसके बाद आपका MPPAT हो रहा है ठीक है यह लास्ट बार आपका MPPAT, PBFT आपके एक्जाम होगा ठीक है PBFT, Pre-Bitneural Physics Test यह आपका जो है Died हो गया यह सब एक्जाम आपके लास्ट बार हो रहा है इसके बाद आपके एक्जाम जो नहीं होगे इसके बाद आपके यह सारे एक्जाम जो है आई सीर के जो है थोरोंगे सारे एकजाम आपको सारे कोलेजस तो यह थोरोंगे तो सीटेस भी बढ़ेगी और पॉंपडिशन भी बढ़ेगा ठीक है एगरी कल्चर लवर भाए बीटा में ने सही है मेरा घर साफ निकला है एगरी कल्चर लवर शुबम सुबम सिंदे डी बि सब्सक्राइब आपका कुस्षान तो कुंटेंट बहुत अच्छा रहता है कि बहुत अच्छा रहता है यह कुस्षान आते एक्जाम में आप जो एक्जाम का पैटन हुठाकर देख सकते हैं किसाइल कर देख स्वा है तो कब खूलना चीए यहनि CT सौर्ष टिन के बाद स्रात उसको कितने स्वाएं के बा Nearly Sबीरम हो से चालेज दिन के बाद, एगरी जर्णी, C, साट दिन के बाद, पटल स्टोडी, साट दिन, साट दिन, भई बताओ, साइलेज के गट्टे को कब खुलना चीए भई, अभी करेक्ट आंसर नहीं आ रहा है, ठीक है, किंग सूरज, टेक बंगरॉम, C, यहरा सुलंकी, C, नहीं बहुत इंपूर्टन कुष्चन है, कि स्टाइलेज के गट्टे को कब खुला जाता है, गुडिवनिंग, गुडिवनिंग, गुडिवनिंग गई, सार, ओनलाइन क्लास भी करते हो, C, सो, बिल्कुल सही है, सुरिंद परमा, C, नहीं आपका सो दिन होगा, यह आपका आंसर आएगा, ठीक है, है ना, सुभम, सिंदे, C, आपका आंसर नहीं होगा, यह क्या होगा, सो दिन में, साइज़ेश के गट्टे हो कब कुल आची, तो सो दिन में खुलना ची, 90 से सो दिन में, बहुत ही इंपूर्टेंट है, ठीक है, है ना, D, 40 दिन, 60 से 90 दिन लिखवाया है सडने, नहीं, एक बार आप मेच करके दिखिएगा, 90 से सो दिन है, करेक्ट आंसर है, ठीक है, आप जो है, एक बार चेक कीजिएगा, 90 से सो दिन लिए, आप एक बार चेक कीजिएगा, 90 से सो दिन है, ठीक है, याद रखिएगा, 90 से सो दिन है, आप एक बार सर से होड़ बा इसके बारे मैं जो आता हो लुको पता ही इसके बारे बहुत कम लोगों को पता होगा वह पहुत नए कुस्टा नहीं है ठीक है इसके बारे में आंप लोग बताएं कि सूने चराना यानी zero grazing बीजी दो तो जीरो ग्राजिंग मेफड इस कोल्ड तो जीरो ग्राजिंग किसको कहते है भाई तो किसको कहते है पस्वों को चारा गाह में चराना यानि एनिमल ग्राजिंग और पस्वों को फार्म पर बांद कर चराना या पस्वों को फार्म पर खुला छोड़ देना या हरे चाहरे को काटकर पसकों को खिलाना क्या कहलाता त्युनवर्ट मेंoftäần log living African एंदिमल उसने कुछ विन है कि देजबे टूने क्या लिखा है जह बनाने में कतना वक्त लगथा है कि मैं पूंशली में कुछ भी नहीं है यही वि helants बंज़यागी तो कहने का वही मतलब घट्टे कभो खुलना चीए बनके कितने टाइम में तयार होती ठीक है ना तो यह वही गुष्चा ने कोई अलग से टाइमिंग नहीं इसकी ठीक है तो सूनने चराना विदी इसका आंसर बता है आप लोग पैक बल्राम डी हरे चारे को काट कर दिलाना सी यह पसुझा को फर्म पर खुला चोड़ देना यानि फ्री ग्राज़िंग ओफ है फार्म क्या होना चीवाइए इसका अंसर बताओ सब लोग सूनने चराना विदीयानी जीरू ग्राज़िं कहते है किसको कहते है बई जीरू ग्राज़िं पसुझा को चारा गायम चाहिए बांद करा क्लाएं तो याद रखियेगा सुनी तो आपकी जीदो वॉस्त को कॉच्षकषिए खिलाया जाता है क्या करते हैं मैं सबस्क्राइब सब hunt without को एक नवी सब्सक्राइब काटकर चीजह अपन की कांट कर और रोंट पल। स्विल्ट के बारे में सोणा होंगा बहुत ही llei, मैठोड सुना होत यह आपने यूरोपेज कांट्री में यहां पर आपने या महीं चलती है यह आपने यह मैं उने सुना होता है यह बोलता है, ohenium Billy, इसको बोलते है, ohenium Method, इसमें, क्या होता है, पाथ जगे पर क्या किया जाता है, यह अपने, पाँ जगह पर जनरली यह पाँ आपके रहते हैं तिक है इसको आप थोड़ा कर ली जगा मैंने पाँ जगह अलग-अलग छित्रों में बाट दिया जाता है इसको इसमें क्या रहता है इसके बाद जो है दुधारू पसु आगे जाए क्योंकि आपके घास लगी होती है तो अच्छी दुधारू पसु घाएगा ठीक है उसके बाद आपका कौन जो आपके काम करते हैं इसे बैल वगएर हो गया तो भार जो आप भारी काम करते हैं उनको बाद में ऐसा अलग-अल याद रखिएगा ठीक है यह गहीं अधर को कहां से बिक्सित किया था यह आपकी यूरूपीयस कंटी जानी बिजेश जो आपके होते हैं वहाँ पे इसको बिक्सित किया गया था बहुत फेमस मेठेट है वहाँ बिजेशों में ठीक है तो याद रखिएगा यह सूनिक इसको बूर्ण जननली गूर्ण के जैसी यह ठीक है उसमें कम रहते है यह इसको खोहेनियम भी बोलते हैं अपने भारत फोड़ा अलेक टाइप से इसको जो है प्रदल्शित किया तो बहुत बहुत ब्रचारी में बजेशों में बोला जाता है वही से इसको बिक्सित किया अपने भारत में भी पिछले थे कहीं कहीं भी पिछले थे बड़ इसकी सबसे जो हानी है वह एक इसकी एक हानी है कि इसमें रोग संचार बहुत जल्दी होता है याद रखिए कि क्या होता है रोग संचार बहुत जल्दी फेलता है इस जो है मेथड से रोग का संचार है जो प description में तो आप जुड़ जाएं देख सकते हो आप यह जो है अधिकता में पाए जाता है जो है का सामाने संगठन होता है जर्णल और ही नेशन की या आपकी कार्वोहेड्रेट की या प्रोटीन की या मॉस्चर या नम्ली की किसकी अधिकता होती है भाई यह के सामान संगठन में आप लोग बताएं तेंक्यू सर डिगर से बिल्कुल आकास डिगर से बहुत इंपोर्टन कुस्चन है जब को लिख ली जगा आप लोग ठ सारी चीजें उकलब दोंगी आप लोग सही आंसर दे रहो ठीक है तो यह के सामन संगठन में औदिकता होती है बिलकुल सही आंसर है यह राज जोलंगी थीक्ते के दिकता उती है अब उर बता दो आपका और बता दिया कि भाई कितने परसंट होता है वाट पूता थो यहुन दिपक्तिवारी बिल्कुल गलत अंसर फुर्टिफाइब परसंट नहीं होता है?gres तो यह और आप लोग बता थो मैं घूमे सौदरी 38 परसंट अंद्ग और विलकुल सही जो आंसर है 38% 38-39% आपका जो होता है Carbohydrate याद रखिएगा कितना होता है Carbohydrate मुझता एक्जाम में कि हे में सबसे अधिक क्या पाए जाए तो Carbohydrate पाए जाता है Carbohydrate कितना परसंट 38-39% आपका जो है Carbohydrate पाए जाता है अगर कोई मुछे रेसे की मातर आपने से फाईवठ तो फाईवर कितने परसंट पाए जाता है 28-39% पाए जाता है इसको भी याद रखिएगा कितना 28-39% फाईवर इसके बाद आपका कॉछटे कर प्रोटीन कितने परसंट होता है तो इसको याद रखिए कि और रहा आपका बसा यानि फेट कितना होता है न तो फेट अपना धाई से 3% आपका फेट होता है याद रखते हैं तो यह कितना होता है तो है 38-19% पाए जाता है कादवोयण दे 38-39% पाए जाता है है क्रोटीन 8 вид 89 तक चला जाता है वाक़ी नमी आपके तो पता है 15-18% आपकी नमी होती है है यह में तो फांट फनी है । नेक्स हापण चलते हैं कुछंगी शाइट है आप धेख सकते हच कुछ इस प्रकार से पिंडे बना आता इसके बारे में बहुत सारी है की बिद्याभी मेथड़ी इंसकड घ्डिया मतुटीक है इससे क्या विटामियं Kapi करोटिन की हानी भी नहीं होती भी झाल है ठीक है याद रखेगा यह इंपोर्टेंट है ठीक है मेथड कूंच लेता है कभी कभी यह साइज इस तो आपको याद रेखना है नाइन से साइज नाइन पर्टेंट यह सर यह राज शूलंकी ठीक है आप लोग किलियर ली दिखाई जे रहे ना आप लोगो एक बार आप लोग चेट सेक्षन न बता जे आप लोग लोग किलियर दिखाई जे रहे ना यह ना पंद्रा से ठार नमी बिल्कुल सब आप सिंदे करेक्ट है आपका है ना तीगोड़ी यह मैं 30 को बोलते हैं हां सब्सक्राइब कि निम्न मैंसे कौन सी फसल साइलेज के लिए अच्छी नहीं मानी जाती वीच ओप दा फॉलोविंग क्रॉप इस नोट कंसाइडर गुड़ और साइलेज के लिए वह अच्छी नहीं मानी जाती कौन सी फसल है वह थोड़ा थोड़ा बिलर हो रहा है अच्छा सर किलियर नहीं दिख रहा है तो थोड़ा क्वाइल्टी को आप लोग क्या कर लिए कुल्वाइब बढ़ा लेजेगा थोड़ा प्रॉब्लम आती है वह थोड़ा नहीं नहीं मेरे दर पर यह थोड़ा थों आड़ प्रॉडम नेट्रक्र इश्वो शकता है ठीकь तो थोड़ा क्या पीज़वा की जो ही लाइब स्क्रीम की जो आपकी रहती है उसको बढ़ा ले थोड़ा क्वाल्टी को बढ़ा ले है ना तो वह साही के लिए दिखने लगेगा आप लोग को तो बताए आपनों गुस्ट नमर 11 का आंसर क्या होगा विस्ट ऑप फॉलोविं क्वान, यह मॉम इसको क्यों आपको बताए तो याद रखिए भी सबाइन के आपकी सैसर एरटीन है यह जरू आपकी घ्राम होता है तो ओ, ड़ो आपकी जाओ चने से आपकि नहीं बना सकते हो,ili नहीं बना ज़िए कार्वोगडर की मातरा अधिक होने चीए तब बहुत ही गुड़ साइलेज बनती है याद रख़ेगा यह वी एक्जाम पूछा हुआ है इस साइलेज बनाने के लिए कौन से पोषटत की अधिक आवशकता होती है तो कार्वोगडर की अधिक आवशकता हो हो जाती है तो जो आपका चना होता है उसे प्रोटीन नेड्रोजन होता है ठीक है तो इसमें क्या होता है कि फ्रोटीन की मातर आधिक हो आप लोगों का याद होने चीज है हर फसल के यह एक्जाम में आप होड़िकल सारे याद होने चीज होड़िकल के तब कोई मतलब एक्जाम में बैठने का क्यूंकि आपको पता है कॉंपेडिशन इस बार बहुत हाई जाने वाला है MPPAT का ठीक है लास्ट बार एक्जाम हो रह इस हैर ले रहा ठीक है आपको पता होने चीजिव ची बोजेशन बेजेटा है कि आपको यह चीज stellar कि सब्सक्कया होने और वी हमतल缺 ज कॉन्या है तो क्या होना अच्छी कि जो आपका कुश्च नम्बर 11 इस पर डी आपको करेक्ट आंस रहेगा साइसर एडिटी नहीं बहुत ही इंपोटेंट नहीं है ठीक है कभी भी आपसे पूल सकता है रेक्स्ट आपका कुश्चन है कि हरे चारे में पोशत्तक्तों की मातरा अधिक ह होती है कौन सी स्टेज में अधिक होती है अमाउंट ओफ न्यूट्रेंट इन ग्रीन फोडर इस हाई तो हाई मतलब जब अमाउंट होता है तो कब जो है हाई होता है पिशाप 6 फूल वाली अवस्ता फ्लॉबरिंग स्टेज जर्मिनेसन स्टेज या आपका जूसी स्टेज पकंड़ी अवस्ता करणफर में धिक होता है कि निवटरिंक अमाउंट अधिक होते हैं और यह राव शू सामाह जाता है सर आँ बहल्कुल बिलकुल बिलकुल बस यह चाहिए बेसिक चीज है ऱूससा एक्जाम मे沃 विलकुल वाट नी करने बिया दोनेग फ्रुबरिंग स कुस्स्ट नमबर 12 का आंसर सी है बिल्कुल सही है मैं किसोदरी और आंसर है सी होगा फ्लॉब्रिंग स्टेज होना चीए ठीक है इस स्टेज में क्या होता है कि रसी फूर बाली अवस्था में क्या होता है कि न्यूटरेंट सारे जो है इस टाइम पर उपलब दोते हैं पोदे अगर क्रॉप्स में अपने आ जाते हैं यसी मक्ता अगर साइलेज बनाने के लिए लगा रखा है तो अगर 10-15 परसंट उसमें फ्लॉबरिंग हो जाती है तो इसके बाद जो आप साइलेज बना सकते हो ठीक है यह इंपोर्टेंट है दसे पंद्रा की बाद अगर फ्लॉब करते हैं कुस्ता नम्बर किसकी यह देख सकते या फ्लॉब बात करते हैं को सब्सक्राइब कि यह बहुत महात्पुलह ने आपका कि मक्का चरी की बीजदर होती है वाट इस दा सीडरेट ऑप मेज स्यावान वाला है उसमें समय सर्व कोश़क तत्त अधिक होते हैं बिल्कुल यह आप शुलन की उस टाइम पर कोश़क तत्त अधिक होते हैं है ना सुभा मसिंदे सी करेक्ट आंसर है तो मक्काचरी जो आपकी 20 दर इसकी कितनी अपने इसको पूछ रहा है है ना तो मक्काचरी की बीज़दर कितनी परसंट होने चीए अठा 18-20 किलोगराम प्रती हेक्टेर या जो है आपका 10-15 किलोगराम प्रती हेक्टेर या आपका 40-50 किलोगराम प्रती हेक्टेर है 100-120 किलोगराम प्रती हेक्टेर मक्काचरी की बीज़दर कितनी होने चीए बाई आप लोग बताओ, मक्ताचरी की बीज़दर कितनी होने चीए, सर आप मुझे सुन पा रहे हैं, I am Krishna, बिल्कुल Krishna पांडे सुन रहे हैं, है ना, सभी लोग को सुन रहे हैं, 15 लोग अभी लाइब हैं, तो सभी को सुन रहे हैं, सभी का आंसर देख रहे हैं, ठीके, है ना, बह कुल करेक्ट आंसर है, आप लोग का मक्काचरी की बीज़दर कितनी होती है, तो 40 से 50 प्रदीक्ट यक्टेर आपकी जो मक्काचरी की बीज़दर होने नी चीए, कुछन नमर 13, इसका सी आपका करेक्ट आंसर होगा, अब चरी जिसे आपको पता है, जौर चरी होती है, यह आपको पता आपको सुना होगा है आपने चरी के बारे में आपनों जनकरी रखी होगी तो कौन सी चरी जो है सबसे सर्वत्तम मानियात इसके बारे में आप बता लें कौन सी चरी अच्छी माली आती है आप में जुआर चरी के बारे में सुना होगा चाही चरी मक्का चरी इनके बारे में आपने सुना होगा क्योंकि यह क्या है कि हरे आदलनी चारे हैं यानि ग्रीन नौल लेकिम फोडर है याद रखिए अगर मक्का चरी किसमें आती सबसे जदा बैस्ट मानि आती है याद रखिएगा सबस् Def simplicity मानि उसह याद क्या क्रेक्ष नमर्ड थे सिसका आपका करेक्ट आंसर होगा नेक्स चलते आपना को 15 की साइट सोरी 14 की साइट तो यह आप देखशक्षक्ते हैं कि जोगाली करने वाले पशुओं में पस्वों के रूमेन में जीवाणों की बडुतरी एबं विकास के लिए उत्तर दाई अभिव है रूमेन में जीवान भी ब्रती वन विकास के लिए यह कुशन आपने जो है अनिमल अनाटोंबी में पढ़ाओगा इसके बारे मैं रूमेन के बारे में इसके बारे में आपने पड़ा होगा जौर चरी की बीजदर 35-40 क्रोग्राम मक्का तो जौर चरी की आपकी बीजदर जो होती है 35-40 क्रोग्राम पर टीक्टर बिल्बूल्स का रेक्टान सरे आपकर रिशब है ना उपज अगर कभी पूछे दो पर सब्सक्राइब आपको पता है कि किस में आता है अनाज वाली क्रोप से में आता है ठीक है पुछन कर देखो थोड़ा लेट चल रहे होगी इसलिए आपको लोग थुड़ा लेट आंसर दे रहो है आप लोग थोड़ा समझ में आएगा आएगा आप लोगो ठीक है ना तो कोशन नमर चौदा मुस्टे क्या कुछ आपने इसे कि जोगाली करने बाले पसू के रूमेन में जीवाणों की बडूतिरी वन विकास के लिए उत्तरदाई अभ्यब है तक कंपोनेंट इस्पोनेंट इसपोनेंट फॉर ग्रोथ यंडेवलपमेंट फो बेक्टिरिया इन लुमें उस्टीकेशन एनिमल इस शुभंशिंदे शी बिटामिन वह यह आप लोग इसका आंसर तो कुस्टर नमर चौदा का क्या होगा आप लोग आंसर इन देर जो क्या ह होगे इसका आंसर क्यूंकि प्याटी में थो सारे किसस्द आप लोगगों का डेंट करने दोस्ट किस्द आपको चोड़ कि आ ओके उसका ऐंसर सदो तो जासे किंगों सब्सक्राइब वो किंगें कार्वोढी करने। ऑल छाए स्युन है को सित्क्राइबिक है। मिन सब्सक्राइब करें इन बीट पर खेशन Touze, और सब्लेक नहीं हो देखे पानों सब्सक्राइब. को बड़ा विवट्टी को बड़ा ले आप लोग तो थोड़ा आपको सही से साफ दिखाई देगा है ना नेट परकि इशू आ ठीक है आप लोग सही कर ले ले हैं कि बाकि आप लोग इसके बारे में आपने आपने जो है जर्नली एनीमल जो पर भी कबड़ा तौपिक को बड़ाएंपूरा की बात करा इंगर हम तो कुस्ट नमर 15 आपका बूल रहा है कि कोमल चारह यानि Succulent Fodder ठीक है कोमल चारह यानि Succulent Fodder थीक है कोमल सारह सक्फिलन सक्फिलन सड्सोर कें इसमें इसंते परस Nicolas होता बाएं 10 से 20% से 30% 40% से 070% सबसे ज्यादा कुस्टन यहीं आया हुआ है मतलब कि कही ने कहीं कौमल चारे यहार नमी परसंटेज के बारे में उच्छा हुआ है ठीक है आकास बिगर से कौमल चारे में नमी प्रतिशत होता है तो सब्सक्राइब करेक्ट आंसर है कौमल चारे में नमी का परसंट कितना होता है तो सब्सक्राइब यही परसंट होता है यह ठीक है मतलब सबस्क्राइब पैसि अब इस이드कर परसंट हैós बुलते को मोचारे ना थे जानी मतलब और सब्सक्राब रहता है थोड़किंद के मतलबॉट यहें कोलभ यह थोड़ा हाई हो जाता है हलका सा ठीक है कोमल चारा और जो आपका रसीले चारा होता है एक टाइप से बोल सकते हैं तो यह आप याद रखते हो इतनी गहरा है कभी पूसता नहीं है ठीक है उस नमर 15 का डी आपका जो है करेक्ट आंसर रहेगा नेक्स्ट आपने को सोल बगटते हैं तो कुस्टर आमड़ जो आपका है से जियाद होंगे तब ही आप इसका अंसर देपा होगे और आपको पता है दो तो कुस्टर आपको प्रसंट बेस आने आने वाले एक्जाम में डी सीपी से पूछ सकता है यह आपका जो है सीपी यानि कोड़ प्रोट्रीन इस चे आपको जो है कोड़ फाइबर प्रोट्री से कभी कोई कूछे कि मुनफली में कितने परसंट सीडीन होता है तो सली कितने परसंट होता है है तो चालीस से प्रसंट इक होता है यह चीज़्या । बार्तिया मानक संस्थान के अच्छ दाने में 5 फट्रोटी हो जीया तो इस याद रखे कर दो फुस्तर नमर 16 में याद सभां सिंदे करेक्ट आंसर बिल्कुल एक बल्क्राम आपका गलत आंसर जबसे 11 की आपका गलत आंशर 12 तेरा पट्सेंट नहीं रहे निए 14-16 याद रखिए किसलर 12 में जो अपका माना के स्टेंडर तयार किया गया है अच्छे दाने के लिए गुड कंसेंट्रेट के लिए क कितने तयार किया गया है 14-16 याद रखिएगा डी जो है आपको कुस्ष्ण आपको 16 का correct answer है और बहुत इंपोर्टेंट कुस्ष्ण है ऐसी कुस्ष्ण आपर गलत करके आते हैं ठीक है ऐसे एक कुस्ष्ण को लिकली जागा और याद रखेगा वीघुदा नेकुष्ण निको fine पॉकसन साथ आते हैं तो विल्कुल भी फोकस है उससे फोकस करें ठीक है नेक्स्ट कुशन नमर आपका 17 है यह बहुत ही इंपूटेंट कुस्वन कि मिस्का मीर्सीम की किस्म है यह अपने आंसर मेंसे होगा है यह अपने से गलती होगी यह जो इस एक सब्सक्राइब तो इसको आपको याद रखेगा इसको आपको याद रखना है तो इसको आपकी बर्शीब किसम सब्सक्राइब यूद्ट आतकर वें मिस्टाइब होंगा है एक सब्सक्राइब होगा यह जो आपको इसका आंसर है आप लोगों को नहीं वताने वाला हूँ यह आप लोगोगो बताना है कि बकरी एब बेडा के लिए एक महत्तपूर्ट चार है इंपोर्टेंट फोडर ओफ गोट एंड सीप केप्रा हिरकश और भेड यानि आप ओविस एरीज दोनों दीवी है आपको इनका जूरोल्जिकल ने हम तो पता होगा बकरी का और बेड का यह तो बेसिक है केप्रा हिरकश और ओविस एरीज तो बकरी एवां भेड के लिए महा प्रण पड़ा होगा कि बकरी बेड के सबसे माध्मून चारा कौन सा ओता भई तो रिशब बोल रहे है बी यूरिया इस कांसर यूरिया कहां से हो जाएगा बैए मैं पूसराओ बेडेवां चारा बेडेवां बकरी के लिए सीवंकुमार गोल्डेश बेड की पत्ति रिश सबसे पहले किस प्रवावित पड़ेगा कहने का मतलब यह है रूट की मात्रव क्रेक्ट आंसर यह आप लोग पा दूर्द की मात्रा पर फर्क पड़ेगा कुस्टर नमर्म्र 11 का जो जाएका सी करेक्ट आंसर होगा है ना किसकी किस पर इफक्ट पड़ेगा तो भू जो आपक्ट पड़ेगा उप्टी को चुछं यह ठीक है सुभम सिंदे ए दुग्द from c c c यसाभ सी बिल्के क्वाल्टी मिल्के कवाल्टी ऑफ लिए शी ठीक है तूद की मातर्य और बने कुरेक्ट आंसर है ना नेक्स आपना बात करते हैं एमले कुस्ष्षन की ठीक है कुस्षन नमबर 20 आपको कुस्ष्षन यह दिखके जैस्ट आपको आप के बारा में आपके चौन से लिब्सक्राइब कितने परसेंट होता है तो 30% 70 से 42 परसेंट या 44% डिए कितने परसंट जो आपका क्या होता है कि मूनफली में बस्टाइब कितने परसंट होता है डिपसेंट को यह में रिव दॉर करते वाई ठीक है सबी लोग कि रिक्वेस्ट कर रहा हूं आप लोगों से ठीक है सबी लोग एक बार लाइक जरूर करते हैं मॉटिवेशन मिलता है सब चीजों से आप लोगों को बता है ठीक है तो मुनसली की खली में DCP कितना होता है मैंक चोदरी ओल्रेट डी 64% शुबम शिंदे सी सर है कितना होता है बोलेश्ची में फेट पर्संट कम्य होता है चार परसंट के असपास अपन लेक 3.5 चार परसंट के असपास अपन जरनरलिए चल सकते हैं है ना सब्सु कि वब इस जर्सी गाया में याद रखिए गभी पांच 4.8 परशन तक इसमें जो फेट परशन चला जाता है जर्सी में हज़ arises हमेशा जो पसु जादा दूँद देगा हमेशा जो जादा दूद देगा उसके मिल्क में हमेशा क्या होता फेच Πरली परसंट को यहीं पाया जाता है अधिक दूद्म में फैट परसेंट कमिए होता है से यह आप नोगे पता है यह दि कंगा होता है थे पीला होता है है ना तो यही सब चीजे जो है एफेक्ट करती है गाय के दूद को है ना लेसी गाय के दूद आपने डिफरेंट पड़े होंगे तोल्थ में यह सब बेसिक कुस्षन है करेक्ट हुआ तो बिल्कुल जवाब देख क्या परेक्ट हुआ आप लोगा कि खली में डिसीप कितना 40-42 परशेंट होता है और टीडियन अगर आपसे कभी कुछे मैंने आपको बता दिया तो टीडियन सत्तर से पिचतर परशेंट आपका दो है टीडियन होता है यह इंपोटेंट है इसको याद रखिएगा आप ठीक है यह सब यह सब बेसिक चीजे है यह ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं अपन कुछ नंबर 20 बन की साइड चलते हैं यह आप देख सकते हैं मुमफली की खली है और यह आप याद रखिएगा मुमफली की खली जो आपको पता है मुमफली प्रोटेन भी अच्छा कासा पाया जाता है गरीबों को पता है इसको ग कि मैं भी एक्जाम जेरे कभी जाता हूं तो क्या दूतिन दोस्तों से एक बार अपन बात कर लेते तो वह चीज़े जल्दी याद हो जाती है इसलिए मैं आपसे बार बारी इन चीजों का जिग्र कर रहा हूं कि आप लोगों को याद रहे हैं चीजे एंटू कितना होता है N2 इस सहके समय पत्थिओं के जन्ने से हा नहीं होती है तो किस की हा नहीं होती है बाई, सरकरा की, प्रोटीन की, कैरोटीन यह में बिटामिन या संपूर्ण पाज टक्तों की याने टीडीकि तो इसकी हानी होती है थिक्ड़किक किस की हानी होती है बताए श Euch Tomorrow-घॉटीण कि डाइजिस्टिप करड़ बिल्कुल DCP को डाइजिस्टिप करड़ कूटिन बोलते हैं लाइब स्क्रीम के लिए ना ना नाइटरोजन 16-18 परसंट टैक बल्टराम नाइटरोजन सी सुबं सिंदे सी केरोटीन इंप बितमेन नाइटरोजन टैक बल्टराम सीब बनते समय अब आप लोग यह बताओ यह बनते समय पत्यों को जणने किसकी रूटीन और बितमेन की करेक्ट है बहुत ही एंपूर्टन कुस्टन था यह वाई क्योंकि आपको पता है पत्या जड़ेगी हरी हरी पत्यों में क्या पाएज आते क्लोरोफिल क्लोरोफिल यह स इनके अलग-अलग जो समझ में आजाएगा सारे लिखे लिखे हुए एंज बैसे कुस्टन है सारे मैं आपको बता रूओ सारे बात्रस्सरे बहुत इंपोर्टेन्टन है सारे सारे मिलेंगे आप आपका है कि भाई पसुओं का सरी का कितना भाग प्रोटीन का बना होता है हाउ मच ओफ दा एनिमल बोडी इस मेड ओफ प्रोटीन तो प्रोटीन जो होता है मतलब पसुओं का सरी जो होता है कितने परसंट प्रोटीन से बना होता है 3.5 से 4% या जो है हितेश कनेल C के रूटीन बिटिमिन है सही है लाइक कर दे बाई सबी लोग जो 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 नए सेशन के साथ जुड़े है लाइस टीम के साथ एक पर लाइक जरू कर दे ठीक है है ना कृष्णा पांडे C पोस्यार डेट C हैना C करेक्ट है बाई ठीक है के रूटीन बिटिमिन के हानी होती है है ना जिशब C लाइरिश्टी मगर ठोड़ा लेट चल दे हो तो इसको आप लोग जो है पोस कर लीजेगा थोड़ा मतलब बढ़ा लीजेगा तो यह आपको लोगों को थोड़ा किलिए तो तो कितना बाघ पूर्टीन का बना होता है थो 3.5 से 4% 8-10% जा 17-20% बहुत बहुत करें तो इसकी तो सरी प्रोटीन का बना होता है कितने पारोटीन सब्सक्राइब सब्सक्राइब बहुत इजी कुस्टन है और सुरुमात में यह बहुत नॉर्मल कुस्टन है 17-20% ठीक है वाकि आपसे अगर फैट के बारे में कभी कोई पूछे तो फैट आपको पता है पासरी में कितना परसेंट का बना होता है ठीक है फैट अगर कभी पूछे आपसे गाय सब्सक्राइब तो आपको पता है तो आपको पता है सोरा परसेंट पूछे पूछे जाता है तो आपको पता है 11% प्रोटिन के सब्सक्राइब पता ही प्रोटिन है इसमीं बीड्बंटा नहीं है ठीक है रिज्ट अब चलते हैं कुसर पर तेज की साइड तो यह भी आप लोग को पता ही होगा कि रिजिका में आप परीपक प्रूटीन की मात्रा होती है रिजिका आपको पता है लूसर्ण इसको लूसर्ण नहीं भूलते हैं ठीक है तो रिजिका में आप परीपक को प्रूटीन यानि यह आपकी डाई के उसमें बातर की मातरा तो आपको बता है 56 ते 58% की आपको अपने बात्ते हैं फिप्लेश के आधने जाता है आगर कोई बहथ मतलब है नोनबल को श्यायट ठीक है मैंना आपको बता जिया निखिल प्रफपर कब है प्रफपर तो टाइम है जो आपको बताए कि जो है यह दिसम्बर के फर्स्ट भी का नंबर के लास्ट में हो सकता है ठीक है आप इसको आपको पता है आज से फॉन प्रफपर की मातर कोई पूछे तो कितनी परसंट होती है बीस से किस परसंट याद रखियेगा ठीक है यह कोट्य की मातर की मातर कीट्वी किसे फर्सन परसंट वह कुछान है किस है कि आहार में रहत है नींन तम होने चाहिए यह बहुत बेसे कुश्चन है या आप लोग को इसका अंसर कुद देना पड़ेगा यह कुस्ट बाला कुश्चन है आप लोग को सोच कि इसका आंसर देगी गाय में भैस में गोडे में यह बक्री में किसमें जो है बेसे की यानि फाइबर की मातरा मिनीमम होगी बताएं बाई दीपक तिवार सब्सक्राइब पर लोग सब्सक्राइब यह बहुत ही से घ्रवाइबर कि अपुश्चन है कि अबिबर करते चलो आपको बता लगुआ त्यों इसके पारे में आप लोग बताएं गीकिसके आहर्म रिशयकी मातरा अच्छा और भाई कुमाबत वो सब तितने भाई शुबम शिन्दे ओके सर अच्छा बताया भाई इसका शुबम शिन्दे क्या होगा 24 का कि किसके आर्म रेशे की मातरा नुहिंतम होनी चाहिए the minimum amount of fiber in a रेशो शुड़ भी minimum कितने परसंट होना चाहिए टेक बलगराम सी गोड़ा विल्कुल सही आंसर आया भाई ठीक है गोड़ा करेक्ट आंसर है आपका विल्कुल बेसेक कुस्टन था क्यों हो भाई गोड़ा इसलिए हुआ क्योंकि इसके अंदर आपको पता है गोड़े को आ एक्सिमम जो है इसमां अमाउंट होना चीह रेशेगा ठीक है तो कुस्टन में 24 सीज का आपका करेक्ट आंसर होगा बाकि आपको पता है गाय बेंस मिनिम आपको पता है आप गंटे जोगाली होना चीह नॉर्मल पसू को ठीक है इनके सब के बारे में आपको पढ़ा होगा बेश्यक कुछल है ना ठीक है कुछ सुभम शंदे सी सही करेक्ट आंसर है बट आप लोग एक और आंसर देते हो कि घोडे का बेग्यानिक नाम क्या होगा पता है कि आप लोग किसी को भी यह वैसी कुछल पूछ रहूं बट ऐसी कुछल पूछता नहीं एक्जाम में बट आप लोग पता है किसी को गोड़े का टूरुजिकल नेम क्या उगा है ना आपनोगो पढ़ा और इसके बारे में थीक है तो बोड़े का जो रोग्या ना मतां सही फूब मश्म शंदे सी गोड़े का रोले ऑनाम बadowने का नाम पनाउनन अपना रहो पनिकिन बूल गया है अच्छा किष कभी इस नाम कभी कोई आप से पूछ है इन्हें से लिखा आपbellus लिखाय बड़ोओ के इसको पूछे इसको याद रिखना इसा कूछ नहीं एकजाम है और आपनों होोग नॉलेज के लिए पूछ लिया, ठीक है, है ना? कि infring offend मात्रा होती है, the amount of DRYMETER कि यह सुख॑ पदात की मात्रा कितने ॅ धर्स सपाध की मात्रा होती है, कितने पर्संट गलती से गलत लिखित दी आता सर अरे कोई दिक्कत निए आप उसके पास तो कोचे ठीक है कोई दिक्कत निए ठीक है पड़ाता अच्छा अनिल ए मंदरा से 20 पर्संट या साथ से 50 पर्षन वह आपसे क्या पूछरा एक बार आप कुस्सन को सही से पढ़िए क्या कुस्रा आपसे कि हे ड्रां से 20 2-3 प क्यों बात नहीं B 21 थिफ थिफयाक की होती बताया वहाई 20% निकिल बात सब्सक्राइब करेक्ट है क्योंकि आपको बता है कि एक प्रकार का सुपचारा होता है ठीक है तो इसलिए इसका सुभम सिंदे सब्सक्राइब करेक्ट इसका अंसर आप लोगो देना है अगर आपने इंस्टिट्यूट बगएरा याद की होंगे यह आपको आपने जर्नली एक्गिरी कल्चर्प एकोनोमिक्स टॉपीक होता है उसके पर उसमें आपको यह पढ़ा होगा आप लोगों ने कि रास्टिय चारा अधूसंदान संस्तान कहां इस्टेत है नैश्टनाल फोडर रिसर्स इस्टिट्यूट इस लोकेटेटिट कहां कहां पेस्टें थे भائई जहां सी करणाल इज्जत नगर यल पंत नगर कहां पेस्टे थे थे वाए जहां सी उत्तरप्र प्रदेश्त करणाल रियान इजोटन वाफ नगर पंतनगर उत्रागंड तो कहां भी इस्ती दुगा आपनों का रास्टिय फोडर एस्टिटीवट ए जहासी अच्छा जहासी 26C इजतनगर वैं जितनगर में तो अपना भूनी सकता ना साइलेज में 30 से 40 कितना 30 से 40 रास्टिय चारा अंसर्णान संस्थान इस्ते थे नैस्नों फोडर इस्टीवट जहासी करना लिज्जतनगर या पंतनगर कहां इस्ते थे भाई ए जहासी सोरब सी निखिल ए ए जहासी करेक्ट आंसर है आपको कुस्टन नुबर 26 का जो है सी आपका करेक्ट आंसर होगा सोरी यह आपका जहासी आपका करेक्ट आंसर होगा जहासी उत्तर प्रदेश में आपका है अब यह स्टैबलिश कब हुआ था तो याद रखिए अगर 1962 में यह स्टैबलिश हुआ था इसक एक्ष्ट आपन बात करें कुस्त नमा 27 की तो कुस्त नमा 27 आप देख शकते हैं ठीक है निम्न मैसे पस्वों के लिए सबसे अच्छी घास होती है विस वफ दा फॉलोविंग इस बेस्ट ग्रास ऑफ एनिमल एनिमल के लिए सबसे बेस्ट घास कोंची माली आती है वाई है न गुलिया घास, नैपियर घास, सुडान घास या आपकी दूग गास जिसको अपन साइल और डेक्टाइल उन बोलते हैं नैपियर घास का आपको बोट निकल पता होगा क्या है बाई नैपियर घास का बोट निकल ने आप लोग कमेंट चैट सेक्शन हो बताओ क्या होगा इ आपको बताना है दुब गास और बिलकूल correct answer आपका शिभम पटल स्टडी बिलकूल correct answer silent on dactylon डूब गास असो के लिए सब ते अच्छी घास माने जाति है बहुत बैस्ट घास होती है ठीक है वरट आप अब आपको बताना है कि इस नेपियर घास का बेग्यारिक नाम क्या होगा इसके बारे में आप लोग बता है कि जो नेपियर घास का बेग्यारिक दूब घास होगा इसका आप लोग इसका आप लोग निबल में से पर मीस्पशती अच्छी धूशी ए तो आपके ऊच्छी है पैनि जो है इसची अच्छी मानहीं आती है साइन्डों डेक्टाइलों बड्ट जो नेपियर गहां से इसका बॉटिकल है आपका पैनी सीटम पर याद रखिएगा ठीक है नेच्ट कुछन की साइड चलते हैं अपर नेच्ट आपका है कि फलीओं में निम्न पोसत पत्थ भाउतायत में मिलते हैं यह बहुत बेसिक कुछन है कि दा फॉलोविंग नूट्रेंट आर फांड इन लेक्यूम क्रॉप्स यानि फलीओं में जो निम्न में पोस्त बहुताय उते हैं वह फलीओं वाली फसल होती है उन्हें पाई जाते हैं तो बशा होता है या उर्जा होती है यह खनीजलबड होते हैं यह प्रोटीन या दोनों मिलेंगे खलियो में सर घुस्त त्वारpy's करो फिल्कुल कि दो वार मूलते हैं थीक है इसभी युराश नंकी ऑवाश फ़लिओं में वाशा होगा purchased उसे आफ बहुताये की बात कर रहते si ऑगका फली वांड हु ए में अदिकितर कैसी हुती है फली वाली होती है तो फली होना आपको पता है, प्रोटीन मिलते हैं, अधिक मातरा में, मिनल्स भी मिलते हैं, तो यहाँ पर जो आंसर आपका जाएगा, वो D जाएगा, अगर यह D, प्रोटीन और मिनल्स नहीं होते, प्रोटीन भी होता, मिनल्स होता, तो आपन वहाँ पर फैट आंसर ले सकते सुकस पदात कितने पर्सेंट होता है कि अ कि में इस ऑग इस ऑप सब्सक्राइब बताएं आप लोग कितने परसंट होता है एक गिरी भाई जी राहुल कुमार नमस्ते नमस्ते भाई लाइक कर दें सेशन को है ना सब लोग एक बार मिलके प्लीज है स मीषण को लुग कितने आया केस राहुल कुमार नमस्ते यहज होगा है एक कि सकतर से 80 परसंट भी सत्राइब म कल पाना जाता किसी प्रटाइब लूटा कुछ नहीं होता है मुद्धे अपको पसंटेस वह आपकोники इनने अप नियूट्रिनल्ट specie नहीं होता है वारे हुंकि मारी दाटेंइंड मिखें रिवार्टी अब हमते हैं विश्वाइज हैं हमुज政 की स्वागते हैं स्वागत्या आपका हमारे यूटूप क्यानी क्यु नितिन मौररियासी जलिए है कि यह गुटब आप कितना क्याइन सोफelas कि के असकता क्या याद रखेगा शुक्सबदात की माणा से श्वार्ट अपने पूछ रहा हुँ यस सर ये important question है कितने % होता है 70-80% गयों के boost में इसको याद रखेगा गयों के boost में 0.00% होता ही नहीं DCP पाये नहीं जाता कोई पूचिए अपने से गयों के boost में BCP होता ही नहीं TDN अगर कोई कूछे कितने % होता है है कि ए शम्पूर पाच ट्त अगर कोई पूझे अपने से टि याद रखे कर कि सब्सक्री 我們 सब्सक्राइब माना जा लोगा कर अपने इसके बारे मां उवाँ पड़ा होगा कि कॉन सब्सक्राइब माना जाता है, sorry, sorry, धान का भूसा बैस्ट नहीं होता है, जै का भूसा सर्वोत्तम माना जाता है, याद रखियेगा, sorry, इस टेप होई अपने से, जै ओट जो भूसा होता है, आपका, ओट इस्ट्रो, इसके बारे में आपने पढ़ा होगा, है ना, किस क्या बोलते हैं, ओट इसको, बूसे को स्ट्रो, गोलते हैं, तो ओट इस्ट्रो, जो आपका, जै का भूसा होता है, आपने इसके बारे में पढ़ा होगा, जै का भूसा, यह सर्वोत्तम माना जाता है, जै का भूसा, खाया सबसे जाद अपस्वों के द्वारा कौन सा है, यह हूं का भूसा, या स्ट्रो अभीकुल दिपक्तिवारी ओट स्ट्रो करेक्ट आंसर आपका है ना जही का पूज़ा हिदेश कनेल जवालीस परसेंड नहीं भाई लाइब का थोड़ी नेटपने कीशु रेता है बट आप जो है लाइब का उपन क्लास साढहे आर्ट से नो की वीशास पाग जो है सौरब घ्लास रहेएगी लाइब ठीक है है ना अभी जो एप लोग बता देंगे कमेंट करके जो magazम मैं । फी जो ए नेक्स आप का सेंसर एसी का रखें अनियमल न्का नेक्स पार्ट रखें यह आपका जो हूं केना आपहों करक्षण है यह सुथ पदा कितना परसंट रहा साव दिया मैं एक है नेनस आपर कुस्षन नमबर जू आपका है तीस नमबर कुस्षन लास्ट कुस्षन है आपका इस सेशन का ठीक है लास्ट कुस्षन है सेकेंड नमबर पर जू है अच्छी साइलेज का सरवूतन रंग होता है भाई र ्न भाई क्न वें थोड़ा फिल्य form आपको पता होगा आप लोगों को बारे में तीक है आप जब प्रिविशन पेपर उठा को देखो कि आपको इसके बारे में सीरा सिलिवर्स पढ़ने को मिलेगा बायोखेमिस्टी ठीक है तो इसके अगर आप लोग बोलो के तो क्लास चलाएंगे ठीक है एगरी जी हम बिहार जी बिहारी जी हैं आप मस्त पढ़ा रहे हो आपका बहुत बहुत थेंक्यू अरे धन्वात बिहारी है यवरार सिंग सोलंगी यह बी सर आप डेली लाइव आया करो बिल्कुल तोड़ा टेक्निकल प्रॉब्लम हो जाती है है ना डिखकत हो जाती है ठीक है सर आप बयूका हुक्त फटाइब क्ड़ोग घा है श्लकी बाता में तो करेक्ट आंसरि आपका बिल्कुल हैाब सब लुकुल भी आपका करेक्ट आंसर है अलकी बादा में सर्वुत्तम रंग माना जाता है साइलेज का करेक्ट आंसर है आप लोगों का